जी या, Assalamualaikum everyone, यार हम लोग इसके बाद बोग शुरू कर रहे हैं है, पाकिस्तान स्ट्रेटीस पेपर 2 का शुरू कर रहे हैं, तो इसको आप लोग जोईन कर ले हैं, बाकिस्तने भी स्ट्रूइट्स हैं हमारे इसके O-Levels के 1st year के, पाकिस्तन शुरू करने वाले हैं, इस जो इसका फेपर दे रहे हैं, दूसरा, जो स्टुनेंट्स अभी सेशन नहीं ले पाएंगे, या किसी विजासे आप लोग अवेलेबल नहीं हैं, तो इसकी वीडियो इन्शाला पेज की उपर अवेलेबल रहेगी, इसकी वीडियो यूट्यूप की उपर भी अवेलेबल ह करने हैं, यूँकि वो बहुत ही जूरी चेप्टर्स हैं, वालिकम असलाम या ठीक हैं, आपने दोस्तों को सबको टैग करने हैं, जिन लोगों को करना है, ठीक है, और यहीं जो जो स्टुडेंट्स में अपियर हो रहे हैं, उनको आप लीस टैग कर दें इसके अंदर, और बाकी मेरा इस पर रिक्वेस्ट ही है कि अगर कोई भी जिनी आपके वो हैं टाइमले में पर इसको शेयर करना हैं, वालिकम असलाम, वालिकम असलाम, इसको आप शेयर करते हैं, ताके हम इसको मुकमल श्रू करें, हमने आए लोकेशन, नैच्रल, अपना टोबागरफी, उस मैंने यह अब यह बने बताया, आपको एमेल में इसके बाद चेक करूंगा, क्योंकि मेरे पास ना बने इसके पूरा करने है, उसके आप लोग का जो अर्दू, और लेवल का सेकंड वाला पेपर है, वाल सेकंड टाइम में है, ठीक है ना, तो हमारे लिए हो असानी हो करते हैं, शुरू, एक दो स्टूइट ऐसें, जो मैं स्पॉर्ट नहीं कर पा रहा है, इसमें जो आम तौर पर होते हैं, इसलामयात का यार, आज तो देखो ना, अगर हम आज जो पी करते हैं, तो हमारे लिए इसलामयात का, अच्छा जी, बाकी आपकी कोई स्टूइट्स हैं, तो नहीं को टेक करता के मुस्तों शुरू कर सकें, जो टॉट करते हैं, ताकि वो लोग इसमें आजाए, अच्छा, आप पहले आप उसका वो यह नहीं के जो है, उसको पढ़ रहे थे ना, उनको तो जो आप उसमें एशू आ रहे थे वहाए, आज मुस्ते आप साथ स स्टाफ क्या यार स्टाफ मुझे पता है क्या चीज़ चाहिए अभी एक-दो स्टूइट्स रहते हैं यार उनका मैं देख रहा हूं कि एक-दो स्टूइट्स अभी तक उन्हों कि इससे 2 मिन तक हम इंशार श्रू करतें स्कूर को लागे 2 क्या स्टॉफ आप पूज़ च्ट्राफ के स्टूट्स के पहले कलास के नोट्स खोल लें जो करेंगे जोंके लोकेशन पाकस्तान वाले हम निए को कि सर पता है नहीं किस के नोट से पढ़ा रहे हैं तो यह जो मैं पढ़ा रहा हूँ यह मैं पढ़ा रहा हूँ मेरे अपने जो नोट मैंने स्टुटेटस को बना के दिये हूए है for my crash course मैं उस में से देखे पढ़ाता हूँ ठीक है जो सबसे मुश्किल तीन चैप्टर है नैच्रल टॉपाग्रिफी वाला आपका क्लाइमिट वाला और वाटर रिसोर्स वाला उसका हम खबर करेंगे इंशालला हमारा उसका फोकस रहेगा बाकी चीदे बाद में अब भी क्रेश चुडेंट्स को मैं फिर बता रहों गया है व अच्छे बच्छे जी माशालला आज तो सही उसकी वाडियंस बनी पड़ी है अच्छी बात चले बाकी जो स्टुडेंट्स को भी टैक कर देंग या ताकि हम लोग शुरू कर सकी अच्छा यह आ गया जो बच्छे क्रेश कोर्स के क्लास वन के नोट्स खोलने जी इसको बता नहीं होता हो आज लिए मुश्किल हो जाता है नको फॉलो करना तो पहले मैं आपको डेफिनेशन बता देता हूं एक हो गया आपका लॉंगी ट्यूड और लेटिट्यूड की लाइन्स देखो लेटिट्यूड के वर्ड में आपने याद रखना है कि इसमें इसमें ल ब सुरीयल लाइने यंजांस यह बैसिकलि हमारी एकि मेज़निर्य लाइन से हैं ज्यो करेंगे यह हमारी इमेजनेर्य लाइन से हैं जोबारे फिर्वेड़ी बंया कि बनाया वी件 ये अर्थ के North और South को connect करती है अब याद अकनेक अगर ये यू चल रही है North और South की तरफ connect कर रही है तो ये अर्थ को दो हमिस्पेर्स पर divide करती है यह बिसिकली Eastern और Western उसमें device को divide करती जा रही होती है Latitude जो है आपका वो basically horizontal lines है ये अर्थ के East और West को आपस में कर रही होती है यानि ये East और West को आपस में कर रही होती है जाइन कर रही होती है और ये 180 है टोटल इसके अंदर ये 180 है इसमें equator जो होता है ये आपका basically जो latitude है यानि कि जो horizontal lines है जी मैं इसको वीडियो को इपलोड दरूँगा वीडियो अवेलेबल होगी उसका कोई issue नहीं कि मैं आपकी टीम की members को बता रहा हूँ कि आप देख लिए students उसको कह रहे है तो इसको delete नहीं करना वीडियो को अवेलेबल रहन देना है 23.5 degree up और 23.5 degree down का जो angle है ये दो वो latitude के angles हैं जिसमें earth tilt करती है ये बात हमें काम आएगी जब हम लोग पढ़ नहीं होंगे temperature invariant layer को ठीक है? तो आप में याद खना है कि इसमें जो temperature invariant layer बात है अर्थ जब tilt करती है या तो वो 23.5 degrees जो है वो north की तरफ tilt कर जाती है या south की तरफ तो ये आपके tropic of cancer and capricorn होते है tropic of capricorn आपका आगया south की तरफ और आपका tropic of cancer आगया north की तरफ ठीक है? prime meridian जो है ये 0 degree of longitude होता है और ये अर्थ को दो hemisphere बें डिवाइड कर रहा होता है eastern hemisphere और western hemisphere हमें जानना इसलिए जुरूरी है कि इसमें हमारे जो अर्थ की exact पाकिस्तान की exact जो हो है वो में इससे बतालगती है मैंने आपको पहले बताया है tropic of cancer हो गया 23.5 degree north latitude अगर आप latitude या longitude के साथ north या south नहीं लगाओगे तो उससे कुछ clear नहीं हो रहा बताना पड़ता है आप सिर लिख तो 103 degree अब 103 degree latitude है ये नहीं clear और वो north है या south है east west है ये नहीं clear तो आप में उनके साथ latitude के साथ north and south लगाना है जो longitude है उससाथ east and west लगाना है ठीक है जी जी ये अभी पढ़ाऊंगा इंशाला या ये टॉपोग्राफी और climate वारा तो इंशाला बड़े टेल नहीं पढ़ाऊंगा उसमें काफ सारे notes आपको साथ साथ बाती समझ आती जाएंगी अच्छा पाकिस्तान की जो एपसलूट और relative location में फरक क्या होता है जो कहम find करते है latitude और longitude के use से यानि हम latitude और longitude को use करके जो location find करते हैं वो होती है absolute location यानि exactly location क्या है पाकिस्तान की absolute location है 23 degree and 35 जो है उसका आप inch कहलो या 35 जो क्या minute कहलो minutes चो होता है डिगरी के बाद जो छोटा हम उसको कहते है उसको minutes का जाता है 23 degree 35 minutes से लेके 37 degree 05 minutes north latitude और जो आपका याद रखना है मैंने फिर बता है कि north south लगाना है और south latitude लगाना होता है ठीक है और पाकिस्तान 61 से 78 degree east जो है longitude के बीच में अब इसमें हमने याद रखना है कि हमाई exactly याद रखनी जरूरी नहीं है हमें जो पता होना हो चाहिए वह यह कि पाकिस्तान के उसमें तीन में आपके longitude है एक 64 degree east longitude है एक 70 degree east longitude है और एक 76 degree east longitude है 6-6 degree के फरक से 64, 70, 76 और पाकिस्तान के जो तीन में latitude है एक्स्यूज मी वो हैं ट्रॉपिक ऑफ कैंसर यह 23.5 डिग्री नौर्थ एटिट्यूट आपका 30 डिग्री नौर्थ एटिट्यूट और 36 डिग्री नौर्थ एटिट्यूट अगें वही बात है अभी आए हूँ हम स्टार्ट करके टे यार अचा उसमें यह कि आपका यह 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 निके 23.5 डिग्री नौर्थ एटिट्यूट से लेके यह आपका पाकिस्तां के जो में वह हैं थर्टी और 36 डिग्री नौर्थ एट्यूट यह हमारे में जो हैं जो मैं लेट्यूट बताऊं चाहिए फिर बता रहा हूँ कि नौर्थ एट्यूट लिटना जरूरी है नहीं लिखो के मार्क्स नहीं मिलेंगे ठीक है रेलिटिव लोकेशन जो होती है वो किसी जगह की उसकी सराउंडिंग्स के टरम्स में होती है कि वो कहां एक्सिक्स करती है उसकी इर्गिर किया है ज तकरीबऑन वेस्टन मोस ली एकी तरह आई अफ़गान इस वोडर रहे है पाकिस्तान के नौर्थ वेस्ट में जो एक छोटी सी अफ़गान टरिटरी है वाख़ान उसमें ये जो आपका अ रखान टरिटरी है उसको यह नी कि उस टरिटरी को आंगर हम बो कर देते है है नह तो बिलकुल हमारे बिलकुल साथ ताजिक्सतान एक लैंड़ कंट्री ए सेंट्रल अश्य इसें वह सेंट्राइशन स्टेट को हम लोग कर सकते हैं फात्मा मैं कॉश्चन साथ साथ देख रहा हूं और मैं इसको पहले स्लेबर्स पढ़ा दूंपर साथ क्वेशन पढ़ाते जाएंगे कि इस लेबर्स पी हमने कवर करना है ठीक है आ नहीं नहीं यह दिएदमे करने ट्रॉपिक ऑफ कैंसर नौर्ट है क्या रखना ठीक है अच्छा उसके बाद आपका यहां गया अच्छा पाकिस्तान के साथ ठीक है इसके पाकिस्तान दुनिया का हब बन सकता है यह इस्ट और वेस्ट को आपस में connect कर रहा है अभी हमें question करेंगे वड़ी जूरी बात है पाकिस्तान की important cities देखो मैंने जो crash core की student को भी बताया था कि आप map पे देखो ना तो आपने यह top left से शुरू करना है और यह सारी cities even border के साथ साथ ही आते जाएंगी जैसे सकर्दू, गिलगेद, चित्राल, पिशावर है उस पर कोईटा है, कोईटा और मुल्तान एक ही उसके उपर है latitude की उपर, कोईटा और मुल्तान जो है वो आपके 30 degree north latitude की उपर है तो अगर आपको exam में आल जाए तो देखना असान हो जाएगा कोईटा और मुल्तान, same degree उसके उपर latitude की उपर है ठीक है, सकर्दू, गिलगेद, चित्राल, पिशावर, कोईटा, गवादर आपका नीचे आगया अगर बलोचिस्तान की साइट पे हो बलोचिस्तान में वो उसके अंदर हो क्या होता है पोर्ट अरिया हो तो गवादर होगा और अगर आपका सिंद्ध की साइट पे पोर्ट अरिया हो तो आपका क्राची होगा सकर्दू, गिलकिछत्राप, कोईटा, गवादर, क्राची उसमाई हैधरा भाद आ जाएगा अगर आपका सिंध में एक एरिया है और उठी है पे पोर्ट के साथ नहीं है तो वो हेदराबाद ہوगा ठीक है सिंध में होगा होगा पंजाब की बारडर के पास ठीक है सक्कर मुल्तान मैं आपको बताया कि मुल्तान और कोईटा एक ही लाटिट्ट्यूट के उपर है यानि 30-degree north latitude से उपर हो लेकिन वो उससे थोड़ा सा बाद से दूर हो तो वो फैसलाबाद होगा गुज्रावाला मेरत आए कि फैसलाबाद से थोड़ा सा उपर जाएंगे तो गुज्रावाला है गुज्रावाला आपको मिलेगा उसके सासा चलता हुआ the river précédent उसके बात ये है जो आपका ज़ेलम है ज़ेलम और इस्लाम बांम है जईलम क्षर फोड़ा सा नीचे कर Assam आपके आपको व्हेल से कर चूक को दोर बिलुकुल आपको ठीरिगे इन साइरी सडिगे बिशार ने आउसके वापस दो तो इस तरह अकली याद करना असान हो जाए को मैप एकफा देख ले मैप भी अभी सेशन के बाद जो है मेरी पेज़ पे शेयर कर दूँगा उस पर देखना को बिल्कुल क्लेर हो जाए कब बाद समझा रहा हूँ पाकिस्तान की लोकेशन की बेनेफिट्स का क्वेशन आम तरुपे आजाता है पहरी बात वार्म वार्टर सीपोर्ड ने इसको मैं तो एक्स्टेंड कर लूँ यह पिर बता रहा हूँ को अपने खुद के नोट से पढ़ा रहा हूँ चैptor 1 नोट सें के आता को के लिए सासा कर्यार यान ओर्ट प्रूण बात रोगाम में सादा रहा हूँ उसको यूस कर सकते में स्याल्को डूबल पिंडी आक पेपर में नहीं का है गाएic Adv Тоर में प्रेम की आओए । लेकिन वो आपके इसमें लोकेशन वाले कोई चप्टर में नहीं आता अच्छा इसमें आप बता किया रहा था वांबाटर सीपोर्ट में आता है याद रखना है कि यह पूरा साल पानी होता है इनमें बरफ नहीं जमती तो इसका मतलब यह पूरे साल जो है ट्रेड पॉसिबल होती है जी सी पेज़ पे शेयर करूंगा उसके बाद यह किसमें ट्रेड पॉसिबल होती है इसमें आप फाइदा किया है कि वांबाटर सीपोर्ट हैं जो लैंड लॉक्ट कंट्रीज हैं बसर बट इन यार एक फ़ले बात समझें ट्रॉपिक ऑफ कैंसर का मैं आपको यह बता रहा हूं कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर इन इट सेल्फ 23.5 डिग्री नौर्थ लेटीट्यूड है मेरी बात को आप बेश्चक इस वीडियो को बैक करके सुन लें आपको मेरी बात clear हो जाएगी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर इस 23.5 डिग्री नौर्थ लेटीट्यूड ये नहीं कहा रहा कि पाकिस्तान के नॉर्थ पे है, देखो, ये देखो, एक्वेटर है, टॉपिक ऑफ कैंसर आ गया, 23.5 डिगरी नॉर्थ लेटिटूड ये पाकिस्तान से नीचे है, पाकिस्तान की साउथ पे है, मेरी बात को यहाँ समझे है, वालेकुम असलाम, इसमें आ 23.5 डिगरी नॉर्थ लेटिटूड पे एक्वेटर से उपर है, ठीक है, लेकिन पाकिस्तान की साउथ पे है, पाकिस्तान से नीचे है, ठीक है, अब यह याद रखने है, 23.5 डिगरी नॉर्थ लेटिटूड पाकिस्तान से नीचे है, उस बाद 30 डिगरी नॉर्थ ऑछाँ याद रखना है कि पाकिस्तान का जो वांग वाटर सी पोर्ट तो तो उसमें इसका फाइदा किया है कि जो लेंड लॉट-ट्रीन का नाम बता पाकिस्तान के पास वाम वाटर सीपोर्ट है यानि पाकिस्तान के जो सीपोर्ट है उनको अगरा हम एकस्स दे देते हैं तो कुगा साल ट्रेड हो सकती है अब ट्रेड में होता किया है हम लोग टेक्स ले सकते है हम लोग उसे टेरिफ ले सकते हैं सर्वेस चार्जस लेइस पैसे कुआ सकते हैं इसमें एधनी आपने पात यह चीज़ी रखनी है चैना गौदर को इसलिए पोट करता है जो चैना का ईस्टर पार्ट है और चैना का वेस्टर पार्ट है ठीक है उसके अंदर फ़ीय वियन चैना जिस तरद आपका डिस्टंस बढ़ता है ओgil का खर्चा बढ़ता है जब ओacter की प्रैसे बढ़ती है अगर चाइना जो अपने वेस्टरन पार्ट में प्रोडक्शन कर रहा है अगर वो प्रोडक्शन अपने इस्टरन पार्ट पे लेज़े के जाए और बीजिंग या शेंगाई से आगे उसको ट्रांसपोर्ट करें दुनिया में तो उसकी चीज़े महेंगी हो जाएंगी कौन हमारे पोर्ट हो जाते हैं तो उसके अंदर यह कि वहां पर री फ्यूलिंग हो सकती है शिप्स रीफूल करेंगे टेक्स मिलेगा सेल्स जादा होंगी अच्छा मैंगरूव वाला एरिया है वहां पर आप फिश प्रॉडक्शन के लिए फूड जनरेशन हो रही होती है पर आपके बाद पाकिस्टान की लोकेशन की दूसरी बात क्या है चाइना लैंड लॉक नहीं है लेकिन चाइना के वेस्टरन पार्ट में और इस्टरन पार्ट में इतना एरिया का डिफ्रेंस है अगर वेस्टरन पार्ट से एस्टरन पार्ट पर ले जा के अपने प्रडट्क्स बेचेगा बीजिंग के थरू शेंगाए के थरू इन एरिया इन पॉर्ट्स के थरू तो उसके प्रडट्क की प्रईस बढ़ जाएगी अन्दा दर है नो पूर पाकिस्तान क्रोस करके गव अगर आप मैप को देखो तो दुबाई का जो एरिया है दुबाई पोर्ट इस लिए चल रहा है कि इस रूट के ऊपर कोई और बेचर पोर्ट नहीं आता अगर आप देखें तो शिप्स को ना जो वेस्से आ रही होती है उनको अंदर मुरना पड़ता है बकाइदा अपना र पाकिस्तान में चार सीजन्स है तो डिफरंट क्लॉप गो सकती है कि कल्चर पूरा साल किया जा सकता है रिवर्स पाकिस्तान में बहुत सरा इवर फ्लो कर रहे हैं तो इन्लेंड फिशिंग पॉसिबल है इरिगेशन पॉसिबल है इंडस रिवर इरिगेशन सिस्टम यानि जो इरिवर्स सिच्टम या इसमें और इसमें रिवर्स पॉटेश्टम यानिन नि ऌफिस युपा कर राँगर यह जानिग पॉप और दरेंट समय होटाई है Grüления ऑचा इस चैप्टर से बच्छे डरते बहुत ज़्दे है बहुत ज़्यब हुती है यानि के आपको कम उसमें डिटेलिन बताई होती है मैं आपको वो पॉइंट बता रहा हूँ जिनसे आपको याद करना साहा हो जिएका पहले हम कुछ डेफिरेशन देख लेते है Natural Topography का मतलब क्या है कि जो आपके Surface के Relief Features है Physical Features है जो कि Naturally उसमें आते है इसमें Human Intervention कुछ नहीं होती करो करने में Mountains हो गया, Plateaus हो गया, Hills हो गया, etc Mountain क्या होती है Any Area that is अच्छा Mountain का तालुक Sea Level से नहीं होता आप Mountain को जब जज करते हो जब आप ज़्याद है के 2 इतने किलोमीटर हाई है इतनी मीटर हाई है तो Basically वो आपको in Terms of वो बता रहा होता है क्यारा में in Terms of आपको Sea Level बता रहा होता है लेकिन Mountain होने के लिए ज़रूर ही यह है सब ग्वादर पोर्ट का लास्ट पॉइंट बता दे मैंने लास्ट पॉइंट क्या बता है आपको बिना आपको लास्ट पॉइंट बिर खाले पाइनली बच्चों को पता लगया कि सब डैस्पेपर ही डालते खैर जो चीज अपने सराउंटिंग से 1000 फीट से ज्यादा उंची है वो Mountain है अचाब Mountain रेंज क्या होती है बहुत सारी Mountains एक साथ A Series of Mountains Hill क्या होता है कि Anything that is जो अपनी सराउंटिंग से काफी उंची जरूर है लेकिन वो हजार जो है जो रूट वाला है यहां को रूट वाला यह बात समझाईए गवादर का यह समझो कि यह दुबई वाला एरिया जो है वो आपको शिप्स को अंदर मुड़ना पड़ता है मकसद यह है कि जो शिप्स है उनको अपना सीधा रूट चेंज करना पड़ता है रिफ्यू लिंक के लिए वहाँ पे लॉज करने के लिए अगर गवादर को डिवलप कर लेते हैं तो पर आ जाएगा ठीक है वो एक fairly flat land होती है लेकिन यह sea level से बहुत उंची होती है होती flat है काफी हद तक flat land होती है यह agriculture हो सकता है लेकिन यह आपके sea level से बहुत उंची होती है on the other hand जो plane होता है plane ही होता है कि यह area जो है यह basically बिल्कुल वो नहीं होता इसमें यानि कि यह है कि आपका जो plane होता है plane का जो area होता है basically यह बिल्कुल सीधा नहीं होता यह चीज़ याद रखनी है इसको आपने इसलिए याद रखना है कि जब हम indus plane को पढ़ रहे होंगे तो आपको उसमें delta और आपको tributaries की बात तब समझाएगी जब आपको यह पता लग जाएगा कि यह वो है यानि जो plane है उसका मतलब किया है plane का मतलब सारी होता है plane का बिल्कुल सिंपल मतलब यह है plane का बिल्कुल सिंपल मतलब को यह पताद है plane जो होता है एक अपितल लुक्र होता है लेकिन इसका अप भूंदर उसका एक बिलकुल फलैटी होता है इसका ही यह यह इक भूरोς फ्लैटी होता है ठीक है? Natural drainage का है Natural drainage का मतलब यह है कि Rivers या of sea का Play two क्या, hill क्या है या वो नहीं Turns, Play two कहीं بھی हो सकता है बिब है by the clear कर लें Play two सिर्फ sea level से काफी उचा होगा Sea level से उचा होगा और flat land होगी ठीक है अचा हुसके बाद ही आगया कि Natural drainage का मतलब क्या है rivers के अंदर या river streams के अंदर natural flow जो है water का इसको हम कहते हैं कि क्या नाम है वो हो गया या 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 आपकी आउटर हमालियाज है सिवा लीक्स हैं तीसे ही आप इसमें एड़ करना चाहो तो इसके अंदर आप एड़ हिंदू कश कर सकते हो ठीक है टोपोग्राफिकल एन रिलीफ फीचर्स की बात करते हैं या नामारी northern mountains की टोपोग्राफिकल एन रिलीफ फीचर्स की बात करते हैं तो एक तो high and lofty mountains है या या बहुत high mountains है इसकी जो height है जब आप south से north की तरफ जाओगे तो इनकी height increase करती जाती है अब अगर इसको इन्ही अस्वान से देखा जाया तो आपने नजर आएगा कि parallel ranges है west से east की तरफ parallel range चल रही होती है जी प्लेट देखो desert का तालूग एक चीज़ जरूड़ी desert का तालूग आपके topographical feature से नहीं होता desert का तालूग climate से है desert का तालूग है rainfall से हम इसको यहां के डिसकस करेंगे एक बड़ी common mistake है desert का तालूग जो होता है वो rainfall से तालूग होता है desert का तालूग rainfall से होता है मैं भी आक आके समझाँगा भी इसको बैसे इस बात को यहां दखिए हम आगे डिसकस करते है अच्छा जो northern mountains हैं उनकी peaks जो है snow covered है इसलिए जब उस पे गर्मी पढ़ती है peaks वो होती है यहीं snow melt होती है तो आपके rivers में पानी का flow बढ़ता है ठीक है इन peaks का sharp slope है इसलिए Mount Everest को जो है वो करना असान होगा लेकिन आपकी जो केटू है इसको मुशनल इसलिए के sharp slope है sharp slope का मतलब एक और भी होता है कि बहुत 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 तेज़ डिलान है याई पानी एक दम से गिरता है जिसकी वज़ासे हमारे जो river है पज़ाब की जो mostly rivers है उसके अंदर आप देखोगे कि पानी का flow बहुत तेज़ है fast flowing rivers है क्योंके डिलान ज़्याद है ठीक है अच्छा deep and narrow valleys find की आप मिलती है वी और यूशिप valleys मिलती है rocks आम तोर पर soft होती है यह बात इसलिए जरूड़ी है कि उससे erosion होती है यह कल को हमारे याद आएगा उसके अंदर जो हम उसको देखेंगे न mountain का जो bottom होता है वो इसलिए आम तोर फे जो एक eroded materials को हम सिकरी कहते है यह eroded material होता है इससे coverd होता है क्यों होता है river Indeasos की बहुको साथी Horus इंडर को ट्रेंड करती है rivers का flow तेज है क्योंकि उसके अंदर जो है आपका slope जाद स्धाय पानी जलदी करता है क्योंकि उसके अंदर बहुत ज़रा ढरन लान बहुत ज़रा slope लग मिया है बहुतinek के Water Falls Plunge Pools Gorges आ जाते हैं एक्सेटरा Water Falls Plunge Pools Gorges क्या है समझने की जरूद नहीं है पेपर में नहीं आएगा अगर आ भी जाए तो इतना मसला नहीं है सिंपल उसके की फीचर नहीं है कि आपकी एरोजन्स फीचर्स बनते हैं एक्स्ट्रीम नौर्फ में Glaciers फांड होते हैं ठीक है जी नौर्धर माउंटेंस की इंपोर्टन्स क्या है लश्या से आते हैं जो कोड्विंट्स को ब्लॉक करती है अगर ना करें तो पाक समय में टेमरेचर बहुत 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 थंडा हो इससे वेदर और क्लाइमिट की स्टिविलिटी आती है ग्लेशियर्स जो हो मेल्ट होते हैं उससे पानी प्रोवाइड होता है उसको यह नहीं कि हमारी गल्चर के लिए इंडस्ट्री के लिए इस एरी में टूरिस्ट आते रहते हैं जिस तरह हम लो एजूकेशन के नाम से ग्रॉप बना हुए है जो नेक्स्ट हमारा सेशन आ रहा है ना उसमें जो कोर्सिस की रिजिस्ट्रेशन है जो स्टुडेंट्स उस ग्रॉप को जॉइन कर लेंगे उनको इन्शाला इन्शाला मेरी उमीद यह है कि इस तरह कोई वो देंगे जिससे को उसको बिल्कुल फ्री जॉइन कर सके है यह बात बात में करेंगे मैं अच्छा यह आ गया कि आपका पाकिस्तान को जी पाकिस्तान को चाइना और कुछ सेंट्रल एशियन स्टेट से कनेक्ट करते हैं ठीक है जी उसके बाद आ गया कि इसमें फाइदा किया पॉलिटिकल जो आपको मिलती है जूरी बना मिलती है तो आपको में देखोंगे इसी अरिया में से मिल देगी मौसली ठीक है फ्रेड है से इंडस्ट्री इंपरू होती है वुड़ वर्क का वहां पर यह लोकल बूट प्रडॉक्स की डिमांड बहुत जाद है यहां इस से एरी में बात है कि आपको इंकम मिलती है ठीक है जी इकनॉमिक एक्टिविटीज ऑप नौधर माउंटेइज इसमें आपको कुछ चीने जो है एक्जेक्ली याद हो नहीं चाहिए जी आपको याद हो पूछ लेता है अच्छा ऑप्शन में छोड़ दें या यह असान चैप्टर इस साधन इरिया से किया नाम है साधन इरिया में आ जाते हैं और इसके बाद यह कि जो घरम मौसम होता है उसके लोवर माउंटेंस अपने जानवरों के तलाच पें अपने जानरों के पैस्टर ढूब रहते है में जो इसमें इस एडिये में आपका वह कि टेल है वो याक मैं मोंटेन स्मूर्फ को जो है सीधे इसमें कारते मोंटेन स्लूपित को वह घुना करते हैं जहां पानी अव defence पानी ऐवेलेबल होता है उस फ्लाटि लैन्ड हो और जो है तोह सकते हैं अच्छा मैं बता किया रहा था उसमें यह आप उसको कर सकते हैं कि आप ट्राइस के तरह जो होता है जहां पानी अवेलिबल होता है टोपिगाफिया उसमें सुन लो आपको मोस्ली चाले हो जाएंगी इन्शाला चाहिए कि टेरिस फार्बिंग के अंदर वो मैं अपता है कि जहां पानी अवेलिबल होता है वहां माउंटेन को वो टेरिस्ट केंदा जानी के स्ट्रेट टेरिस्ट में काटते हैं उसको वहां प मसला बताएं मुझे ठीक है अच्छा उसमें यह हो गया कि इसमें राइस वीट और मेज मोस्ली ग्रों किया जाता है तूर काटिफ करार इंडस्ट्री जो है वह आपकी में बता है कि सेरी में में आपकी वह सोर्स वार्डिंग है उसमें है कि होम और घर पे और और बच्चे जिस सीजन के अदर आपको टूरिजम जदा मिलता है उस सीजन के अदर जॉब्स ट्रांसपोर्ट से रिलेटेट आपको होटल से रिलेटेट जो हैसा कि जॉब्स यह इंक्रीज हो जाती है उसके बाद ही आगया कि फॉरेस्ट्री जो है वहां पे फॉरेस्ट्री होती है फि प्रश्टर के अंदर आपके फॉर्स्टर के अंदर सिस्टेनेबल फॉर्स्ट्री में आपको बता हुआ है तो आपका टूप से उनकी पैसेज को फैसिलिटेट करता है ठीक है तर ट्राइस हुएंड वाले टैरेस फार्मिन्ग करें ना करें ये जलूरी नहीं है ट्रांस हुमेंस एक डिफरेंट एक्टिवीटी यह वो अपफ़्ग जियू आपका अफगानिस्टान का एक रूट है ठीक है उसमें यह फ्रूप पाकिस्तान ही नहीं पढ़ा रहे हैं वो पाकिस्तान तो इंडिया का मैप पढ़ा रहे हैं चाखेर उसमें आगे वजी अस्वेद को रेज के साथ है जो टोची पास है वो कनेक्ट करता है घजनी को बन्नू से और यह वजी अस्माइल पास जो है यह अपना अफगानिस्तान को डेरा जट से कनेक् करता है कच्छी से भी पेंगो क्लोट कोईटा में एक सेंटरल बहावज़ा भावी रेंज में अच्छा आब इसमें में बात क्या है इकनॉमिक एक्टिविटी क्या है वेस्टर्न मौंटेंस की और क्यों आपक अ मैटिक्विटी काम है पेरी बात याथ ही कि वहांजिश वेस्टन माउंटेज में एक्नामिक एक्टिविटी डिफिकल्ट हुए है एक तो वहां पर रॉक्स हार्ड है बेरन है ठीक है उसको वो करना बड़ा मुश्किल है यानिके जी इसके बाद हम क्लाइमट करेंगे पूर डिटेल से करेंगे बना खर उस पर नोड़ संद्धियर आप अब डिसक्षिन भी करनेगे तो रहा है डिटीक है उसके बना लेंगे वाट सफेमें बना रहे तहीं में जब हार्ड है भी उनिए प्लर ना मुश्किल है वहां पर तलचिया जिए बंड़ सब्सक्राइण आनुश्क बोड़ा उनिकर रहीं में इन इसको फटीस नहीं है वो बड़ा वस्ला है इंफर्टाइल स्वाइल है एरिया में पानी कम होती है ठीक है रिवर्स काम में पानी भी काम है उसके बाद ही आ गया कि आपका लिमिटेड इस वज़ा से आपका ही कल्चर लिमिटेड है माउंटेंस अनिवन हैं तो आप वहां पर्वापर ना तो के नाल इरिवेश्ञ कर सकते हैं आपर स्कार्स्टी जो है कि आपका बहूइब घुकार caricile िकाम होगी तो आपका रॉब पॉबलेशन का चैप्टर कर रिवाइस करेंगे इंशाला चाहत पॉबलेशन डेंसिटी जब भी काम होती है तो उसमें मसला ही होता है कि अब आपके पार एक सिंगल मार्केट नहीं लोग दूर दूर रह रहे हैं तो आपनी सिंगल मार्केट कहां वो करेंगे कहां उसको आप को करेंगे जैनी कि focus करेंगे market चोटी है लोग इंडास्ट्री नहीं है तो अब आ ने करोगे तब तक आप और न होगी ठीक है इसमें यहां पर यादःत्रें इंसरे के अंदर कि आवब आप एक क्रेडी कम्युनिकेशन नहीं है, रोड नेटवर्क नहीं है, प्रॉपर वहां पर इंटरेंट फिसिलिटी इस नहीं है, आप ये चीनिशन लिखो कि आपको मार्व मिलेंगें, ठीक है, उसके बाद एर ट्र करते हैं कोई एक घर नहीं होता काफी लेकिन यह के बड़ा मिनराइस एरिया है मसला यह कि अब यहां पर एक्स्ट्रेक्शन मुश्किल है कि यहां पर प्रॉपर यहां पर नहीं है बच्छे ने कंफर्म बता दिये क्या चैप्टर आ रहा है इसका मतलब बच्छे का फेपर मि सिंगल मार्केशन बचछ करने पर ऑच्छार इसके संगल मार्केशन नहीं ही कर रहे हैं जैसे O आपको बात को बात ही बता रहा था कि उसके अंदर कि नाजड वेस्ट प्लेटु के नॉर्थ और वेस्ट में आपको लाजड डिप्रेशन में आपको लाजड डिप्रेशन वेती है उसके बाद यह काफी रगड़ और अन्रीवन लैंडसकेप है रॉक्स हार्ड और बेरन उसके बाद यह आ गया कि डूट पॉपलेशन थीवर में आता है इस पर यह जा बारिश काम होरी यह तो पानी इतना नहीं कि उसमंदर में बहे जाए तो पानी इनलैंड ट्रेनेज कौम नहीं करता हूं इसमें यह जो पानी प्रॉड़क को बेशने का थरीका बच्चों को पाऊल बनाने का तरीका है और इस से सिर्फ अगले साल के बहें अच्छे पैसे कमाने का थीखा होता है यह खैरी टॉबिक से अब यह जो पानी इनलैंड ट्रेफ हो जाता है उसको हम कहते कि यह आगया आपका इनिसकॉम कहते हैं पानी उस बेसिंद में ट्रह हो जाता है सौल लेक्स फॉर्म जाते हैं सौल लेक्स लिए इसलिए होते हैं यह पानी अपर जाएगा तो पीछे सौल बच जाएगा ठीक है उसमें को आप पर हमुस का जाते हैं और सबसे बड़ा जो कुछ माउंटेन रेजिद हैसे एलिया में जैसे इताला है सियाहन है टोबा काकर है चागी के पहाड़ है ठीक है चागी के पहाड़ वो पहाड़ है जहां पर नुक्लिट पाकिदान पाकिस्तान टेस्ट किये थे अपने खैर एक साइड फॉमेशन सौल जब यह वाटर एप साउथ के एलिये में थोड़ा सा कोस्टल प्लेन पाया जाता है मैंने आपको बताया है फिर वही स्वाल है कि आप सिंगल मार्किट का क्वेशन किस सूसें से पूछ रहे हैं अच्छा उसमें यह कि आपको ने बता था कि जो आपका बलोचिस्तान के साउथ में कोस्टल प्ल पार्ट जो है यह बिसिकली सैंड यून से बढ़ा हुए इस पर मुलस्बेला प्लेन कहते हैं और जो वेस्टन पार्ट है उसे हम मकरान कोस्टल प्लेन कहते हैं ठीक है जी ब्लोचिस्तान प्लेटू की जो ड्रेनेज़ फीचर जो है काम है उसमें रिवर्स भी काम है पानी बिभी ने रिवर्स अदर काम हैं और आफर के रिवर् आपकी रियेन्फाल काम होती है तो रिवर्स काम और टेंस होगा नहीं उपर नहीं जो और इनलैन्ड ड्रेनिज बहुत कवम आना कि जिसको हम बहुत कहते हैं हम कर पानी को इसमें जो है यानि अर्थ में अब्जॉब हो जाता है, ठीक है। एकनॉमिक एक्टिविटिस क्या है, यह कल्चर है, फूड प्रोडक्शन होती है, वेजटेबल इंडस्ट्री है, वेज़बल सीट की इंडस्ट्री है, लाइजटॉक और उसके प्रोडक्ट्स है, ठीक है। फिशिंग के अंदर तीन में फिशिंग पोर्ट हैं गवादर और मारा पस्तनी हम फिशिंग के चैप्टर पढ़ेंगे इनको उसके बादा के मिनरल रिसोर्सेश हैं सेंड़ कॉपर और आपका गोल्ड प्रोजेक्ट स्टार्ट हुआ है पाकस्तान मिनरल डिवल्लपेंट कॉ 46% पर्ट गयस अप्लाइए जो है वो यहां में सुई से लिया जाती है इसमें बड़ा इंपोर्टन बाद जो बच्छे गलती करते हैं सुई बलोचिस्तान में है सुई बलोचिस्तान प्लेटू पे नहीं है ठीक है प्लीज इस चीज़ को याद अखिये का बलोचिस्तान प तो क्या यह पूरे पाकस्ता को स्पोर्ट कर सकता है उसमें यह मेरे बात ही आती है जिसमें विभुस्तान में काफसाली इस तरह की चीज़ोंना पोटेंशल है कि अगर इसको डिवलप कर देते हैं तो पाकस्तान की कौनियों का फिया तक स्पोर्ट किया थे जैसे नुमेडिक पोर्ट जो हैं को डिवलप कर लिया जाए तो मैंना आखो पहले बताए कि Central Asian States को जो है वो आप कर सकते हो यह नहीं कि Sea का Access दे सकते हो उसके बाद यह कि पाकस्तान से रेविन्यू अर्ण कर सकता है टेक्स लेके फी लेके उसके बाद यह कि Ships को जो है वो Refuel किया जा सकता है उसमें हमारी अर्णिंग होती है, गवादर जो है वो ट्रेड हब बन सकता है, मैं आपको बता है कि टूरिज्म इंडस्ट्री जो हो स्पोर्ट होती है, जेडी भी इंखरीज होता है आपका, मिनरल्स जो है, बलुजितान जो है, मिनरल्स के दर रेच है, अगर उसको हम एक्स् प्रवार्ट वाइमं प्रभाइमंत देता है, इसपेशली सीजनदें प्रवाइमंट, प्रफपिकिंग सीजन के अंदर ठीक है, ओल, जो है, इसको एक्स्टेक किया जा सकता है, वेजटेभल सीट इंडस्ट्री को स्फोर्ट किया सकता है, पत्वार प्लेटू, पलथवार के अंदर आप में याद थना है कि हमारे में आपको इसके उपर मिलेंगे से नौ आपको इसलाम बाद जो इसके उपर मिलेगा खेर हम इसको करते हैं आगे जैनरली बहुत रगड़ानीवल लैंडसकेप है यह बर्ड़स्तान प्लेटो इसमें कॉमन है लेकिन अच्छा बैनन फ्यूल होता है टेक्स होता है उसके पर लीटर के ऊपर ठीक है अच्छा डिप्रेशन है ट्रफ्स है यादी जमीन की जो है वह अन्दर ठीक है अच्छा, साही है उसमें ये है कि वह आगया totally, यह नि के faulted और dissected landscape है इस तरह के landscape को bad land topography का गया अगर वह आपसे कहता है कि bad land topography क्या है तो आप यही जो potwar plateau के topographical features है वो लिखेंगे उसके अंदर ठीक है अच्छा उसमें आगया difference between potwar plateau and salt range इसमें दो main differences है मीटर है लेकिं सॉल्ट रेंज्ट की हैट 750 से 900 मीटर है और पटवार प्लेटू जो है मेंली कपोजड है जिपसम और लाइम स्टोन से लेकिंट जो आपकी सॉल्ट रेंज़ है वो मेंली कंपोजड है रॉकस वांगे तरह रहती है रिवर स्वान जो है वेसमें रिवर है ठीक है और उसके बाद यहिए कि बहुत सारी सीजदेल स्ट्रीम जो है वो फ्रो करती है क्योंकि उसके अंदर जब रेइंफ़ार्व जगता होती है धिकर उसके बाद आगे आपका इकनौमिक एक्ट्विटी टुसक से बाराण मैप कर दोब को इशु नहीं caintї के अगर आप सोफ रॉक्स के आंडर अदर कोशिश भी करेंगे typically इस्व में दोर उसका тебя जाएगी तो पैसिपर नहीं से जाएगा ऊसका जो है कोर्स रावत है चयाक विट बबाडले और मेसगो होता है उसं सि Пजुर अडे抜ोंदू है उसके मार्बल रॉक सॉल्ड इस तरह डॉलोमाइट सोप स्टोन इस तरह की चीदों की जो एक्स्ट्रेक्शन होती है से ठीक है उसके बाद जिफ्सम और लाइपस्टोन जाए वो सिवन इंडस्ट्री में यूज होती है उसके बाद अठक जो हमारी यहां पर इसी एरिया में अठक सेरां इसे है कि इस बार दे लेंन रिजरे रिवा इरिफारी के नौके आप डिटीयां पॉस्ट है और जो यह होती है कि ने उसको मर्ड कर दो!! तो इस बाद भाद आप यह कि और आप उससे लोगों की ईनिक जो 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 आव को आ यूज़ बेतर होती हैं अनका लाइफसेल बेतर होता है। नुमेडिक हर्टिंग और स्थेमि नुमेडिक हर्टिंग जो है इस एका मेरी इसरह है। रॉक्स बैरन है, यहां बहुत दुदर वेजटेशन नहीं होती है। तो इसलिए उनको शाफ साथ ट्रीविल करना पड़ता है। ठीक इस पापुलेशन डेंस्टी बहुत हाई है इस एलिया में वाटर सप्लाइ को प्रॉपर्टी ड्वेलफ किया गया जिसे साथ एडूकेशन और हेल्थ फिसलिटी में बहुत दा किया गया अब आगे आपका इंडिस फ्लेन पहली बात यह कि एक्टिफ फ्लेड प्लेन क्या होत साइट से हमेशा एरोड कर रहा हותा है और दूसरी साइट फेमेशा डिपोजट कर रहा हुता है तो आम तोरह पर होता है कि जो रिवर की पानी लिए ट की बार की एरिया थे अरुड़ कर जाता है तो जो आपका एक्टिफ फ्लेड प्ले था निए इससे दूर शिफ्लेड प इंपोर्टन चीज होती है सीजनल वेरियंस इंस्टेट फाइंडिंग पैस्चर प्राइमेर रिलीस में इस यह होता है कि ठंड इतनी जाती है आपको मूव करना पड़ता है ठीक है मौवरें मैं इसके बाद करना चैनल वर्ट करोंगा और से शेशन के बाद पर जाता है तो पराने वाला एरिया है लिए पूर्ड़ बन गया कर दो करेगा दूसरा करेगा ऊसका इस एस एफ कर फॉर को से इन्द और यह जो होता है इसमें यह होता है कि यह लूप्स के अंदर आपको पाया जाते है नहीं एक बैंड आया दूसर बैंड आया इस तरीके से उसमें यह कि इस से यह बिसिकली अलूवियम की रोजिन उससे होता है मैंने आपको बता है कि जो बच्चे क्रेश कोर्स ले रहे हैं उनको तो यह अप्लोड करते हूं ठीक है उसमें यह है कि अच्छा जब यह लूप्स टुए काफ यह तर टाइटन हो जाते हैं तो यह बिलकुल उससे यह लाग हो जाते हैं रिवर के मेंट फ्लो से तो उसमें यह कि जब मेंट फ्लो से रुच हो जाएंगे तो यह बन जाएंगे हैं आपके आक्सपु लेक्स ऑक्को लेक की लेग वो टाइस लेक वो चीज भी जिसको हर बदक पानी का नैश्व श्प्लाई नहीं मिल रहा यह बिसिकली तीजल होता है नि हम पानी एता होका ए अगर आपको नई समझ आई तो आपका सेंट इसको हम पढ़ेंगे इंशाला इकल्चर के चप्टर के अंदर यह उसके अंदर आपको मेल लगे का ठीक है दो आपका एरिया वर्ड से आपको क्लेर है दो आपका एरिया होता है दो आपका एरिया होने से यह बात शोर रही होती अगर आपको यह इस तो लेकर नहीं दो आपका मतलब यह नहीं दो आप होने से यह बात पकार नहीं होता कि हम आप एक गल्चर होगा अब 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 बारी दोआब है। सटलुच और रिवर रावी के बीच पे इस पे गजी बार हो निली बार है निली जो बार होता है तो आप के दरम्या जहां पर आप अची तरह इक गल्चा कर सकते हैं. रचना दौब नाम से क्लेर है, रचना आर से आपको रचना में हो गया, चनाब को और सेकंड पार्ट जो है वो आपका एक्स्प्रियन कर रहे है जहिलम को तो चज दौाब के उपर आपको किराना बार बिलता है और जो आखरी सिंध सागर दौाब है सिंध जो है यह जैनी इसको यादखने के सिंध जो है वो रिफर उसको कहते हैं आपके क्या होता है अपना अपके की नधर जो सागर जो है यह जो आपको रिफर उसके अंदर जहिलम और इंडर से बीच में के चितने बार ये स्टार स्टार्इलगर्टिस उस IsARD में हमने लिए वह पर अबैंट का इंडिविजुटर हिंए के उढ़त ऐसे ना को थोफ ट कान केमिले खुछ्यू से से एक्ष्रक्शन मुश्किल है ति तीसी चीज आपको फूरा है चाफ जाए इसका पानी के साथ वह हो सकती है यहां पे रिवर्स को उतना फ्लो नहीं रिवर्स का मैं तो इस तरह आप उनको कनेक्ट कर सकते हैं करेंगे अभी आज मारा फोकस है का मुफ्ति पूरा है सबस्क्राइब कर सकें इसका सिक्स चैप्टर्स वाला अच्छा अलूवियल फैन जो होता है एक फैन टाइप फीचर होता है ठीक है इसमेरी इसको फैन इसलिए कहते हैं इसकी शेकल ज्यादा रिफ्रेंस है कल चालाइम अच्छा ठीक है यह हो गया इसके अंदर पहले में इसके फोरे से चपप रहते हैं मुकमल कर लें अलूवियल फैन जो होता है बैसिकली एक फैन टाइप फीचर होता है इसकी जो आप लुक होती है आपको तो फैन टाइप फीचर लगेगा आपको यह सुलिमान और कीथा न इन आयते हैं यह एरिया फैरली फ्लैट होता है विदा स्लाइट स्लोप वर्दस्थी यहां पर आप एक कल्चर कर सकते हो मिर्डाइज एरिया होता है टाइडल डेल्टा डेल्टा मतलब होता है ट्राइंगलर शेप ठीक है और जी इन्शाला हो जाएगा उस पे इतना इन दो दफार दिन के अंदर तो इसमें आपने याद लखना दो दफार और दो दफार बहुए लोग जोगा करते हैं उसकी ट्रिब्यूटरी यह होता है कि जब एक बड़े रिवर से जब उसका रिवर का फ्लोव स्लो होता है तो आगे और रिवर निकल रहे होते हैं तो व यानि in a sense कि वो आगे ब्रेक हो रहे होते हैं चोटे रिवर सके अंदर इसको यादेखने हैं ट्रिब्यूटरी वो रिवर जो बड़े रिवर को जॉइन कर रहे हैं और जो आपका डिस्ट्रीविटरी है वह होता है कि वह आपका बड़े रिवर से आगे आपका वो होता है याने के बड़े रिवर से आगए चोटे रिवर्स जो तोट रहे होते हैं ठीक है इसमें आपने याद रखना है कि है कि इंडस्ट्री इंडस्री नहीं करना इसी है उसके साथ आपके बहुत सारी इंडस्ट्री थे नहीं कि आपके पर आफिसेस बिनाना एजी है सारे पंच में रिवर्स आपको यहां से फ्लो करते हैं उसके बाद यहें कि रिवर्स के वज़ासे अलूवियम आता है तो आपका जो सॉयल है वो नैशरी रिच रहता है उसके बहुत सारा इकल्चर आपकी इंप्रूव रहती है बहुत सारा इचा क्रॉप प्रोडक्शन जो है बहुत हाई है वाटर जो हो प्रेजिट होता है पूरे रिवर्स में फॉल दा एर्स पर यह है इंप्लॉइम्ट ऑपरच्वटी साथ ज्यादा होती है ट्रेड और कम्यूनिकेशन बेटर है इंफ्रस्ट्रक्शर में आपका रोड नेट्वर्क एडर ट्रेवल जो वाटर ट्रेवल है यह सी उसका सवरी और रेल ट्रेवल है रोड ट्रेवल है यह इसी होता है इस बाद यह कि आपका इंफ्रस्ट्रक्शर में रहता है कि रेल रोड, क्रुमिकेशन, इंटरनेट और एयर ट्रेवल सब आपका एजी होता है ठीक है तो उसके आज़ सही है कि आपके पास बेटर इंफ्रस्ट्रक्शर है सेरिया में अब आगया अपर एंडर इंडर्स प् अब आपके रेला फ्लो करो तो पहले रिवर इंडर से मिल चुकी होती है ठीक है जेलम रावी और सब्सक्राइब करता है और यह पूरा रिवर मना है चनाब के मिक्स्चर से जो रिवर पंजनद है यह जाके बिठन और पर जॉइन करता है इंडर्स को तकरीबन फ्लैट एं नौर्धरन और उसके अपर ऑर मिडल कोर्स में होता है, यहांएं बिट्राइद के अगर सकते हैं, अगर आपके रिवर्स के इंदर इतनी वेव की पावर हो, इतनी वाटर पावर हो, तो आपके वेगाल गें, झापको तुक का न्agle बाल ऑखते है, लोर इंडर्स प्लेन में राप होता है कि साउधर पार्ड होता है इंडर्स प्लेन का यहां पर इंडर्स प्लेन का यहां पर एक ही विट मिलेगी आपको 1.6 क्लूमीटर वाली रिवरे इंडर्स प्लेन के प्लेन के यहां पर विट मिल जाते हैं आपको उसकी बाद यहां पर उप्लेन का वेश्ट की साइड़ पॉसिबल है यहांए मैंने आपको बताया है, कि हमारे हाँ पर बेसिकली होता ही एक यह बास है। आपको भी बात हैं, समझने हैं कि डाईरर्ट से नहीं है। रिलीव है लोग mails से सार होगा है। वो आपकी 2500 mm से कम हो तो डेजर्ट होगा, बेशक वो ठंडा इलाका है, गरम इलाका है, वहाँ पर कुछ उगरा है नहीं उगरा, डेजर्ट वो इलाका है जिसको 30 साल या उससे ज़्यादा अर्से में एवरेज जो है, येरली जो रेजर्ट है, वो 2500 mm से कम की मिल रही हो, ठीक है, हमारे उसमें तीन में डेजर्ट हैं, देखो मैं आपको जाता है, दोआप का अरिया होने से, प्लेन का अरिया होने से, ये फरक नी पड़ता, अरिया होगा, प्लेन के उपर भी डेसर्ट हो सकता है, इस लिसनों। इंडिस प्लेन के उपर थर डेसर्ट है, ठीक है, सिंजसागर दौदे आपके ओपर, थर का जजञ डेसर्ट है, वो आपके सायधी सायड़ हमांने साइग की मिलती है, हुआपकी जोगा, यह ठीक है आपको काफी एरिया होता है प्लेन ही होता है प्लेन ही अरिया होता है अगर किसी एरिया में 30 एर्ज नहीं कराची का या एक जी ज्यादा कि एर्ली रेंफॉल जो है डाइसो मिली मीटर से उपर है, ठीक है, जिस एरिया की 30 years तक, constantly yearly rainfall जो है, average जो है, वो डाइसो मिली मीटर से काम हो, वो desert होता है, इसको जिल में clear कर ले, हर दिन की नहीं कह रहा, yearly average कह रहा हूँ, ठीक है, उसमें longitudinal जो होती है, आपकी send use वो होती है, जो के vertical height में जादा होती है, जो आपकी latitude, नहीं आप यार, मैं बताता हूँ आपको, अगर आप एक आपके और सर की हाँ पर आरती उताना बंद कर दें, और आप उसकी बास सुन लें, तो आपको इंचला clear हो जाएगा, आप बड़ा busy हैं, किसी एक और teacher की हाँ आरती उताना में, जिस तरह पता नहीं, को याद करना जरूरी है, जो उनका चेहलम चल रहे हैं, खैर, लोंगी डूनल जो आपकी वो होती है, वो वर्टिकल होती है, ठीक है, और जो लेली टूनल, जो आपका सिल्टी और clay sediments हैं, वो आपको मिलते हैं, इसके अंदर, यापको सिल्टी और clay का मतलब यह है, कि होते हैं, क्या नहा है, वीजटेशन के लिए, और बैरी, शर्त बछिए टॉनल, ईसके बाद यह का वाट्र की कमई के विजह से यह क्रेक्र वाट्पूर drawns, यह बियुक्तूर में होती है, वेधरीं के यह लाद्र, खैंक वीज्टीशन के और आपट आपकी वाट्र के वा कि आपको याद करने बैटे वे अगर उनको इतना यह तो आनलाइन बैठे होते खैर अच्छा उसके भाद यह आ गया हम बता कि रहे थे आपको उस पर नेक्स्ट यह था कि जो आपकी रॉक्स में वैधरी से क्रेक्स होते हैं ठीक है उसके बाद रोलन्ग सैंड हिल्स का मतलब यह होता है कि आपके विंड के एक्षिन की वजया से सेंड हिल जो है वो एक जगा से दूसरे जगा जो है ट्रेवल करती जाती है ठीक है अब निया बच्छे उसमें आगे मज़ाख अचैशे उसमें यह है कि आपका रोलिंग सेंड बिसिकली होती है कि जो बंड की एक्षिन से आपकी हिल एक जगासे दुझज़गा ट्रेवल करती जाती है ठीक है उसमें यह है कि जहांपर विंड का एक्षिन तेज़ ओगा वहांपर ट्रेवल कर जाएगी और जैसे आपका सब्सक्राइब कर दिया हमारे स्कूल की लाइफ में बड़ी मज़दार बात रही में आपको दोस्त कंफर्म कर सकते हैं जो मेरे आप सेशन देख रहे होते हैं तो लगता नहीं है बंदा रहे हैं यह जवाब देने का बड़ा मज़े का अंदाज होता है वो देता क्यों ही कि यह ना टीचर स्टूर्ट डेशन है मैं इसमें चीज़ में चीज़ कोड करना चाहूंगा मैंने एक दो विडियो जैसे देखी जहां है टीचर ने बच्चे को उसके पेरेंट्स पर बात की ठीक है देखो एक चीज़ मेरी रिक्वेस्ट है टीचर से मैं इसके बाध यह नहीं करते हैं बात आए कंटीनू करते हैं लेकि इसमें मेरी आप से रिक्वेस्ट कोई पूर्ट कर भी रहे हैं कि हम लोग उस यह से घुज़रे हैं हमने उस दो व्हाग की बड़ी मज़ा किया है और बड़ा उसको बना नहीं कि उसमें मजाया लिया जाए था मैं बड़ा शौक हुआ इस तरफ से कि टीचर ने उस बच्चे के पेरेंट के उपर बात कर दी घर के उपर बात कर दी यह देखो अगर आप टीचर आपकी 40 सा ले जाए और आप जो है बड़ा मुझे शौक लगा कि आब उसके घर की बात को कह रहे हैं आप उसके पेरेंस पर बात कर रहे हैं बच्चा कर रहे हैं आप उसे इंगनोर कर दो मॉदमाना जवाब दे तो अगर आब भी बच्चों के लेबल पर उतरा हो गए और इस बते हो गे पर क्या खायत है तो खेर ये चीज़ नोट करने वाली है मुझे बड़ा शॉक लगा मुझे अच्छा है लगा ये चीज़ देखके कोई भी टीचर है रिस्पेक्टेड हैं वाटसोएवर हैं लेकिन उसमें किसी बच्छे की पेरेट महीं जाना चाहिए बाकी मजाईया जवाब अभी तो यार अब मौका मिलता जाएगा काफ ज़्याद उसमें मज़वाएगा ठीक है जी नेक्स्ट आ गया अच्छा मैंना पूता है कि रोलिंग जो सेयल होती है जहां आपका वो होता है आपका एयर का स्पीड होती है विंड की स्पीड कम होती है वहाँ वे उससे डिपोसेट कर देता जहां विंड की स्पीड जादा होती है उसको फिर चुए साथ ट्रेवल करना शूरु कर देता है जो यह जो फिल्स होती है एज का स्टेय नी करती है ठीक है जी उसके बाद यह कि आपका डहर अच्छा यह एक बुक में आपको शायद नहां मिले यह एक इसमें इसमें इसमे है कि अगर कभी प्लेन लेंड करना पड़ जाए और आपके पास कोई स्टेयड एरिया ना हो तो डहर पे प्लेन लेंड किया जा सकता है रीजन यह है कि वो फिल्कुल फ्लैट होता है हाड सब फिस होता है अच्छा उसमेद आ आ जाता है हमारी यह हमारा आखरी बस चीज र आपके पास इंड्राइमेंट भी नहीं है लोग भी नहीं है एंडस्ट्री भी नहीं है इकल्चर भी नहीं है तो गौर्णेट वापर इंफ्रस्ट्रक्शर प्रवाइड नहीं करती यानि टेली कम्यूशेशन जो होगई आपकी रोड्स होगी रेल्स होगी यह चीते दाटना आपने इस चीज को ठीक है अचा लास इससर चुर्चर रोड़ाइड दारर का फीचर कभी कभार डेजर्ट में इभर आता है कभी खबार आपको विस्बल होता है और बार का फीचर जो है डेजर्ट में कभी कभार आप लिख सकते हो कि सम्टाइम सबफियर्ज के इ ठीक है यानि रेत के वो टीले रोलिंग सेंड डून्स वो सेंड डूनस होती है जो एर के एक्षिन से ट्रेवल कर जाते हैं जसे दूसरी का पर ठीक है अच्छा जी यह हो गया डाहर फ्लेप फे यह इंतहाई फ्लैट और हार्ड सर्फिस होता है ठीक है जी रॉकी नहीं फ्लै के इसाब के वह रहना पढ़ता है उसमें यह के नोबैटिक हर्डिंग जो है वह आम तरह पे कौन होती है आप मुझे क्वेशन पूछने मुझे आपका क्वेशन देखा नहीं मैंने उपर अच्छा उसके बाद यह है कि वही बात है पीपल एक लिगास दूसरे का मूग करत लकान से अफीर होता है कर अगर आप डेजर्ट के टोपोग्राफिकल फीचश लिख रहे है ना तो आपने याध़ अखना है कि डेजर्ट के टोपोग्राफिकल फीचर देंदर डाहर जो है ना आपकी करीम इसकी प्रोडक्शन हो गई ठीक है टूरिस्ट में वो आ जाते हैं कैमल राइडिंग जो इससे अर्निंग हो सकती है जी एक चीज़ बड़ा अच्छा क्वेश्चन है जी देखो ये एक सिकन मुझे देख से भी ख़तम कर लूँ उसमें है कि इरिगेशन जिज़ अरियास में है वहाँ पर वो जाता है प्रोड़क्शन हो जाती है इस चैप्टर में या जॉग ती किसी भी चैप्टर में जब आप बात कर रहे हैं जैसे अगर वो कहता है कि फॉरेस्ट काटने से क्या होता है जहां भी डिवलिप्मेंट की बात करोगे तो उसको यू लेते हैं आगे देखोगी तो यही कुछसे नियुचर काँ कर रहे है तो आपका रो मटीर कम हो रहरे है जब कि उधारी का रही है तो इंडस्टरी कम हो नेक वज़ास से इसे कलंगे नहीं पर प्र्डक्स पर रिएicki जब आपके लोग रहना पसंद नहीं करें दूस्ता बूबंट्ट कर जायेंगे एमीग्रेशन हो जाएगी वहां जब वहां से एमीग्रेशन हो जाएगी तो यार सुबा का इशू यह कि सुबा मोस्ती बच्चे ना उठते ही फैपर से दो गंटा पहले है खैर अच्छा उसमें यह कि वो बता कर रहा था कि उसमें आपका एक मुझा निकाल दी आखने अच्छा इंडस्ट्री कम हो जाएगी इंडस्ट्री का नहीं वो मैंने वस्ता हल क आपके लोग इस पर सब्सक्राइब यह वह लिए वह मुझा है तो आपके लोग डिस पर जाते हैं मार्किट दिस पर सो जाएगी यह वह कॉमन पॉइंट पर आजेगा इंफ्रस्रक्च्चर गर्में इंफरस्ट्रक्च्चिन में रियल रोड एयर ट्रेवल आपका टेली कम वन आती है थीग है जी अब वताय करना है क्लाइम हिडी ख्लाइब मंघाल कर चाप्टर करके है मिटा उचा इन पर याँ अच्छ आधे ख्लाइमीट ख्लाइमेट क्लाइमेट क्लाइमेट क्लांएट ही रा क्लास थी के नोट्स होंगे क्लाइमिट वाले या जो बच्चे क्रैश कोर्स ले रहे हैं वो क्लाइमिट वो कर ले क्लाइमिट के चेप्टर के नोट्स कोलने क्लास थी के नोट्स है यह क्लाइमिट के चेप्टर के नोट्स कोलने क्लास थी के नोट्स है आपके इंटरस्टिंग चप्रेड़ वालग अज़ बता दें अभी करना या करना है वच्छ बच्छे गह रहे हैं सुबाकु बच्छे गह रहे हैं अभी को बता दें अभी करना है सुब करना या करें क्लाइमें लेकिन इस बार हलका सा स्लो चल सकते मुझे तो कोई मसला नहीं है इसको दो काफी काई में करने लेकर इश्यू आएगा तो बच्छों का अकल पेपर हैं कि हमने सोना है ठीक है अज़ा मुझे स्पीड को बता है स्पीड तो रखनी है अज़ावाश सभी करते हैं ठीक है क्लाइमिट के अंदर देखो पहली बात यह क्लाइमिट का अभी इसको थो चलेंगे अभी बच्छे ने कावाश के सर दो चलेंगे यह कि मुझे इश्यू रही है आप लोग देख लो का कल पेपर है यह रहो का को नहीं तो पर आज रहाए ठीक है हो सकता है कि वो डेजर्ट ना रहे ठीक है तो क्लाइमिट इस स्टेट अट्मॉस्फेर अट्मॉस्फेर का मतलब यह कि इस थिन लेयर ऑफ गैसे एक चेए ठीक है क्लाइमिट स्टेट ओप यहां थोड़ा सी मिक्स कर दिये वेदर जो होता है वह होता है आपका स्टेट और मॉस्फेर अटेक्टिक्लर प्लेस अपका जो इमडिवाफ है वह घो गया जो आपका थिन लेयर अप गैसे तरा अन्युक्लियक जो आपका उसका कहते है, climate कहते है, weather के बहुत सारे elements है, climate के बहुत सारे elements है, इसके अंदर आपका temperature है, rainfall है, air pressure है, humidity है, wind speed है, wind direction है, cloud cover है, और आपका सबसे important यह है कि इसमें आपके temperature और rainfall बहुत important है, बाकी को मिसक्रा सकते हैं, कोई शुनी है, climatic zone क्या होता है, large continuous area, जहां पर almost same type के climatic conditions है, ठीक है, पाकस्तान में चार में climatic zones है, जिसमें आपका highland zone है, यह पाकिस्तान की तमाम mountains में, और पाकिस्तान के high areas में, ठीक है, lowland zone जो होता है, यह आपका indus plane में है, excluding the desert areas, जो आपका arid climate zone है, वो आपका desert areas के अंदर है, climate और weather का पर फरक होता है, कि weather आपका at any particular place, in any particular time होगा, जो climate है, वो average weather conditions for a long period of time, at least 30 years, ठीक है, coastal zone जो है, पाकिस्तान की narrow coastal strip के अंदर पाया जाता है, temperature को कौन से factors affect कर रहे हैं, पहली बात ही है, altitude जो है, वो temperature का affect करता है, असमालेकम असलाम यार, altitude का मतलब ही होता है, आपका, कि इन्ह इसमें आपना याद रखना है, कि आम तोर पे, जिस तरह हम लोग high degrees करते जाते हैं, उपर की तरह मूव करते जाते हैं, उस तरह temperature decrease होता है, इसमें reason यह है, जो आपके dust particles हैं, और यह जो dust particles हमारे atmosphere में होते हैं, जो heat को absorb कर रहे होते हैं, ट्रैप कर रहे होते हैं, यह जिस त और पे सिर्फ बारा मील या सेवन किलो मीटर्स की हाइट तक होते हैं, अर्थ सर्फेस से, यह अर्थ सर्फेस से साथ किलो मीटर्स उपर चल जाओगे, तो यह dust particles, gases खतम हो जाती हैं, तो जिस तरह आपका उनकी जो ratio है, उनकी amount है, कम होती जाती है, ठीक है, अच्छा, उसम जाते रहते हैं, और यह भी देखा होगा, कि northern areas के अंदर अगर किस दिन धूप निकला है, तो बड़ी कड़ाके के गर्मी होती है, reason क्या है, कि यही dust particles, यही जो आपकी gases है, यह उस heat को trap करके आइस्ता से नीचाने देती है, तो जब यह dust particles और वो जो है, वो कम हो जाती है, तो उसको यह से heat directly पढ़ती है, तो ख़बी किसी mountainous area में हो लो और धूप निकला है, तो आदेखो कि वो बड़ी तेज धूप होती है, तो यह उसको रोगने के लिए यह जीदे हो हाँ में मौझूद नी होती है, अच्छा उसमें यह है कि higher areas में जो होता है, generally temperature low होता है, distance from equator, जिस तरह आपका equator से distance बढ़ता जाता है, उस तरह आपका temperature, general temperature कम होता जाता है, reason क्या है कि अपका equator है, वो area है, जहां पर sun की race directly पढ़ रही होती है, ठीक है, जिस तरह आप equator से दूर पूर कर move करते जाते हो, northern या southern hemisphere की तरफ, तो आपका उसी तरीके से temperature कम होता जाता है इसलिए जो तोनों हमारे hemisphere के कोने हैं, उसमें आप देखोगे, तो इनि पोल्स है, north और south पोल, उसमें आप देखोगे, वहाँ पे सबसे कम temperature होगा, ठीक है, तो इसमें ये है कि बाकी आपका यागए race वहाँ पर strongest नहीं होती है, अच्छा दूसरी बात है, जिस तरह जो प्राइवी टाइम क्या हुआ है, मैंने ब्लंडर कर दी, मैंने अपनी class मिस कर दी, आपस की बात हम जब यादा है, जिन में, शिट, एक देखो न, अभी क्या हुआ है, 12.26 होएं, तो वहाँ बच के 2.26 मिट हो गए, शिट यार, मैंने अपनी class मिस कर दी, आपस की बात है, 2.26, हमारे पास यार, इसके लिए अभी मारे पास तकरीबन, 9, 10, 11, 12, 12, 12, 13 बचले हैं, वहाँ पर, चले, अब तो हो गी जो हो गया, उसमें ये है कि आपका ये जो एरिया है, डिरेक्ली उससे स्ट्रक हो जाता है, उसके बाद ये है कि रेस्ट होती है, उसमें ये कि आप है, आपकी जो तरफ लगी जो आपकी जो उसके रेस्चे होती है, उसमें तरफ आप उसकी तरफ मूव करते जाते हैं, एक्येटर से फार मूव करते जाते हैं, तो बाद यूहार क्लाइमेटीक जोन हैं, ईसमें टेंपरिच्छर spricht है, ज़ो मेरिजर की मॉटरिट्र मौय्थ और मौंटेंज उसके इंदर आपको बारिश में ज्ट में वेस्टर इंदर फ्रेशनग आठीए गरते हैं यह चीज़ आती है उसके इंदर आपकी वारिश यह रही होती है समवर में वोनजोन और रीलिफ रिएंपाल में स्वाज्ड की आ रही होती है। मौश्चल वैसंड इपने हैं उसकें आम तौर पे हाय लैंग डियमाटिका जून कें यो, उसका पूनानिो से जो पानी का वापिस फ्लो है दूमीन की तरफ वो उसमें आपकी हेल ड्यू यह सारा कुछ बिलता है तो प्रेस्टेशन जो है वो विंटर में स्नोफॉल की तरह होती है ठीक है लो लैंड क्लामेटिक जून जो है उसमें आपके टेमरेचर कंडिशन्स यह होती है कि कूल से क कुलेगा रिलीव pouring के और आपको क्या होता है कि साइकलोनिक निक्ल वेजिफ देखुथाशन आपको मिलेगी अपको बाकिसारी फंडर्स्टॉर मुलिग के साथ है को थंडर्शामों के साथ हो क्यों धूर्शन के साथ होगी ठीक है उसके वादует यह इसरन फार्ट सबस्क्राइब कर दो इस दो कि मेरे जह अभी खुम Esteya stan और बजे कम्प्यूटर का जो वेस है सब जाहित नहीं सिखाई सबस्क्राइब थी इस तर थीक ठाक सबस्क्राइब कर Okay वबता किरा था उसमें कि आपका समर और उसका हो गया यहनी के एस्टने परेशन, कार्फारnd रिनमै वाला, क्यों स्क्यारए होए विक म्लब कर थाल, पक्तालइक जो आपका क्यों सब्सक्राइब नर्थ t परकी पारिजरों और依करा सब्सक्राइब करेंगे,frost, नक्राइब वुक्तर ainda क्यों करेंगे, जो coastal climatic zone है आपका उसमें temperature जो है वो moderate रहता है फुरा साल इसको भी हम पढ़ेंगे सर जजाकला सर आप भी सर अच्छा उसमें यह कि आपका जो moonsoon वो है उसमें आम तर पर temperature moderate रहता है इसमें आपने एक चीज़ याद रखनी है कि temperature moderate इसका temperature moderate रहने का reason है यह हम पढ़ेंगे temperature invariant layer में अभी ठीक है इसको आप में याद रखना है तो उसमें यह कि आम तर पर इसका reason यह होता है कि sea breezes जो होती है स्माल स्केल पर इसको आभी पढ़ाऊंगा तो आपको टेर हो जाएगा humidity का level जो है बहुत ज़्यादा होता है कि समंदर पास है. उसमें यह है कि evaporation हो रही होती है और इसमें यह है स्मूर में इसमें मैं राही होती है वह humidity लवल्स जादा कर देता है साइक लोनय जो की खुर्ट साइक क्वेश्चान सब्सक्राइब कि बिसिकली डेजर्ट बने को कहते हैं तो आप सुमय लो के अरिजर्ट अरियास में तेम्परेचर जो होट से वेरी होटता है समर्स कि द्रस्ट समर्स में डस्टॉर्म्स कॉमन होते हैं कि जो लोग भालपूर की साथ प्रहते हैं को पता भी होगा कि इसमें आप देखो तो ब पूरा साल रेंफॉल काम होती है इस्टर पार्ट जो होता है उसमें नहीं नहीं होती है तैंपरेचर इंवरियन लेने की विज़ा से उसको पढ़ेंगे भी ठीक है अब आगया टाइप्स ओफ रेंफॉल टाइम क्या होगे गार लेट हो गया हो यार मुझे प्रफेसर ने म बारे में 1231 नाइन फिर बारा बजाते हैं नाइन तो टैन हो गया एक गयारा हो गया दो और बारा हो गया तीन तीन शब्विस तीन शब्विस तक टाइम दिया था उसके मुझे चले होई खैर मूनसून का सरसी नहीं है कि अब देखो इसको समझना यह आपके लिए समझना जब्रोड़ी है असान है इसमें मुझे कुछ नहीं है जो मूनसून रेन्पॉल है ना उसकी फर्मेशन किस तरह होती है पहले आपको यह कंसर्प समझना जब्रोड़ी है कि जो लैंड का मैस होगा ना यह जो लैंड का एरिया होगा वो जल्दी गरम या थंड़ा होता है इ to sea mass, water mass, ठीक है, पहले जी जी याद होगी, फर्स पॉइंट यह है, कि लैंड जो है, जल्दी ठंडी अगरम होती है, सी के मकाबले में, ठीक है, उसके बाद सेकंड ही यह आ गया, कि आपका, जो, जहां भी आपका, वो होता है, किसी भी एरिया में, जहां टेंपरेचर हाय होत से low air pressure के एरिया की तरह बूब करती है, ठीक है, अब इसमें आपने तीक में पॉइंट बाता है, कि लैंड जो हो जल्दी गरम या ठंडी होती है, कंपेर टू, sea mass, यहां जो, आपका area विद हाय temperature रहनी, लैंड है, उसमें low air pressure होता है, उसमें लो एर प्रेशर होता है, कंपे मिड अफ सेप्टेंबर तक और ही होती है पाकिस्तान में जो मूनसून की विंड्स है तीन जगा से एंटर होती है एक जो हो गया जो आपकी कम तौर पर एंटर होती है वो होती है कराची यानि अरेबियन सी से उपर की तरफ ड्रेक्ली उपर की तरफ ठीक है जो आपका दूसरा डूट बनता है वो यही Arabian Sea की जो हमाएं है जो आपकी मौनसुल विंड्स हैं यह अचा मौनसुल का वर्ड मौसम से निकला है यह सीजनल होती है इसको यादफने है आपने जो Arabian Sea से विंड्स हैं दूसरा उनका होता है कि इंडिया का जो एरिया है राजस् पाकिस्तन का इस्टन पार्ड आम रिली सॉरी Arabian Sea की दरफ से जो हवाएं इंडिया के वेस्टन कोस की दरफ मूव करती है वहां पर उनका मौन्टेनियस रीजिन है हिल्स बहुत जादा है तो ब्लॉक हो जाती है जो थोड़ी बहुत आती है वो पाकिस्तन में यह जो हमारा उसका एरिया है यानिके सिंद का एरिया और थोड़ा सा पज्जाब का एरिया वहां मिलती है असल जो पाकिस्तन में हवाएं आ रही है मून्सोन की वाती है जो बे आफ बंगाल का एरिया है वहां से वह वहाएं अंदर मूव करती है ठीक है यह पहले आपकी बंगला देश म आम है विंड, और वहां Sounds क करतीज कि तो आहिस्ता आहिस्ता जो है इंडिया concern के नौर्धरन डीजन में में रिंटर होती है ऑл's अर्फका किरा करहा मुस्थ में है कि ऐसे में इश्यूसभे वहाँ पे गर्मी होती जाएगी, वहाँ ज़रा गर्मी जाधा होगी, वहाँ एर टेंपरिचर जो है, वज़ेंड अर्परेशन होगा, विन्ड हाइट अर्प्रेशन मूव करती तो फिर वो पाकिस्तान में साउथ वर्ड मूव करते लग जाती है कि मैं थोड़े पहले यह बात की थी कि अपने याद रुके आप मुनसून वींड जो है कि नॉर्थ से साथ की तरफ मुव करते हैं उसका रीजन यह है कि जिस तरह नौ सरत किर gefूर क्रती है वह बरस जाती है एंटर वह नॉर्थ से कं रहे MEतरा बरस लुसर से अंटर और यह कि नहुंद आपकिता की वारिश कौम होती है ठीक है अच्छा इसमें यह कि पाकिस्तान के वारिश रिसोर्स के लिए बूस उन सबसे इंपूर्टन टाइप ऑफ रेनफॉल है ठीक है रेनफॉल जो ग्रेजली डिक्रीज करती जाती है इस तरह आप नौर्स सावत करते हो म क्रूशल पॉइंट से याद उने जरूरी है बाकी ज्यादातर पेपर जो होता है जौफी का वह इंटरप्रेटेशन का होता है उस वक्त अगर आप से लॉजिकली सॉल्फ कर दो जौफी में ग्रेड इसली आता है इन्वार्मेंटल मेंजमेंट भी इसली आ जाता है दोनों मूनसुन का भी बताएं कोई चीज अगर आपके जहन से मिस हो गई है जी मैं ये मगा प्रोस्ट कर दूँगा यार कोई इश्यू नहीं है मुझे मूंसुन का बताएं कि क्लियर हो गया है मूनसुन का मुझे बताएं क्लियर हो गया है अगर वोन्स ही होगा है प्रहों पर विक्षणता है कि हो एक लिनफाल के ए Doll विल्याव आपको बता रहा है कि इसका फोक कि ये आम तोर पर हिमाल सर मुझें से कुछ ट्रिकी क्वेशन ट्रिकी नहीं आएगा ट्रिकी क्वेशन कभी नहीं आता वह को जादा डियाग्राम देगा बताता है कौन सी इन फॉल ओड़ी है देखलना कि रिवरेंट कहां से मूव कर रही है ठीक है अब आ गया यहार एर प् मेस चोंता है उस जहां जहां पर नहीं गर्मी जादा होगी वहां पर एर प्रेशर कम होगा तो लैंड मैस के और कि encountered का मोथा की में इसमें होता क्या है यह यह एक हिल आरि आजसे जो है जो है जो हॉं वerson करति तरिशिकरतimiento खीक है और वो उसके श informações पैसे इस उसकी याईनि के natural feature के जासे नाइनल उसकी style के जासे वो आहस्ता आहस्ता ऊपर move करती जाती है जिस side से winds आहरी होती है उसके कहते है windward side और जो दूसरी side जहां से माउंटेन को cross करने के बाद विल को cross करने के बाद winds जो है उत्रेंगी उसके कहते है leeward side जो windward side है जिसे जैसे winds उपर जाती है humid warm winds जो है जब rise करती जाती है तो वो ठंडी होती है उसे जो आपका है क्लाउडस फॉर्म होते जाते हैं जो clouds फॉर्म होने के जाते हैं आपको फाइदा यह होता है कि इस एरिया में होता है windward side पर बारिश होती रहती है जो थोड़ा बहुत पानी moisture रह जाता है जब वो बिल्कुल उपर पहुंचती है टॉप पे तो वहां पर cloud बनके वहीं पर बारिश हो जाती है तो इसलिए जो आपकी लीवर्ड side होती है जो opposite side होती है जहां से wind नीचे उतरती है बहां rain shadow होता है rain shadow का मतलब यह कि ऐसा area जहां पर बिल्कुल rainfall ना हो रही हो ठीक है जानी कि ऐसा area जहां पर आपकी rainfall बहुत कम हो रही हो यहां तक बात समझा गई है आपको यहां पर आपको यह बात main clear होनी चाहिए कि windward area में बारिश होती है लीवर्ड यह बारिश नहीं हो होती है वहां rain shadow होता है ठीक है अच्छा इसमें आ गया कि आपको मैंने उकमल बता दी है अच्छा यह जो इस साइट से wind आ रही होती है जो बात में राइस करती है उसे हम कहते हैं यह वह होती है moist wind और warm wind जो आपकी descend कर रही होती हो cool and dry wind होती है जी मैं आपको इस पर बता करण्ट जो एंफॉल है conventional current basically आपने chemistry केंदर physics केंदर concept पढ़ा होगा इसको बिल्कुल समझा चाहूं तो जो चीज इस तरह आप एक चीज लोवर एडिया में घरम हो रही होती है जिस तरह वह राइस करती है जो थंडी है उसकी जगा लेती जाती है ठीक है तो इसकी जो यह नीचे जिस 30 air ने जगा ली होती है फिर वह वाम हो जाती है वह राइस करती है दूसरी air उसकी जगा ले लेती है तो इवन एक circular flow बनता जाता है इसका ठीक है अब यह जो conventional current है मैं आपको तीज बेसी हो समझा दी है इसमें जो आपका वो है जो moist air राइस कर रही होती है इसमे वाम वेर जो warm air है यह आपकी राइस करती है वाम राइस करने को जासे जो उपर के यह जाती है तो वहा जाके थंडी हो जाती है नहीं तो नहीं बेसिकली आपके spring में और fall के से शिंद्ण नहोती है और यह वह rainfall होता है जो गरज बरेश बरस के थाद्ध जो वारश हो रही हो होता है यह ओगर होती है ठीक है इसमें कॉल चीजिए कि हैवी रेंफॉल होती है विंट की स्पीड बहुत देज होती है अपर और सेंट्र पंजाब यह टो आपका कॉस्ट काज़न एडिया का जो आपका कनवाइक्शनल करन्ट रिन्फॉल ने अब उसमें यह कि जिसती उसमें इससे होता कि कि जो सी रीज है वह ञाई जाती है जिन जो उसकी लैंड की गरम air है वो ओपर rise कर लगाती है तो इवन आपका जो उपर वाला इरिया होता है न अचा फिर जो उपर वाला जो आपकी गरम हमा होती है ये इसको चेनल नहीं कर पाती है वहीं trap हो जाती है तो इससे होता कि है, उपर से humidity होती है, water trap कर, water जो इसको heat को trap करता है, तो जो आपके higher altitude हैं, उन्चे areas हैं, वहाँ पे भी गर्मी होती है, बजाए कि यह हो कि गरम है, राइस करें, उपर ठंड हो, उसे बादल बनें, उपर भी गर्मी है, जब वो राइस करके उपर बना जाके होता है, इस लिए इस प्रोसेस को, इस प्रोसेस से होता ही है, कि आपका, यह जो पूरा प्रोसेस है, कि वहाँ है, राइस करें, उपर जाए कूर ओ, फिर rainfall हो, यह पूरा प्रोसेस हो नहीं पाता है, जिस वजाए से conventional current है, rainfall यह आपकी coast areas में होती ही, the reason is temperature invariant layer, ठीक है, cyclonic rainfall क्या है, cyclones जो होते हैं, basically, यह conventional current के ही principle पर चल रहे होते हैं, यह ocean के area में होता है, sea में नहीं होता, sea जो होता है, coast के पास होता है, ocean जो होता है, वो coast से दूर कह रही है, ठीक है, बहुत दूर कह रही है, होता क्या है, यहाँ बिसिकली जो एक particular area ऐसा मन जाता है, जहाँ warm air जो होती है, वो rise कर रही होती है, ocean surface से, जो साथ वाली ठंडी, यह एक वीच वाल area से warm air rise कर रही है, जो ठंडी साथ वाली हमाय है, उसके जगा ले रही है, यह process अतनी चल तेज़े से उता जाता है, फिर वो गरम जाती है, वो rise कर जाती है, उसका बाद दूसरी जगा ले जाती है, तो यह एक circle के अंदर बहुत जल्दी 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 जो है, इसके अंदर वो हो रहोता है, यह cycle चल रहोता है, यह उसका warm air की replacement का और cool air का उसके जगाए लेके फिर गरम होने का, तो उससे होता क्या है, वो ही बात है कि wind low air pressure से higher pressure मूव कर रही है, higher pressure से low क इसके अंदर बहुता है तो ये काफी वाइड होता है उसमें कुछ नहीं होता है कि जो बॉर्डर के अरियाद है वहा ये जाट के अंदर गूमना शुरू कर जाती है अब एक तो वह सरकल में गूम रही होती है एक अपनी जगा भी चेंज कर रही होती है ठीक है वही बात है कि हाई air pressure से low air pressure भीक कर रह है इसमें आपको एक बड़ा इंपोर्टेंट जो है आपको यह जो पर आज तो पहुंच जाती है तस किलोमेटर हाइज होती है यह सिर्फ को साइकलोन को गिनी सर्वाइव करने के लिए साइकलोन को इसमें यह साइकलोन को सर्वाइव करने के लिए साइकलोन को एंशिस्ट करने के लिए एक constant supply of water चाहिए यानि cyclone सिर्फ तब तक तक वो करता है एक्सिस्ट करता है जब तक वो sea के अंदर होता है जैसे ही वो coast से टकराता है cyclone खतम हो जाता है लेकर यह कि उसका मसला क्या है इतनी तेज विंड्स इतना तेज वाटर का pressure इतना तेज की जो स्पीड है उससे बहुत अपतर डैमेज होता है कि आपका coastal area उसके अंदर diameter रहता है कि 200 से 300 kilometer की तर्म्यान होता है western depression जो है basically यह इसका word आपको उता रहा है कि west से आ रही है और यह इसमें मसला क्या है कि बहुत बड़े areas के ओके आ रही होती है है वही मूनसुन वाला concept के higher pressure, low pressure to move कर रही है होता कि पहले इरान को cross करती है जी यह सेव का सेव पड़ा होगा इराग को cross करती है इरान और इराग को अफगणिस्तान को cross करती है फिर पाकिस्तान के western area में enter होती है ठीक है अब यह basically mediter agency से शुरू हुई वहाँ से eastward move कर रही है पाकिस्तान के western area में enter हो रही है तो इसलिए western area में ज्यादा होती है और western parts तो पाकिस्तान में ज्यादा यह rainfall होती है ठीक है अब आगे आपके यह सारी आपके rainfall कवर होगी जिसके बच्छे फरिशान होते हैं आपके rainfall ही समझा रही है सारी आपकी rainfall मुझे बताएं किसी rainfall में कोई issue हो तो अच्छा जी अब आगया river flood चुए basically find क्या कि river अपने natural banks को escape कर दे ठीक है यह नहीं अपने natural embattment को escape करके उसे वो कर दे और फ्लो करते reasons क्या होता है natural reason यह कि जबस्ट होती है वो soil को अपस में hold करती है trees की route जो होती है यह यह इंकम कर देती है जब trees कोकारते है यह इंजदा हो जाती है soil का अपस में hold रहता है run off होता रहता है तो पानी का flow देज़ होता रहता है ठीक है अस बाद यह कि आपका इसमें बहुत सारा जो है आपका trees का जो आपकी river का side का area है जो उसके दोनों side पे area होता है अगर tsunami और flood में क्या खरक है flood rivers में आता है tsunami आपका उसमें आता है ocean में आता है tsunami जो होता है flood आते हैं जब भी कभी आपके river में flow दाओ का tsunami आता है जब आपके उसमें usually अर्थ को एक आता है स्बंदर के आलाके में या वोगने रेक्रेशन होती है अच्छा उसके बाद यह आ गया इसमें क्या अधरात है मैं आपको कि इसमें river की embankment है उसकी height इतनी नहीं होती तापानी escape कर जाता है dam का failure अगर इदम से कोई dam टूट जाए आपानी है उसके इंदर तब flood आएका dam में अगर मेंचे spill हो जाए लीक जाए उससे पानी आ सकता है flood के risk को आप reuse किस तरह कर सकते है a forestation करें run off से flood इस तरह होता है कि जो आपका surface run off होगा एक तो आपका surface जो उसका उपर वाला area run off होगा surface का आपका height low होती है पानी easily escape कर सकता है दूसरा issue यह है कि surface run off होता है तो वह जो river के flow पहले चीज़ें आके उसको slow कर रही होती है वह नहीं करती है तो तीसर तीसरी जिसमें जाती है surface आपका flat हो जाता है पानी वैसे spread out हो जाता है उसके अंदर आपका water का flow reduce नहीं होता अगर आप a forestation करते हो या reforestation reforestation यह कि जो area already temperature and area already समझा चुक हो उसको आप देख लेना इस video को जब हम लोग post करेंगे तो वहां मैं already clear कर चुक हूँ अच्छा जो आपका temperature sorry a forestation और reforestation में बात ही आती है जो आपकी a forestation है वो होती है किसी नए area में जहां पहले आपके trees नहीं थे ठीक है और reforestation यह होती है कि जहां पहले trees थे वहीं पे आप दोबारा trees plant कर रहे हो ठीक हो गया river channel जो है वाइड हो जाते है river channel को वाइड हो जाते है यह बजाय के river में जाय रेजर वायर्स मना सकते है ठीक है इससे ही है कि जो channel होते है कम से कम water को residential area से दूर ले जाए ना कि लोगों का नुकसान ना हो आप जो आप जो आप आप area जहांप flood आता रहता है अच्छा उसमें किस तरह different groups जो है उससे effect होते है flood से farmers जो इनकी land जो हो जाती है तक समें water जो है water जो हाँ से drain नहीं होता crops destroy हो जाती है food supplies ख़जाय हो जाती है water temperature यह बढ़ेंगे water table वाद जो हाँ हो जाता है crops जलना जाती है salination water log यह भी हम उसमें पढ़ेंगे water drainage वाद चेक्टर के अंदर उसमें यह कि उससे आपका वो हो जाता है water log जाती है positive point यह कि अलूवियम बढ़ जाता है उसके अंदर लैंड की quality बढ़ जाती है mud houses जो हो टूट जाते हैं उसमें यह कि water born diseases पैदा हो जाते हैं यह पानी के साथ होते हैं टाइफट वारा जिस्तर डायरिया हो कि है precautions यह कि आप उसके लोगों को higher यह मूव करते हैं alternate arrangement करने कर यह हो तो क्या करना है transport authorities जो है उनका system destroy हो जाता है raid and roll railways का system destroy हो जाता है उसमें जी ठीक है चाहिए वो जाता है उसके पाद यह roots damage हो जाती है precaution उसके अंदर यह है कि eclips eclips से flood नहीं रोक सकते अगर आप वैसे a forestation कर रहे हो eclips का point आएगा a forestation के अंतर लेकिन eclips का ज्यादा फाइदा होता है water logging खत्म करने में eclips का स्वैदय का plant होता होता है वो दिन में आफ ज्यादा पानी चूस लेता है जमीन में से तो अगर आपने water logging का करनी है तो eclips आपॉइंट में ज्यादा जरूरी है ठीक है वैसे a forestation कोई भी दर्फ लगा दो आप कोई मसला रही ठीक है जब प्री कॉशन हो गया उसमें alternative plan for transfer and repair जल्दी की जा सके flood के benefits क्या होते हैं कि soil में न्यूटिन्स ते रिटर्ण हो जाते है एनुवियम स्पेड हो जाता है large area के उपर soil fertility ब्रूव जाती है wetlands of इंडर्स डेल्टा जो है healthy रहती है उनको जज़ा कर लाजी बहुश हो दिया चासमें कि wetlands जो इंडर्स डेल्टा की वहां पे आपको usually व जो हमाले areas जो है वो सेफ रहते हैं नीचे पानी से ट्रांसफर नहीं होता फिश प्रोडक्शन जो एरेवियंसी में वही प्रीज कर जाती है न्यूटिन्स जो है वह आपके रिटर्स पे रिटर्स लाता है उससे आपकी फिश प्रोड़क्शन के लिए जो प्लैंक्टन की जो होता है वो बढ़ जाती है ठीक है अचाई जिया रख़एं कि आप एगर आप पही बेस्प्रीत नुकसान की होता है तो आप नहीं है लिए देस्टिल वेस्ट का उस पे नुकसान ही होता है तो आप इस्पर पानी में छोड़ दो तो उससे और गी परड़ जाती है यह वे झाफिन को नीड स्नलाइट्स और पलैंक्तुन की गरौत काम हो जाती है ऐनलेड फिश पॉडश बडिक्षिण सुटम्हा धाती है आपकी नूट्राइस आफलाइस बहेतर हो जाती है वाटर टेबल की जो हाइट है वाटर यहीं होता है । अर्थ के Gi和as प्लांट्स मर सकते हैं ठीक है कितना रहे है यारी थोड़ा सा रहता है चलो यह तो गाते हैं मुकॉमा के जब रेंफॉल इतनी काम हो जाए कि आपके पस से कंप्री डिस्ट्रेश इमन प्रीटिंटी इसरे शॉट्टिज आजे में एककुछ इसका इसका ड्रॉट का रिजल्ट यह तक फाहिना जाता है फिर माइन का मतलब यह के फूट की एकसेसिव शॉट्टी इसम इसमें इनले यह तो आपकी शोगी तो आपका यह चाप जब फिश प्रॉडक्शन आपकी ग्ली तो अपका यह क्रिया को अज़ा है अचाइ छोड़ ज्याए क्या नाम है यहां कि जी आती है कि अच्छा है आपके ट्रॉट्स कि इंदर आपके मेरं यह रकनी है कि आपका, चाह मैंने बताता है, डॉर्स की कुछ टाइपस हैं, पर्बिन ट्रॉट यह होता है, कि क्रॉप कॉल्टिविशन कंप्ली पॉसिबल नहीं है, ठीक है, उसमें यह है कि कोई इरिगेशन पॉसिबल नहीं है, यह डेजर्ट डेजर्ट है, चाहिए पहाड है, पॉसिबल नहीं होता है, तो उसमें यह है कि आपका क्रॉप यिल्ड जो है, पर प्रडॉक्शन जो लैंड का है, वो खतम हो जाता है, डियूस हो जाता है, लेकि इसे कंप्ली डिस्ट्रॉई रही होता, अन्प्रडिक्टिबल डॉट यह है, कि अबनॉर्मली रोड चयु जो होता है, ड्रॉट्स की काॉसिस कंया है, धियूस के तुरॉट्स की काॉसिस में मौन्सून विंड्स्टे जो है, औरुश की काॉसिजा है,ifies कि निभ्सट्री तुरॉबर की तो की कौन्थ रही है, कि सब्क्रण का Cabot Crick तो फ़िशन कर जाती है, रेनफाल कम हो जाती है जब ट्रीज कमूंगे, ट्रांसपरेशन कमूं की है, ठीक है, मेनेजमेंट उप वाटर रिसORC को खराब है, हमारी कि गिलांस जो आनलाइड है तो पानी सीव कर जाता है, उनलाइन की मतलब से बियए उस की जो बाइस है और साइड रिंडियं नहीं है तो पानी दो मेरा विजसेषी दन होरा कर जाता है आपको प्रोड़क्षन से आपका सर्फिस होता बाटर कवर हो जाता है संलाइट प्राइट निहीं करती तो प्लैक्टन की ग्रोफ कम जाती है स्थित फूट फ़र फिश ठीक है यह उता है तब आपको खैब वाइटिलिटी न आ वहें आपकी निएक इंक्रीज करेंग का जाती है कि आपको कोई ब्लांट और तो नहीं कर सकता है उसके बाद ये ग्लोबल वामिंग का रही है इसके क्लाइमिट चाहिमिट चीज आ सकता है ड्रॉट के जो है जी एफेक्ट्स क्या होते हैं डिजर्टिफिकेशन होती है प्रोस्रेस्ट जो एक लेंड जो पहले डिजर्ट नही शार्व एक रिवर जो इलुबियम ला रहा होते हैं वह न्यूटिं ट्रेश होता है इसके जो फिश होती है इसको मिलता है यह निकि यूट्रिंस मिलते हैं उनकी ग्रोस के जो जो मिनरल जरूनी है वह मिलते है तो फिश पॉड़क्शन इंटेर्श के लिए ठीक है उस पर कुरिप की अचल savez स्ट संहल जा आपकी वार्टाइटीज में यद्म्यायर एंपाइव मंझां Gods सु पते मिल इस इसंसů आपके अइकवाटिट रॉटा मिल जपू opportunity बेञए च्यों समय एंदर में झाना filos endless सब्सक्राइब मंचाओर के लुंस सब्सक्राइब ग्रोट कम जाती है तो food का fish खतम हो जाता है, drinking water unsafe हो जाता है, water triple draw हो जाता है तो उसमें ही है के less water जो होता है वो प्राइस करियों होता है, naturally, आपका माल नूट्रीशन हेल्थ डिटिरेट कब जाती है, आपका स्टारवेशन आती है, डेथ हो जाती है, ठीक है, नेक्स्ट चीज यह कि आपकी इससे अनार्की आ सकती है, इनार्की इससे होता है, केस ओफ कम्प्लीट लॉलेस्नेस, ठीक है जी, उसमें यह है कि इससे प्रेशन इंक्रीशन होता है, के रुले अरिया से लोग मूप कर जाते है, तो इसमें सर्विस प्रवाइड करना मुश्किल है, कि अब जो लोग इतने डिस्परस्ट हैं, तो किस तरह आप आप सर्विस्स प्रवाइड करोगे, चैप्टर वन टू दोनों हो चुके है अब चैप्टर 3 का एंड करें है, क्लाइमिट का, चैप्टर 1 लिक्वेशन वाला है आपका, अच्छा, अच्छा, एकॉनमी जो एस पर क्रॉप फेलिर आजाता है, आप पर देथ आप लाइस्टों आजाता है, इस पैसे ट्रें डिसोर्स काम हो जाता है, आपकी जो इडॉ कि दिस्ट्री उस-एफ . अफ्टि घ मड़ति होती है हुई बात हैंटेंगे था इसमें पर्डिक्शन वादेनिन परूग जाती है, इंपॉर्ट करनी पड्टी है, आपको दूसरे प्रॉप्ट्ट की इंप।र्ट बाढ़ जाती है, बैनस प्प मेंजते है बानस अप की ए एकॉनमी जो आपकी डिश्ट्रॉई हो जाती है। डॉट मैनेज्मेंट में वाटर सोच्ट्रीम की दूट है। आप अगर वाटर सोच्ट्रीम को यूज करेंगे तो रिजर्वायड और टैंक्स बना सकते हैं। कि आप्ट टैंक्स मानी कटा कर सकती है। इससे वाटर ग्रोइंग बतल हो सकती है। आपकी एफ़रस्रेशन और रिफ़रस्रेशन कर सकते है। उसके अंदर आपका DESELECED पॉजएक्स हैं रिक नियर्क बड़ा मारे पाना नी चिर्ट के न कि अधिने पर लिल स्कृपरर मिल निया हैंट इसके बाद्स हैं यह हैं गिल्लिए नियुट करते हैं, तो एक प्लॉट का सेटी यह नहींان imperative. ख़र वाटर लित दरेते मैं चिजे को लिल और बेज के अधिया है। पानी जो चलता छोड़ दिया कि चीज़ जो यह नहीं करें उसके बाद यह कि सटिंग आप वाटर एलोकेशन की प्रायोटिस को सट करें के वाटर कहा यूज करना सब्सक्राइब कहा कम जूरूरी है मुझे बताए कि नेक्स चैप्टर करना है तो उसमें हम लोग जो गएब करना है तो कर सकते हैं अगर नहीं करना तभी मुझे बता दें कि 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 अखला लोगा खुद का फेपर भी है अभी अभी है अब पीचले दो दिन से अपने client से भी इतना यदा extension मांग चुका हूँ बार बार कि भाई extension दे दो time नहीं कि मैंने ये काम पर दो दो time नहीं है इस तरह मेरे आज class भी रह गई है यार चले खर class को मैं कर लूँगा खर एकोई issue नहीं नोट्स में डाल दूँगा भी घंटे तक ना, इंशालला, मैं इस पर सेटिंग वरा करके फारिक होता हूं, मैं नोट्स इंशालला भी डाल दूँगा, यार, फ्री सेक्शन में डाल दूँगा, ठीक है जी, जी जी, कल उर्दू का पेपर है, बचों ने सोना भी तो है ना प वृषत्त, तक प्री हो, विध्व दूदू हो, क्या, त boiling 5 तक प्री हो, क्या मतल़ मैं, 5 तक प्री हो, मतल़ माद कि थे ठीक है जी इस पर इंतरा कल करते हैं सम्वेस वाद जल्दी शूरू करेंगे इसलामत भी कवर करना होगा दोने चीदे कवर करेंगे इंशाला बाकी बैस्ट अफ लग या जो उबीद है कि आप लोगों को फाइदा हो इससे पहुंश कुछ पिए जी असलाम ने बिभीद मन यार मम लोग अब इस पाद रबब शूरू करते हैं मारा फोकस ही लगा है कि मुश ज़ूरू करते हैं इसके अंदर बाकी इसको मेरे जो कर तीम मेंबर इसको मेरे लौटी एजूकेशन वाले ग्रोप में और मुस्वा फिरोज वाले गृप में शे ह된 का रा बाकी जिशेल करते हैं कि नहीं हैं क्योंच राइक तो नहीं कीने बार है रात गए लोटी और इसको एलौ इतुकेशन में और मैंने यूट्यूब पर बड़ी कॉंप्रिएंसिफ विडियो अल्रडी लगाई नहीं पहले वो देख लेना फिर इंशालला सेशन करने का फायदा भी होगा ठीक है सारे बच्छे कर लें जो बच्छे क्रेश कोर्स के हैं वह वाटर वाज चैप्टर के नोट्स खोल ले आज हम लोग शुरू करेंगे इंशालला उससे बाटर वाज चैप्टर से बागी कलवाले उसका सेशन के वीडियो बड़ी भी है उसमें पहले तीन चैप्टर कवर किये हैं आगे जितने हो जाएंगे इंशाला करते जाएंगे यार जिस जिसका टाइम मिल रहा है ना इंशाला सेशन करेंगे जितने हो सकेंगे इंशाला हम सेशन करेंगे जितने नहीं हो पाएंगे शोर देंगे ठीक है अच्छी यानि के ट्रेयर वो करवाएंगे, बात चीज, डिस्क्रिशन वरा करवाएंगे बागी बच्चे भी जॉइन कर लें, फिर करते हैं, शुरू स्क्वेर कोई स्टूर्ट अभी रहते हैं वो कर लें, जो बच्चे अभी रही देखना चाहते हैं, इनके पास कर लेंका सुबावल टाइम पेपर है, वो ये कर सकते हैं के आप लोग अभी यानि बेशक रेस्ट कर लें, सो जाएं, जो भी करना है, तो सुबा जो आप पहला फेपर देखे आएंगे, इसलामयात का, उसके बाद आप पास टाइम होगा, दो गंटे आप इस सेशन की वीडियो अवेरेबल होगी, उसका वीडियो देख लें, अग कर दीयां, वारे जो नोटस हैं, मुस्टी शेयर कर दीयां, वहाँ देख सकते हैं, सरस्थ और फेक्ट्स और फिगर्स इन्वाइमन्ट के नोटस मिल सकते हैं, ये मुझे उपना वैश्ट क्लियर करें, प्लीज, अब आपने जो टुश्टन पूचार से क्लियर करें, कि बलके मैं खुद भी शेयर कर देता हूं ताकि मेरे पास उसका वो रहे अच्छा जी अभी रहते हैं कुछ स्टुट्ट्ट्स या सब लोग जॉइन कर लें फिर इसको करते हैं आगए शुरू पर अच्छा यह हो गया इसमें यह बलके शेयर भी हो गया एक सेकंड अगर मेरी टीम को कि मेंबर देख रहा है तो आप लोग शेयर कर दो वरना मुझे बता दें ताकि मैं इसको खुछ शेयर कर दूँ ग्रूप यार एलॉटी एजुकेशन के नाम से होगा आप सर्च के लोगे आपको मिल जाएगा बागे मैंने इसका पिछली वीडियो में लिंक पी डा लिए तो बागे मार्क स्कोरिंग पॉइंट्स हैं वो कवर हो जाएं तू वाट एक्स्टेंट का मतलब होता है कि यह आपने वही तरीका फॉलो करना है जो एक और्गुमेंट में होता है आपने पॉस्टिव भी लिखने है आपने नेगटिव भी लिखने है और एंड में आपने क्लोजिंग स्टेट्मिन देनी है ओपनिंग इंड़क्शन नीदेनी वो टाइम बेस्ट है ठीक है लेकिन आपने पॉस्टिव नेगटिव जरूर लिखने है उसके अंदर दोनों की ज़रुद होती है ठीक है जी यह सेशन शेयर हो गया जी एक जगा मेरी टीम वालों को मैंने रिक्वेस्ट की थी कि या आप इसको आगे शेयर करने हैं ताके मुझे ना करना पड़ा है एक मिन अडियो हो गया कोई और क्वेशन आपके जहें में पहले टॉपिक से पहले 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 दूसरा और तीसरा टॉपिक जो है वो मैंने करकल कर लिया था उसकी वीडियो वेलेबल है पेज की उपर आप बहुत देख सकते हैं कहेंगे तो मैं यूट्यूब पर लगा दूगा कोई इश्यू नहीं है अच्छा जी यह यहां भी शेयर हो गया जो की टाचेंज के पहले ठीक हो गया जी सरी यह बाकी मेरा खला भी एक से दो मिनट हम और वेट करेंगे फिर करते हैं क्लाइमिट के मैंने नोट्स भी शेयर कर दी हैं लौटी एजूकेशन के ग्रुप में और क्लाइमिट वाले चैप्टर के मैंने आपको वह भी दे दी है क्या होता है अपना क्ला अमने वीडियो में कवर भी कर लिया था उसको आप वीडियो इफार देख लें आपको मुकंबल कल वीडियो उसकी अवेलेबल है मेरे पेज के ऊपर आपको मुस्की चीज़े क्लेर हो जाएंगी ठीक है मैं एक मिन इसके अंदर एक चीज़ फाइनली और कर लूँ ताकि हमारा वह का मुकंबल हो आप लोग जॉइन करते जाएं यार सिरफ हम लोग दो बैनका एक से दो मिनट वेट करेंगे फिर करते हैं शुरू इंशाल्ला अच्छा जी यह हो गया एई कल्चर एई कल्चर के में बात ने आपको बतानी है वड़ी इंपोर्टेंट उसमें नीक तो चीज़े है में तो वाट एक्स्टेंट में देखो और नई भी और नई भी है क्यों है अगर आपने उसमें तो आप एक्सिंट आए तरह एकसी पर्टिक्लर मेथर्ट के ऊपर तो अब्यूसी बात है प्रॉब्लम से जुशन दोनों लिखेंगे ठीक है अच्छा इसमें यार एक बच्चा पर एक बच्चे ने जॉइन किया मैं नाम देना चाहूंगा लिए बेटे आप पिछले जो उसमें वीडियो में कहा रहे थे ना कि आप वो कर रहे है टार्गेट करें वह मैंने इस वीडियो के एंड में भी क्लियर किया है कि किसी को टार्गेट करना मकस्द नहीं होता दो दो चीदों पर एक तलाफ है मैंने वह भी क्लियर करती है ठीक है खैर आगे मैं इसको इसको सीरेस रखेंगे काफी कांटनेंट को ताकि जादा मज़ा भी उसमें है मज़ा भी जादा कांटनेंट सीरेस नहीं आता है एक दो स्टूड़्स रहते हैं अभी यार्म को कोई यह अच्छा जी इसको यार जो क्रेश कोर्स के स्टुडेंटस हैं वो उसके चैपेर के नोटस भी खोलने पहले वाटर वाला चैप्टर करने के बाद हम आड़ के चलेंगे कि बाद आफ था उनए क्वाल उट्ट स्टेटिस्टिक्स याद करनी होती है development की जैसे आने employment नहीं बिलकुल याद नहीं करनी होती है टाइम वेस्ट है आपका इसमें आपके स्लेबस के content से इंप्रेस होता है आउटसाइड दस लेबस content से इंप्रेस नहीं होता ना एक्जैमिनर को इसमें कोई इंट्रस्ट है कि आप आउटसाइड दस लेबस क्या लिख रहे हैं ठीक है आपने स्टेटिस्टिक्स ज्याद करने पर टाइम वेस्ट नहीं करना अपना कि अच्छा जी कोई और question में आता है साथ सब्सक्राइब पूछ लें ताकि हम लोग सेशन जिब शुडू करें तो सेशन हमारे मोरे पूरे हो चुके हूं फिर हमारे लिएक अगे session कंटीनू करना सामझ जाता है अच्छा जी यह हो गया लिंक टू नोट्स यार लिंक जो है नोट्स का मैंने आपको ग्रूप का लिंक दिया हुए उसके अंदर पेज की काफसरी पोस्ट में आपको मिल जाएगा उसी ग्रूप के उपर जो है मारे इंशालला बाकी session भी वहीं conduct होंगे अब यह बने पर आ अच्छा जी यह हो गया अपना मुकमल अभी यार इसका ट्रेड इंडस्ट्री ट्रेड इंडस्ट्री कर लेते हैं अगर आपके जेर में ट्रेड इंडस्ट्री का कोई main question जेर में आता है तो मुझे वह साथ-साथ बताएं थाकि मैं आपको question भी clear करता हूं बजाए कि हम लो अधिया अधिया उसके उपर और और मैपस का वारे तरीका मुकमल वहां पे कर दी है कोट कर दी उसको देखें मैप बहों पर लाला हुआ हुए आपने बॉरडर के साथ-साथ वाली वह याद करनी है आप लिए असान हो जाएंगी याद करनी उसमें आपको कम टाइम प्ट्रोंभ मेरे हमारे थेcentered कRA जाएंड करुइसाए शंट कंता है यार इस घृस्टtså करन छांट्र लिप करें कोई इस्धिर ट्रांसपोट कर दें को इस यह मैंने आपको है कमेरे वेरिवियुूस्ट है कि हम ले ज्यादा आसान यहths का जानना कि अगर हम लोग वो कर सकें ते अगर हम लोग उसमें वो कर सकें क्या होता है अब बेहले करकें मुझे हैं हैं अच्छा जी एक है साभ जणाब भू शुक्रिया है ये मैं आ यापको परस्कार्ली नहीं cerc आजाई का और मुझे अमीद है कि आप भी काफी अच्छा काम कर रहे होंगे और अच्छा जी यह आगया टू एना सेवंडी अच्छा कोई आपके जिन में क्वेश्चन हो रहे हैं तो मुझे बताएं यार भी पूछ लें बलकि जो एक टीचर नहां पर कमेंट किया था सर प्रवाइड करेंगे जो प्रॉपर टीचर जैंको उसके लिए ठीक है तो इन्शालब सब्सक्राइब लेकिन अभी हमारा वह फोकस नहीं है हमारा मुकमल अच्छा जी कोई क्वेश्चन और दिन में आता है मुझे बताएं सर जी ग्रूप नहीं मिल रहा लिंक दे दें यार मेरा कोई ग्रूप मेंबर यहां पर ग्रूप का लिंक डाले प्लीज सिक्स मार्क से क्वेश्चन बेटें दो तरह एक क्वेश्चन में होता है कि अगर आपका आयाता है तो वो कर सकते हैं यानि कि अगर आपको उस पे इंक्लूड करना पड़े तो आप वहां पे वो डाल सकते हैं एक्स मार्क से क्वेश्चन में एक्स्ट्रा लिकना है अगर आपको कोई वो है एक्स जगह नहीं मिल रही तो आपको मिल जाती है लकिन खरस टीक है we do expected मैंना गूरुप के अंदर न उसमें चैट में उपर डाला हुए कि से नो टू एक्सपेक्टेड तो हम एक्सपेक्टेड ग्रेड पर ही जाते हैं हम इंशारा जाते हैं उसके उपर पूरी तियारी करने पर मुझसे आप question पूछें ये ना पूछें कि अच्छाई कब्राइगा है यह मारा आगे एक्सपीरेशन ये क्या था नहीं है अच्छा जी कुई और क्वेश्चन्स हैं यही कल्चर का यही कल्चर्रिक मैंको दो से तीन चीज है बड़ी मेंने बतानी है अब ने की आप लिए डिए डिए रोस्टिंग मैंने आप जी असलावलेकूं यार वो बेरेखाल मुस्के अप्रेख को गया था आप लोग भी इसको जोईन कर लें वोजे बताएं जब जोईन कर चुके हूं करने जाएं उसको आप जोईन कम आरें के इसंतु है को अपाना कि Hang Are तो इसको आप जॉइनचा करने कोभी कि आपनें योग उसको क्या पर ठीक में आप दी इसके कर्राभ चुर्वें एख फरिएंदर के बीडियों करने हूं में उस पहले में इसवाणा है अवास के अभी हो जाएगे अवास के एक से कउंड़ मेट करो अभी इसियु के अदर अवास के इसवाण इसधे है, मिश्यालॉ में अपाद का वाद की अपलों कि यह इसरा, अब आप के शाम शाहिए इसया है अच्छा जी… यह हो गया, इसमें बडर नियार वीडियो में इश्यू आ रहा है.. अवाज का यह viral अब हो जाएगा, आवाज के को शायो करें। आप देखें दुबारा बंद ना हो जाए फ़नी की आईशू था इसको होता है चलता है लगर चल जाए सई आज अब आज़िया हो गई है अब देखें सब्जेक्स में आपको बुकलेट दी जाती है ना इसको पैरी बात को समझो जिन सब्जेक्ट में आपको आंसर देने के जगा पेपर पे दी गई है उसमें आपकी एक्स्टрा शीट मांक नहीं होगी जिस भी सब्जेक्ट में आपको अगली जगा का ज्रूट होती है वहां Cambridge आपको उसी पेपर के अंदर जहां पेपर में जगा दी होती है end में जगा दे रहता है तीन से चार पेज कि extra यहां लिखना इसको जिन में clear कर लें अगर आपको किसी उसमें जगे की ज़रुत होगी तो वो आपको वो देगा यानि के camera वाले आपको end में दे दें के जगा उसके अंदर कि यहां पे तीन चार पेज में लिखने जैसे मैंने बताया है कि geography ओ लेवल पाकिस्तान studies नहीं ओ लेवल geography का जो subject है उसके जगा दी होती है ठीक है और अगर आपको उसने extra booklet शुरू में दी है यानि आपकी paper पे answer नहीं है answer है ही booklet के उपर फिर आपको allowed है कि आप booklet यूज करें यहां मेरी बात आपको clear इंशालला होगी होगी यह चीज जहें में clear रखनी है extra booklet जो है वरना mark नहीं होगी आपकी बेशक उसमें कितना भी हो आता रहे उसने आपको जगा इसलिए दी हो थी इंशालला इसी को मुकमल करेंगे यह यहां पे share हो गया जी और यह हो गया यह हो गया मैं फिर एक चीज रिपीट कर दूँ कि आपने इसको वीडियो को उस वाले ग्रूप में शेयर नहीं करना कि वहां मैंना को बताया है कि स्ट्रिप पबंदी है कोई अच्छी वीडियो शेयर करने पे तो इसको आप बाकी मुस्त्वा फिरोज की ग्रूप में शेयर कर सकते हैं कोई शेयर नहीं है लेकिन उसके लावा किसी और ग्रूप में आपने शेयर नहीं करना यह लॉटी एजूकेशन वाले ग्रूप पर यह होगा यह डी फोरेस्टेशन के कॉसे और फेक्ट जो है ना कल मैंने बताया था वड़ा असान तरीका बात से बात निकालने का आप उस पर फोकस करना जदा असानी हो जाएगी ठीक है लिए यह मुकमल मारा शेयर और यह हो गया ही का जी इसको करें मुकमल हो झाले करें लिए अर्डू में तो उर्द्व का वेटा पहले बताया था उर्दू में शायद अपस आप पड़्ट में पर फटभणन में अगर किया यह शियो नहीं है हिस्ट्री में देखो हिस्ट्री में भी आपको मिलती है उसके अंदर मुझे आप यह बता हैं कि हिस्ट्री में आपको नोची पूर्फिकल विडियो करें कर देखें आपको मिल जाएक आज नेक्स चैप टॉप करने कुछ स्टूइंट रहते हैं को प्लीज टैक करते हैं कि टाइम का फिर इशू आ जाएगा इद्वारा उसको विडियो बंद कर देगा तदा ही क्या इशू आ रहा है इसमें बार बार अच्छा जी जो क्रेश को उसके स्टूइंट मैंनों कहा था कि आप वाटर वाला यहाईं मकंPल करें तापिक के ओपर आपर चा करें कम से कम जिस Animal को मैं जानता हूं उसमें तो पेपर नहीं होता कहीं और उता नमझे बता यार सब्छा सब्सक्राइब अच्छा उसमें यह है कि हम लोग टॉपे कभी स्टार्ट करेंगे या बाटर वाइचंटर से बाटर बाटर चाप्टर से स्टार्ट करेंगे इन्चार्थ ताकि मारा पहला सेक्शन पूरा हो जाए चैले जी बिसमिल्ला करते हैं कि इसमें आपने जो आपका रिवर सिस्टम है रिवर सिस्टम में कुछ इनों का पता हूं चाहिए आपको कुछ बेसिक डेफिनेशन का बेटेक टॉपिक में आपको उता है कि हम लोग कर रहे हैं वाटर वाज चेप्टर से शुरूर यह इसी चेप्टर के अंदर आएगा जो इसमें आपको पताओं चाहिए कि ट्रिवीटरी और डिस्ट्रिवीटरी क्या होती है ट्रिवीटरी वह होता है जो बाकी जो वह है पेटेम मुझे यहां पर नहीं पता कि कौक्याचीत को पेपर पर पे आरी है पेपर कली खुलेगा इसका मेरे पाद जवाब नहीं अरहे है अच्छा उसमें यह प्र Disease जो बड़ा को गचे हैं उसमें आ पॉर्ख विड़ा बॉरतू है जो के बाटानких मिसईंटर जांग पाकिस्टन का सबसे बड़ा भी इसकी बाद आपका वेन चीज़ आ गई के रिवर इंडस्टिवें इसकी टीब्यूटरी हो गई है कि जब रिवर अपने रिवर अपने लौ़र उसमें फिलो में अंटर होता है तो रिवर जो होता है वो अपनी स्पीड फलो जाती है वो डिपोजिशन श distribute होती है due to the slow flow of the river in this slower course ठीक है जी इंडस river system के अंदर आपने याद रखना है कि इंडस river system जो है काफी लंबा distance travel करते हैं इसमें हमारा यानि उसका river का slope ज्यादा है fast slope यानि तेयर slope है ज्यादा धिरान है स्कुर्स ही है कि आपका जो rivers की speed है वो fast होती है उसके बाद ये कि water की ज्यादा volume के रही होता है aluvium का जारा volume इसलिए का रही होता है क्योंकि वो जो है fast period से erode करता जाता है material को उसमें ये कि पूरा साल flow होता है ठीक है बारबुर का बुरा हाल है आरे जिसमें ये है कि यहाँ पे agriculture industry और hydro electricity के ये ये वाले जो रिवर रहे जिए जाधा ज़रूरी है यहाँ रीवर रार्व इंड़ट सेलिय है यह जवा इंडिवर उपर रिभार मा prosecution पाकिस्तान वे जिसमें इन्लेंड रेनिज जाद है उसके बाद यह कि सीजनल फ्लो होता है रेनफॉर्ट बेड़न करते हुए और यह हमारे पाकिस्तान की एही कल्चर के लिए इंडस्ट्री के लिए हाइड़ो एलेक्रिसिटी के लिए इतना इंपोर्टन नहीं है ठीक है उसके बाद आगया water resources problem water logging क्या होता है जब आपका underground water या यह जो water table है जो underground water आपका होता है कितना उचा है इसको कहते है water table उसका यह इतना उचा हो जाता है कि यह plants की roots तक पहुंचाता है और इसको कभी को यह surface के ऊपर appear होना शुरू हो जाता है इसमें यह है key कि वाटर लॉगशन की वड़ी रीजन ही है एक हमारे यहां पे अनलाइड किनाल्स है श कि पकी नहीं है उसको कवर नहीं किया गया तो वाटर सीप कर जाता है उसकी साइड पर इचे वहारे इंक्रीज़ कर देता है ठीक है उसके बाद आ गया कि आपका दूसरा यह एक फ्लड्स आते हैं रिवर इंडर सिस्टम के दर फ्लड्स बहुत जाद नहीं कोशिश इंशाला यह होगी कि जितने हो सके चैप्टर कवर करें अगर आप लोग चले भी जाते हो तो मैं सेशन कर्टीन रखूंगा जो तो के लगते हैं अगर आपकी वॉटर लॉगंग हो रही है तो उसको सोक लेंगे पानी आपका पाणी नीच्चे होजाता है उसके स्लूशंस के अंदर सेलीटी अपने बात इया रखना है कि सावर्ट कि कॉन्टिटी कितनी है इसमें बात बात ही है ऑंप्य वाटर लॉग जो आपके सर्फेस पर नजर आता रहता है ठीक है सौल जो नजर आता है अंडरगराउंड वॉटर होता है यह आम तर पर सॉल्टी होता है तो इसको इरिगेशन के लिए यूज़ करेंगे इससे भी सेलिटी बढ़ जाती है अचा उसके बाद आगे इस इन प्रॉब्लम से होत होता कि आपका क्रॉप की प्रॉडग्षिन वह कमोजाती है और आपका जो लैंड है वो कल्टी वेशन के लिए Нettle ऑग की जाती है increase कर जाएंगी, क्यों आपको local food demand meet नहीं कर पा हो गया, तो यह उसके issues हैं, अच्छाब आप water logging और salinity को कम किस तरह कर सकते हैं, आप kenals को line कर दें, उसके विए से किसकों कहते हैं, पकी kenals कर दें, तो उससे लिए कि उसमें water seep नहीं करेंगा, mostly water flow करता रहे का, उसमें जाएगा, eucalyptus का जो tree है, यानि जो आपके सफैदे का दरखत होता है, eucalyptus trees हैं, अगर आप उनको plant कर देते हो, तो इनका फाइदा यह होता है, कि यह बहुत सारे पानी को सोक लेते हैं, यह water table को नीचे कर देते हैं, ठीक है, और यह कहता जाता है, कि तकरीबान दिन में आप देखो, तो 100 लीटर तक भी जो है, पानी जो है, वो कर सकता है, जो आपका, क्या कहते हैं इसको, eucalyptus का tree है, वो सोक सकता है, उसके बाद आगया, कि आप tubal ज़्यादा इंस्टॉल करो, अच्छा, ऐसमें याद देखना है, कि टीबल ज़्यादा इंस्टॉल करने का reason यह नहीं है, कि उसमें आप वो करेंगे, ज्यादा यानिके पानी यूज़ करेंगे, टीबल आप इसका reason यह धिया थिया इसके अंदर, अच्छा जी यह हो गया उसके बाद यह है कि आपका जो आप जब ट्यूबल इंस्टॉल करते हैं उसमें यह है कि आप इर्रिगेशन के लिए इसको यूज नहीं करना बलके पानी को फलश किया जाता है उसमें से इनसेंस कि आप ज़्धा पानी निकालते है उसको बहाद देत है कि उसने आपको उसका दिया हुए है अच्छा मैं किया था ट्यूबल करते हैं इसको रिमूब करते हैं सॉल्ट को आप में याद अखना है कि एक तो वाटर लॉगिंग इनी ट्यूबल के जरू आप वाटर लॉगिंग कम कर सकते हैं कि आप यह नहीं वाटर निकाले और कि वो घरदें बहा दें रिवर के अंदर आपका वाटर डाउन हो जाएगा अगर आप सर्फिस के उपर सॉल्ट है तैस इसको पानी बहाएंगे तो यह निए ट्यूबल का फास्ट वाटर होता है तो सॉल्ट को अपने साथ लेकर चला जाता है यह दो फाइदे होते हैं इस जिसमें फाइदा ही है कि आपका यह निए से कनाल वाटर है उससे ही है कि पानी सही तरह यूज हो जाएगा और सॉल्टी लेवल जो आपका काफियत तक कम हो जाएगा ठीक है यह बच्चे ने जवाब दे दिया नीचे इसको देखने ठीक है इंड्रस वाटर ट्रीटी थी पाकिस्तार और इंड्या के बीच में ट्रीटी हुई थी और यह हुई थी केनाल वाटर डिस्ट्रीट के उपर सप्टेंबर 1960 में इसमें वर्ल्ड बैंक जो है में उसका वो था इस पूर्ड बैंक था इस ट्रीटी के अंडर आप में याद एखना है कि वेस्टर इंड्रस जो हैं इंड्रस जेलम और चनाव यह पाकिस्तान के पास आ गये थे और जो इसके बाद यह किया था कि साइनिंग को पॉसिबल बनाया था और उसमें में चीज़ आपको यह है यह वर्ल्ड बैंक ने साइनिक सिल्ड का जो एक वो हता है ड्रॉबेक अभी हम पढ़ेंगे इसके बाद सिल्ड का मैंने पूरा आपको डिटेल में पताना है इसके बाद ठीक है उसके बाद यह है कि उसमें फंड्स इसके अरेज किया सन और इंडिया में थे और इंडिया में जो एक्रसकते हैं उसको चेंज कर सकते हैं अब को रिवरसोसने कर जाते हैं और इवर्स हैं और में कि निक कनाल को दूसरे कनेक्ट करती है जो एक सत्लुज में या आपके जहिलम में इसमें के साइब चनाब और पानी नहीं आरा तो इसको कनेक्ट कर लेता है किसी बड़े उसके पानी आ ठीक है? उसके बद ये आगया आपका के re-condition点 किया गया था. ठीक है. अक बाद ये इक 17 प्रॉा धेर कना जो तीन सौ माइटर कनाल बकेट से किया जाता है मैंने आपको बताया किसी dev का मैं भी आपको बड़ा डिटेर्मिन बता हूँ का इसी च्प्रिवान्य का इस सिंड मुझे आप बाहिस का इससाओ ताकि के आपको पला है और यू आपको आप बाल बाल। पाल घुटेर्व में बदा लूगता है। तक अच्पी तक जो है आज आज पात कल से रही के वो हो जाएगा वर्कलोड काम हो जाएगा आपके जो फस्तफी वाले प्रेप्र मेरा खाला ख़तम हो जाएगे काफी आज झान रहे गया का मैं पिछले पूरे अफते में मेरा हालाग घंटा घंटा भी नहीं सोया डेली घंटे से दो घंटे तीन घंटे सो रहा हूँ खैर यह हो गया जी अच्छा उस पर आगया आपका इसमें यह है कि बहुत सारी लोग इसको डिक करते हैं इसमें एक horizontal canal नाई जाती है आपके उसके अंदर यह हिल साइड के अंदर और जो फिर जितनी लोगों ने डिक की होती है जब जब जाए और आपका जो है water lost रही मिनिमाईज जाता है ठीक है इननडेटेड कनाल और आपका उसका जो है मत फरक उताएए एक सक्ट मुझे पर चीज़ चेक कर लें है साथ साथ अच्छा इननडेटेड कनाल जो है एक long river होता है यापका जो एक major कनाल निकल रही होती है आपके एक बड़े river में से उसके हम कहते हैं जो आपकी है इननडेटेड कनाल यह जो कनाल होती है यह basically इनमें storage area नहीं होता इनमें सिर्फ पानी तब आता है जब flood आ रहा होता है river में पानी ज्यादा होता है ठीक है और आम तोर पर इसलिए बनाए जाती है ताकि जब river में flood डाय है तो पानी अबादियों में इंटर नौ वलकीन में चला जाए है उसमें यह कि इननडेटेड कनाल की नौरो वरियन है दूसरा यही जो terrace farming हो रही होती है यह हमने natural topography वाले concept में कल पढ़ा था कि जो terrace farming हो रही होती है उस वो इससे easy जाती है water उसमें यह easily seep कर सकता है उसको उसके लिए use किया जा सकता है यह मुझे एक में यह क्या आया होगए अच्छा जी एक सिकंड यह आ गया यह मुकमल हो गया अच्छा जी यहां तक बात clear हो गई उसके बात कर रहे थे एक सिकंड यहार मेरी team member से request है कि बहुत सारी students है साथ सा group join कर रहे हैं उनको आप लीज एक्सेस देते जाए ठीक है इनको हो जाए टैक के इरिगेशन हैं मड बैंक से टैक क्रिय बैंक टीक किया जाता है जब आपका इसका फ्लो जड़ा होता है पानी का उसके अंधर यह किनिस में इसमाल स्कीन जोए पानी इसमें लेके आते जाएं už कि समक्दिएरεται नहीं होता है तो इसमें water Traffic Guard be Col melts नी नैचरी रिवर रेनफॉल वाग कम है, रिवर का फ्लोव स्लोव है, अच्छा, एक सिकंड, अच्छा, मेरी एक रिक्वेस्ट और भी है, जो स्टूइल्ट्स जिनके दोस्वरा अभी सेशन में नहीं है, जो आम तर पर सेशन लेते हैं, उनको प्लीज जॉइन करनें, ताकि व तूरिजम में वो बढ़ती है, टूरिजम से अर्निंग बढ़ती है, आपकी हाइड्र एलेक्टिक पावर की जनरेशन होती है, आपने याद अखना है कि जो वेस्टर रिवर्स हैं, उनसे हाइड्र एलेक्र पावर की जनरेशन नहीं होती, हाइड्र एलेक्र पावर की जनर बाकी ये पावर रिसोर्स के दर इसको इसको इवर्डिल्टर पढ़ा जाए का उस पाद ये के लैंड और सॉयल की फरिटिल्टी बढ़ती है क्योंकि ये फास्ट प्रोइंग रिवर्स हैं ये बहुत सारा वो करते हैं ये रोडन मटीरल साथ लेके आते हैं जो आपके इसके जो आपकी से वह होती है, इलूविय में वह पहुंचता है जिसे आपके लैंड की फरिटल्टी बेतर होती है उस पाद आगए क्लीन वाटर करता है ड्रिंकिंग डॉमेस्टिक यूज़र इंडर्स्री यूज़ के लिए इरिगेशन वाटर के आप स्कूर्ण और ऑब कि धाना जरूरी के है जो आपके डियम में आग stell कर रिए तो वाम की तो इन पुरा या रिवर से आसकता है तो इन तो इनमें पान भी छोड़ देते होते हैं बलोचस्तान के रिवर्स के बारे में कुछ पढ़ लेते हैं यह कोईटा का जो है वो सेंट्रल इंपोर्टन्स है बलोचस्तान के डिनेश सिस्टम के अंदर क्यूंकि यहां पर तक्रीबन हर चीज जो है वो कनेक्ट हो रही होती है बढ़ाघा जो कलाची का वो ड्रेंड सिस्टम में वो इंड द्रैन कर जाते हैं यह आपके इनका फ्लो इस् लृडड है इसलिए हैं आफ लोजबिस रिवर्स लेकिट फ्लो कर-जाते इयह पर जती है किसी वेस्वर्स करतें वीड रुड़ा सी शेलोडिप्रेशिंट वोती है इसको हम कहते हैं हर्मूस कहते हैं और यह उसमें कर जाते हैं वाटर के में ईूसर्ज जो हैं आपके इंडस्टियल यूसर्ज आ था या निकलि उस होता है इंजेक्शन में और आपके आईवी इंफ्यूइंस के अंदर उसके बाद ये क्या हो अच्छा जी एक सेकंड या मैं साथ एक चीछ चेक कर रहा है को क्वेशन अगर आपके देन आथा तो पूछ लें तेर में मुझे एक में बैटरी लगाने दें इसकी बैटरी मारी तरीमा खतम हुए बढ़िये मैं एक सिकंड ने इसकी बैटरी लगा किया रहा हूं बैटरी बैली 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 अच्छ जी बैट्री अच्छ बैट्री होई यह क्या हो यह क्या हो यह क्या होगा अच्छ जी आप लोगों को मिलेता है विडियो और सही आ रही है कि विडियो और इशू को नहीं है अच्छ जी आप लोगों को इशू है तो मुझे बताएं यह विडियो खराब हो गई इसकी यह इस जासे एक नट विडियो में खराबी है अब बैसर है ठीक है अच्छ जी हम लोगों की बात क्या कर रहे थे एक सिकंड यहां पर कोई और इशू है अब मैं देख तो मुझे आपके सब्सक्राइब सब्सक्राइब हो गया कैमरा टर्ण क्यों हो गया है कैमरा टर्ण अब सही है चलना जी बेतरीन हो गया कोई अगर आपके जिन्में क्वेश्चन इस पॉइंट पर आता है तो पूशने दाकि हम दुआरा फ्लो से शिरू करें तो बीच मुझे वह ना करना पड़े ट्रफ ना होना पड़े मुझे इसका बता दे क्वेश्चनल कोई भी जिन्में आता है आपके अधिया वो इसका एंड में आएगा डैमिल बाशन में जो है इसके बिल्कुल एंड में आएगा इंशालाव भी डिस्कूस करते हैं ठीक है जी यहां तर सही हो गया अच्छा जी बात क्या सकति का में आपके अधियार बनाने के इसके मेंहीं है इसके पुलिएगधन फर्फिश्चनल के बार को बीडियो की और बार वर ग्रूप में अगर मैप्स नहीं है मज़े देखके बता दें मैं उसमें को शेर कर देता हूं को इशुँ नहीं है अच्छा आपकी प्रिक्राइब इंडस्ट्री के दिए उसमें यूज होता है आपके लिकृट उसके सिलूशन के इंदर एसेट्स के इंदर टेक्स्टार होता है वाश्टिं के लिए डायंके लिए ब्लून के लिए वाटर अากहा रिघ। दीघिध में उसमें मोग करती है हूँ पार्टेशन वे यूज़ उता है क्योंकि अगर पारी का इनफ वाड्यूम नहीं होगा तो वह किस तरह उसको टर्म टार्वाइं को मुखाए नोट्स के जो है नोट्स उसमें वहां किये हैं ग्रूप में शेयर किये हैं ग्रूप को जोइन कर लें वहां नोट्स देंगे आप को अच्छा इए कि अगरें पर ना ओ तो सिर्फिशन का में तर्फिश्टी रहा जाता है मारे पास में इंड़सिवर सिस्टम का जो इस दुनिया में वन फ तर बेस्ट सिस्टम से ठीक है लाइफ स्टॉक के अंदर आखा या थे यार कैमरे को मसला हो गया कैमरे को क्या मसला है आप लों के पास कैमरे का इश्यू कोई आ रहा है या नहीं आ रहा है यह नहों की इश्यू हो ना मुझे बैसे लग रहा हूँ मैपस और रहा चेप्टर 1-2-3 की वीडियो जो है वह हमारे मेरे पेज पर लिटी मैं लिग्ट कर लिया था ठीक है अचार लाइफ स्टाउक को जो प़ानी पीना हुए यह लाइफ स्टाउक इस वाहिक लिए उसके बाद यह कि आपका जो में दिंकिंग के अंधर कुकिंग के अंदर वाशिंग के अंदर सेनिडेशन में यूज होता है अब आगे कनाल इडिगेशन जो है वो क्यों प्रैक्टिस की जाती है पहली बात हो जो जो दूसरी चीज़ नुकसानात होंगे कोई न कोई और जो चीज़ आप कर रहे उसके फायदे होंगे ठीक है फायदे वाली देगिंगे तनी असानी है रगव लेंग सब्सक्राइब उसमें यह कि आपका वाटर कॉंटिटी बहुत ज्यादा है इसके अंदर ठीक है मून सुन वहाइज से वाटर बहुत ज़ादा है इसमें रिजर्वायर में रेजर्वायर इस्टोरिज पॉसिबल है पिर आपका वा स्टामियत कर लिया बहुत जाइघ था कोई क्वयस्ट्न अगर देनि में रह गया तो सके अंदर के सफ्ट्रिश पॉपर जो है जो है उसके स्वेजर्वायर इसके त्रू आप रॉपरिली कर सकते हूँ और नीए उसमें यह एकिर आप स्वे पॉसिबल नहीं है वारिज़ वाइट होते हैं आपके जब आपसे में वो करते हो किनाल इरिगेशन बनाते हो वरना हर जगा वाटर जाएगा किनाल सिस्टम जो है यह काफी जदा एरिया को इरिगेट कर सकते हैं क्लाइमिट के नोट्स में और ज़री डाल चुक हो वैसा आप मेरे अधर घृट बालपूर का एरिया जो है यहां पर एक नाल इरिगेशन रुसकती हैं हमें वारिश तो होती नहीं मिल्कों भी ठीक है तो उससे ही है कि आपका वो हो सकता है पर इस पास यह एकिसमेंट अवैलेबल होता है आपका सिमेंट की पाकिस्तान में सिमेंट की इंडस्ट्री नोट्स का लिंक देदें, वहां से उठाके ग्रूप में से, उनको एजी हो जाए का ढूनना, बच्चे के लिए उनको इशू आ रहा है, उसमें देखके नोट्स देदें, यार यार बार बार विडियो क्या इशू आ रहा है, सरी करक्रित हग गया हूं ऐसे, अच्छा जी, च होती है, आपकी, अब देन अपताई है, दूसरे पॉइंट आगे है, उसकी इनफेक्टिवनेस के, ठीक है, उसमें ये है कि आपकी रेनफॉल की डिस्ट्रिबूइशन जो है, ठीक है, बहुत जदा, यार नोट पाकिस्तान में बहुत जदा है, रेनफॉल, सौथ में बहु होई आएंगे, तो फिर देखेंगे, अभी तो आपनेंट वाली बात ही नहीं है, उसमें ये के ड्राय स्पेल्स जो हैं, बहुत लॉंग होते हैं, उसमें आपने याद अखना है कि ड्रॉट के और फेमाइन के चांसे बहुत जदा होते हैं, रेनफॉल जो है, इसका हमें य किस टाइम पे होगी, किस टाइम पे नहीं होगी, अचा अगर मूनसौन होती है, मूनसौन होती है हमारे यहां पे, लेकिन हेवी शावर्स में होती है, तेज उसमें होती है, बोच्छाड वाली बारिश होती है, तो उसमें ये कि कॉंस्टन फ्लो नहीं होता, ठीक है, बोच पर यह पर पहले बताया था कि एरोइन जदा होती है ठीक है उसके बाद आपका आगा कि रेनफॉल की टाइमिंग जो है वह काफी वेरियेबल है कमें पता नहीं होता कि साल में किस टाइम जो होगी इस साल आप देख लो इस साल रेनफॉल बिल्कुल एंड टाइम पर होई और यहाँ यहीं फ़ेशन के एक बाद बाद रेनफॉल को रहेजिज्टर यहाँ पर आपके बाद रेन्फॉल की जो हमारे पर दिक्नाल के फाइदा हो रह नहीं है और कर देद्ऊनल के इसीज़ जरूड़ है अब आगे एक्टेशनल के विश्वाइशन प्रेंगे जोरी है इसमें आपने यह रखने है कि ट्रडिशनल इए इसका सुरी अफेक्टिम इसके तिया नहीं है तो इसमें एक चीछ वह है कि इसलिए एफेक्टिव नहीं है क्योंकि वह कि आपने इसलिए को इरिघ्ट करते हैं मुझसे कॉंटिटी अवुटर जो हैं मैनुल डेक्वार मैनुली होता है उससे थाइं आपकी बढ़ जाती है थी के बिल्ड करना डिफिकट होते से कारियरज का सिस्टें में इसको बहुत साल लोगं को मिल केबिड करना पड़ता है, अकेले नहीं कर सकते हैं, cheap है, seasonal है, जो हमारा की traditional methods है, tank irrigation वाला method है, seasonal है अब पूरा साल नहीं नहीं ऐसकते हैं, effective में आप rely नहीं कर सकतेघ्ट है, modern method आपके काम आते हैं आपके इसे फॉरे मियाच्प Giving और ही जाते हैं मात Пडे दिए हाई बहुत बढ़ हुदा है। fro I can have Бढई व्हुर्ण के इसका यह वो जाती है। अब तो खिर क्राश में वैसे तलाब है लगे हुए कहीं भी इरिगेशन कर लो लेकिन वैसे बता रहा हूं कि उसमें होता है पाकिस्तान के जो मेजर बिराजेस हैं आपको एक दो के तीन के नाम याद होने जरूरी है चश्मा बिराज है, रसूल बिराज है, मराला बिराज है और आपका कदीलाबाद बिराज है अच्छा यहाँ ना मैं एक चीज़ क्लियर करना चाहूंगा बड़ा एक इंट्रेस्टिंग कमेंट था उसके बार में एक छोटी सी बात कर दूँ जो तुदेंट्स कहते हैं, जो तुदेंट्स चाहते हैं और आप भी अविलेबल होते हैं तो इसका फरक बनता है तहिक एक चीज़ क्लियर करने हैं यह मेरा सोर्स आफरन निंग नहीं है मैं आपको यह चीज क्लियर कर दूँ कि बहुत सारी स्टूट्स को ना हमारे एजुकेटर चेंज के बाव मामले में इस वाल में क्वेश्चन आ जाता है कि सर यह आपका इसको अगर आप मुफ क्यों चला रहे हैं आपने कल को ऐसा क्या बेनफिट फाने है इसमें से तो बैट की होता है यहां जिनसे इतना वा करने हैं एकशळी मीट करने होते हैं उनका तरजे हमरे हमारा डिफ्रेंट होगा अमारे लिए स्रूरण नहीं है खेर लिंक किनाल Initially कम पर experiments है कि नसकी जो एक तूंसा पंचिनद यह थी चाहिया याद करने बहुत है ठीक है जी लाज डेम्स और स्मॉल डेम्स का जो डिफरेंस है उसको याद करने जो इनी सिमिलरिटी से डिफरेंस हैं एक चीज़ में और कोट करना चाहूंगा जो मैं काफी हत तक इस चीज़ को समझता हूं कि मेरे लिए काफी अल्ला का शुकर है कर सकते हैं कि हमें हमारे बाकी कारोबारों में बड़ा यनी फाइदा दे दिये हैं हमारे बाकी कारोबारों में हमें बहुत ज्यादा अच्छे वह रिटरंज आने शुरू है तो हमें कोई ज़रूरत नहीं है इसको इस तना दा पेड़ करने की अभी अल्ला करें अल्ला इस इसको इसे ही चलाते रहेंगे हैं ठीक है बाकी वारा आगे जी जो आपकी स्मॉल ऑफ नाज डैम के अंदर उसमें यह है कि आपका वो स्मॉल डैम के अंधर जो होता है वो सिर्फ एरिगेशन के लिए वो स्टोर कर रहा हुता है और जो आपका सॉरी जो स्मॉलरिटी ने पहल कुए आनए आन में तो अजय शहीं करते हैं है यह यह घरए डामडर जो खुड़िसे होते हैं मंधिस के वे से भॉल प्रॉब्लम में जो उनियुके प्रॉब्लम करना बड़ािज़ कोई न इतना इसही नहीं होता, इनीशल इंवे्स्मिन्ट जो है, स्मॉल डम की काम होती है, लाज डम की बहुत जड़ा जो है पस्टान की सूट कर तेम्हां यह है यही मैं देख देख रहूंगा है लIGHT का लाएट वह जलाईंड है मुझे से खेर उसमें यह कि आपका स्मॉल डैम जो है वो जो वह एपना स्मॉल यह नहीं पीछे नहीं भाई उपर लगी वह है यह यह वो राइट है क्यों अपना जो स्टूडियो लाइट होती है जो इसलिए इसलिए सूट करता है कि नीशिन इंवेस्मेंट कम है हमारे इसके क्वाइब कर देतें लोग कर सकते हैं हैं कि अधियर इदर भाइब में पीदा इसलिए को अधिन था रहल कर सकते हैं कि अभी पारज आधा है तो वह फलट कर जाते है ठीकई निमें पाने एक्स्टा ओजाता है लाज़ डैम में यूश नहीं है लाज़ डैम में पएस्ट जगास क्पैस्ट प्लेज बहुत कंड़ते हैं Small dams के अंदर आपको बनाते हुए लोगों को कम डिस्प्लेस करना पड़ता है, कम उनको वैक्यूट करना पड़ता है, Large dams जो है उसमें सिरूरी होता है, कि आपको बहुत लंबे एरिया पे लोगों को वैक्यूट करना पड़ता है, जैसे जब mangalar dam बना है तो आपको 40 जा लोगों को वैक्यूट करना पड़ता है, बहुत सारे mangalar dam वाले लोग बाद में UK में सेटल हो गए थे, ठीक है, उसके बाद यह कि small dams जो हैं, इंका impact जो है, rivers की उपर, water fishet की उपर, आपकी उसके उपर aquatic life पे बहुत काम होता है, large dam का पूरा-पूरा ecosystem तदील हो जाता है, उसमें यह कि कई बार irreversible और जो ऐसे damages है, जिनको आप बाद में mediate नहीं कर सकते, यह damages हो जाते हैं, ठीक है, siltation का problem है, siltation का माइना को था है, कि इस the eroded material, अब इसको जी अवेलेबल होगी, बैटे, पूरी अवेलेबल होगी, और आपने rest करना है, तो आप कर सकते हैं, सोना चाहें, तो सो सकते हैं, मुझी बच्चों का सुबा पेपर है, वो मैं उनको रिक्मेंड यह करूँ का, कर आप सोना चाहते हैं, अभी सो जाएं, कोई इशू नहीं है, आप सुभा इसको वीडियो को देख लेंए, वीडियो इंशालला वेलेबल होगी, अब अल्ला ना करें, यह हैं ना हो कि वीडियो किस वज़ा से उड़ जाये, इनकेस उड़ जाती है, फरेशान ही नहीं हम दोबार सेशन कर लेंगे, मुझे कोई इशू नहीं है तो यह होगी अपना इसमें इसमें स्लिटेशन बनादाय कि यह एरोटिट माटीरियल है, जो के मांटेम्सthey जो इरोड होता है रिवर के फ्लो से जो आगे वो कहरे होता है यह जिरी वो आपको कोज्स आजाते आपके हिसके अधर कéger हरा देटेशन के कौश смे इन हैं कि इसमें कर दूदी कि तूंजQué करी जिये इसमें हिमाला एं으र yaож x इस एरिये में डिफॉर्स्टेशन इतनी हो चुकी है कि आपका सॉइल को आपस में होल तुगधर करने के लिए वो अवेलिबल नहीं है तो सर्फिस रन ओफ ज्यादा है डिफॉर्स्टेशन जो है इससे आपका यापकी वुड जो आपकी तिम्बर इंडस्ट्री में आपकी इंडस्ट्री में तो उसकी व्यासे हो जाती है बाकी आपका के रिवर्स जो है वो डीप और नेरो वैली से फ्लो करते हैं तो इरोड़िट माटीरियल जो है वो आम तोर पर डैम के रिजर्वार में पहुंच जाता है ठीक है अब अब अफेक्ट्स क्या होतने है इससे एक उसके फ्लोयडूग हो जाती है और तो नेरो भाता होता है तो दैम के वालएक के आप चुड़क्शी अपर ब्रेश बट्रेट्रूग होता है ठीक है सर जजाकला उसके बाद आगे हैं कि अग्या के चैन्टूल्स के हैं किया ए फॉरेस्टेशन करें हमालाय के अंदर डी फॉरेस्टेशन कम्पेंज करें जो इंबेंक्मेंट है यह तो सब्सक्राइब आप करें के सिल्टेशन जो इरोड ना कर पाए ठीक है बाकी तो बहुत सारा जो है आपका डैम की फांडिशन बेटा विजी किस तरह होती है कि जब आपका फ्लड वाटर तेल से आता है स्पीड से आता है तो अगर उसके फ्लो के अंदर रस्ते में सिल्ट अटका हुआ है तो अब इस वाद है फ्लो नी कर पाएगा तो प्रेशर कहां अब को के डैम जो होता है उसमें सोली एलूवियम जो मैंने सबसके मता है कि आपका अई-कल्चर फील्ड से कम पहुंच पाता है सिल्ट कर रुकसान यहिए कि वाटर फ्लो जो है रइगुलेट नियू होता सहीती कि से उसमें यह कैक्षिज़ गडा है आपका उल्च कॉर इ बजाए के लॉट को उसमें फोजे जमा हो जाए बात में आपका फ्लोव तो आप जो किया कि मैं तो आप कनाल का फ्लोव को खुल ताकि झांग करें और कि अधर का बाटर स्टे करें सिल्ट का यह कि उसको कम चांस मिलें डिपोजिट होने का ठीक है बाकी आपका प्लाइमिट चेंज के फाकिस्तान पर एफेक्ट करें कि वाटर शॉटेज जो है उससे हर चीज़ पर जो है नेगटिव एफेक्ट होगा इंपोर्ट्स आपकी इंक भॉण करती हैं पाकिस्तान की मेरेइब शुकर शुकर खने बाकिस्टान का यह कर सकते हैं मकाफसते लों की जा सकती है आपके इरिड्य जो आपके एरिड एरियास है उसमें के डैप्र्ली इरियो सकते हैं ठीक है Internal External Migration जो है वो बढ़ सकती है आपकी रूलर एजाद में पुवर्टी विया से Climate Change से डॉप किस तरह करना है Water Conservation आप उसको domestically भी conserve करो Even industry में conserve किया जाए अचा उसके बाद ये है कि आप provinces के भी जो है fair share ने उसका उसमें ये है कि जो आपका plant conservation है सेविंग इनको सेव किया जाए उसके बाद इनको सेव किया जाए उसके बाद ये मैंगरूव की सेविंग जो हम लोग इसका फॉर्स के चैप्टर में कवर भी करते हैं इसके बाद ये cottage craft एं small scale industry जो है उनकी dependence होती है आपकी इनको increase करोगे उसके बाद ये आगया आपका drought resistant plant species जो है ये genetically modified species होती है वो plants होते है जिनको कम पानी में जिनता रह सकते है और salty पानी में जिनता रह सकते है water resources को increase कि जा सकते है desalination of water लेकर ये बड़ा expensive of a time इसके जो है नए तरीके ढूनने पड़ेंगे उसके बाद ये है कि आप agrarian economy को shift कर दो यह जो agrarian economy है यह जो आपकी इंडस्ट्री इंडस्ट्री सेक्टर पर service सेक्टर पर tourism के उपर उससे ही है कि आपको बड़ा improve कर जाएगा वो आपको उतनी dependence नहीं डएगी water के उपर बाकी यह कि आपका environmental protection plan को आप rigorously और strictly इंप्लीमेंट करें ताकि आपकी इंडस्ट्री इंडस्ट्री ठीक है इसके बाद बच्चे बताएं अगला चप्टर कौन सा करना है नेक्स चप्टर बताएं यह क्या आगे है अच्छा जी नेक्स चेप्टर बताएं या बेटे climate हम ने कल कवर किया था कलवारे session में आज हम जो करने यह वो है अपना water resources कवर किया अभी अब मारे पहले चार चेप्टर जो है वो तो पूरा section जो मुकमल हो गया fishing वाला कर लेते fish पॉल चेप्टर बलके fishing वाला के नोट्स चाहिए आप लोंगों मुझे बता दें मैं उसके नोट्स शेयर कर सकता हूँ मैं इसी होगा fishing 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 जो बच्चे crash course ले रहे हैं न वो class 6 के नोट्स खोलने class 6 जो है वो fishing college class है ठीक है टोपोग्राफी है हमने कल कवर किया है कल वाली वीडियो वेलेबल है उसमें देख लिए टोपोग्राफी हमने कल कवर किया हुआ है ठीक है fishing वाल के है भी छोड़ा चेप्टर काफी यह भी हो जाए कवर को मसला नहीं अच्छा जी इसका fishing माले में यार देखा की दो टाइक की fishing आजाती है पहली आपकी आगी marine fishing ठीक है एक तो यह कैमरा में जान ले जाए अच्छा जी यह क्या है अच्छा जी फिशिंग के पहला जाता है का marine fishing fishing जो यह वो फिशिंग होती है जो आपकी कोई भी आप 8-9 chapters कर लें बागी छोड़ दें कोई issue नहीं है paper हो जाता है यह कोई बड़ा issue नहीं होता अच्छा उसके बाद ही है कि फिशिंग के अंदर आपका जो है यह जो आपकी sea और oceans के अंदर fishing होती है इसको हम कहते हैं जो आपका marine fishing ठीक है यह mainly Sindh and Macaran Coast में हो रही होती है जो Sindh Coast का राके है 30% of the total area है और जो Macaran Coast का राके है वो 70% of total area है पाकसानी coastal line का लेकिन Sindh Coast की importance ज्यादा है इसमें Macaran Coast की काम है कि पर develop ज्यादा है ठीक है main area में जो है Sindh Coast के कलाची है मकराम Coast के 3 main ports भादर पोर्ट है जिवानी पोर्ट है जिवानी अर मारा और पस्नी पोर्ट है भागिजवानी और सुम्नियानी जो पोर्ट है यह भादर भादा है भी इसमीन ब्रॉप हो रहा है कुए मेजर पोर्ट में बन सकता है ठीक है जो आपको marine fishing मिलती है वो sharks है, croakers है, drums है, catfish है, razor skates है marine fish की types में inland fish ना लिखाना है एक common गलती बच्चेगार आती है, ठीक है inland fish के अंदर आपकी जो पिए वो fishing है जो rivers और lakes में हो रही होती है, streams में हो रही होती है inland streams में हो रही होती है basically fresh water में हो रही होती है fresh water यानि के solid water नहीं है naturally यह आपकी सिंध के lakes में भी होती है जो rivers of dance में होती है, rivendous activities में होती है और इसकी जो उसमें यह fish farming के है basically man-made ponds होते है वो use किया रहे होते है और इसमें आम तर पे rectangular ponds होते है square नहीं होते है यह आम तर पे इनको cement किया जाता है इनकी wall को और concrete किया जाता है walls को और base को ताके water loss नहीं, water absorb नहीं हो ठीक है और base को solidify mud से solidify किया जाता है trees को plant किया जाता है इनके side पे उसका reason यह होता है कि वो evaporation कम कर देते हैं उसमें से उसको ठंडा कर गया नहीं एरिया को ठंडा रखके को shade देते है ताके water body cool रहे, ठंडी रहे और उसमें यह के fertilization और reproduction of fish increase करते है कि कुछ-कुछ fish होती है उनको tree roots के area के दर जो है वहां पे अंडे देनी है यह spawning की आदा होती है ठीक है fish farms की distribution के बने में क्वेशन का जाता है कि क्या distribution रहा है को distributional question जब भी आए ना पेपर में तो आपने उसकी तो बताना है कहां ज्यादा पाया जा रहा है कहां बिलकुल नहीं है कहां वह आपको closely वह डिवेलप बिला जा रहा है कहां पे आपको नजल आ रहा है कि वह बहुत जदा sparsely available है यह चीज़ें आपने mention करनी है उसके इंदर ठीक है उसके बाद ही आ गया कि जो यह basically जो आपको मिलेगे mostly आपको वो मिलेंगे fish farms मिलेंगे वो river इंडसोर्स की tributes के पास मिलेंगे reason यह है कि वह भी सिवाद है water supply ample है आपको त्रियूबल वड़ा से water supply जानी करनी पड़ती artificial supply है बहुत काम होती है तो cost बच जाती है पैसा बच जाता है उसके बाद ही है कि river जो आपके वो है river जो है वो नूट्रिस लाते है इसके इदर river के साथ जो नूट्रिस अलूवी हमारा होतर silt आ रहा होतर आपके फिश की growth बेतर होती है जो दूसरी बाद ही है आपको यह नहीं मुस्क्री में बिदा है river के close close मिलेंगे करीम मिलेंगे उस बाद ही है जिस area में good irrigation होगी water supply होगी महाँ पे आपके लिए आपको ज्यादा मिलेंगे fish palms में land flat होगी plain होगी regular supply of water there is land barren land hard rugged difficult आपको पॉंड is not difficult nutrients नहीं है trees काम है लिए और आपको पॉंड को रिकलिज करने के लिए यह जिस के आपके उसको tanks भो पॉंड को रिपलेश करने के लिए आपके पस भॉबलेबल नहीं बाकी आगे के एक आपको फिशवर्मिंट को डिफ इनके बेनिफिट्स के हैं, आपको फिशर्मेच जए जए जएधा उसमें से अर्ड कर सकता है, इंप्लोइमेंट आपको इंक्रीस हो जाती है, गॉर्मेंट के और बर्डण कम हो जाता है एक इंप्लोइमेंट करने का, इसे प्रड़स की यह food की आप अगर export करो तो foreign exchange अठो होता है अगर आप इसको sell कर सकते हैं ठीक है फिश farming के effect क्या होते है ecological effect की है कि आपकी एरिया की ecology है वो काफियत तक effect हो जाती है reason क्या है sub soil water जो होता है पंप करते हैं तो water table आपका कम हो जाता है में वाटर लॉगिंग हो रही है तो उसका बड़ा अच्छा हल भी है ठीक है अगर रेकर मसला किया कि एक्स्ट्रा वाटर रिवेड़िट कर जाता है विनम बता है कि जब भी वाटर प्रट रहें का तुस पीछ सॉल्ट रहे जाएका सल्ट बढ़ सकती है अच्छा उसके यहां पर जर्रेश करना बड़ा मुश्किल हो जाता है मैंने आपको पहले ही बता है कि बच्चे जिन आप इसे जिन लोगों ने सोना है वो सो सकते हैं मैं इसको तक्रीबां डेड़ से दो वह तक कंटीन रखूंगा इन्शाला इन्शाला बाकी इसकी वीडियो आपके पास व पर फर्स्ट उनके लिकल जाएंगे काफी इजी हो जाएगा ठीक है उसमें यह कोस्टल वैटलेंड जो है कि आपकी मेरीन लाइफ जो है वहां पर रिप्रोड्यूस करती है अगर इस एरिया को आप फिश फार्मिंग लिए यूज करते हैं तो आपको नैचरली वहां पर फ फिश जो है नैचरल वीडिंग उनकी लेकिन मसला यह कि आपकी फिश की डिश्टर वीडिंग रिडियूस जाती है नैचरली ब्रीडिंग कर पाती है उसमें यह इन एक्जैम्स कर वादर जी बिल्कुल पुछा जा सकता है वादर पोर्ड की मोर्टनस आ सकती एक्जैम में लिए भी आ सकती है यह अच्छा क्वेश्चन है आ जाता है एक्जैम्स में आ सकता भी है ठीक है जी इसलामयात के यार कैलिफ्स के नोट्स तो मैंने उसे विक डाल दिये थे कोई और नोट्स नहीं है तो मुझे पताएं वो भी डाल तो मुझे नहीं है अच्छा इसके बाद ही है कि आपका मेरी निको सिस्टम जर डिस्टरब हो जाता है असपद आगे कैमिकल प्रोडुशन जो है आपका जवाप फिश की ग्रोथ के लिए वो करते हैं बेटा आपने एक कम लिख दिया यार यह मज़ग यह तो यह अच्छी बात नहीं है पूर इंदर यहीं जो कोस्टर एडियास में जहाँ पर आपके पास बेस पी मौजूद होती है उसकी इसमीन की और साथ पानी का भी नो रहو रहा होताय कि वहाँ पर इस कर सकते हो ग्रो कर सकते हो फिश फाम लगा सकते हो कि फिश वहां पर नैशली भी आती है दूसरी बात यह कि आपकी फिश की नैशली बीडिंग पैसर पड़ता है दूसरा नुकसान यह होता है फिश को करने के लिए या पैस्ट को किल करने के लिए यह चैमिकल्स बाकी और्गेनिजम को मार सकते हैं उनको नुकसान पहुचा सकते हैं एक्वा कल्टर जो है फिश फार्मिंग का बेनेफिट ही होता है कि आपकी हूँमन और अनिमल वेस्ट को नैचल फर्टलाइजर की दो भी यूज कर लेते हैं ठीक है जो एक्स्तर मेटिरीव होलता है याल से उसे पोल्टरी के घाना तो पर्ल Sm own ज़ो posición पाँडा होती से यालक्त जब से प्रैंड में पलैंड़िन ही जी इयुन से रहां दॉंबरा है यि ट्राउट है फैला है श्लुट से फानिवा झादा । स्पीशी से ठीक है इंनलेट फिशिंग के मेरे अलियास जो है मंचरें लेकि है पका रादुडेअ कियारी है कींजरें लियगे लेक है लेक नौथ अफठथा में ठीक है हलेजी लेक है वेस्ट ऑफ ठट्ठा उसके बाद आपका डिवर इंडस्ट जो है सक्कर कोट्री और ठट्ठा के लाके में मंगला और दर्बेला अच्छा कुछ स्टूइट्स मुझे थोड़े पहला गया थे कि सर मुकाबले की वावत है मुकाबला वाला जो है मुकाबला हो जाएगा मुकाबला देखो इस तरह होगा कुछ इन लों के कल आखरी पेपर्स है जिन टीचर्स के for example वो इसके बाद ईजी हो जाएगा वो अगर फुरी रात भी session दे ले इतने बात है तो कल सो जाएगे easy हो जाएगे बस एकर मैंने कल फिर दुबारा मुस्लिश सब्जेक्ट के session देनी है ठीक है यह बात क्लेर हो गई यह बहां यह बच्छे ने explain कर दिया यह देख लें ठीक है उसके बाद आगया क कि मेंबर को कि मुझसे फूच के comment किया करने इस मामले पर ताकि मैं उस पर कुछ बच्चें को कुछ फुचों पर confusion होती है फिर वो कोई और बात कर देते हैं मुझे उसको जवाब देना होता है मैं आपको पहले बना की है किसका मुझसे पूच के जवाब दिया करने मैं को क ठीक है जी अच्छास पादिया आगया small scale subsistence farming जो है उसमें यह है कि आपका यह fishing होती है mainly personal use के लिए होती है family consumption के लिए होती है उसकी food की requirement meet करने के लिए होती है यह sale के लिए नहीं होती है अगर extra catch हो जाए तो sale कर देते है जो conventional methods हैं वो यूज होते है small nets small boards कोई refrigeration facility नहीं होत होती सिर्व आप तक्रीमेटर तक जा सकते हैं सी के अंदर उसमें यह है कि permanent source of income नहीं होता एक week जो rough spell अगर आगर आज जाए सी के अदर तो पुरी तरह जो आपकी अर्डिंग सफेक्टोस होती है ठीक है large scale commercial farming जो होती है यह होती ही उसके लिए sale के लिए इसमें है अर्डिं इसमें यह है बिटे आप फेल नहीं होंगे इसमें मेरे खाल है एक टीचर ने पहले यह बताया है कि शायद यह चैप्टर कल आई नहीं रहा ठीक है तो जो बच्चे उसमें यह है कि सिंब कोस्ट में वह मांते हैं तो उनको जो देन हैं प्र सको पढ़ने की रहां भी कर सकते हैं क्याना में golden कर सकते हैं कि ऐसे इस पादन में से इसल्ट होता है हुए इसल्ट होटर से थ होता है सिंध कोस्ट में हारबर शेल्टर डैंस में फिशिंग इजियर है आपको वैदर इशूस काम है ठीक है उसके बाद यह है कि आपका शेलो इसी है वाइड भी यह काफी जदा यह दिया करने के लिए और शेलो है उसमें यह है आयू सीरיאस मतलब सीरियस यह मजाकवाला कमेंड कीया यह सीरियस बात कीया मैं उन्हां पूछ रहाओ अच्छा उसके बाद यह यह के डीप होता है शेलो सी यह उसमें इक डीप सी में मुश्चिंग मुश्किल होती है कि फिश बहुत नीचे होती है इसमें आपको ज़्याद के साथ होती है ठीक है बचे मजाख नगरिया सही बार होता है ठीक है उसके बाद ही है कि यह लैंड मैस यह जो होता है यह उससे वो कर रहा होता है इन्फिजिन कर रहा होता है उसमें यह कि शेलो यह वाटर बाड़ी शेलो होती है फिर वही बात है कि फिश उंची होगी उसको करना آسان होगए उसके बाद ईग सिंद सिंद कोस्ति कोर्ट से वहां से यृजिए सबी है फिजिए ह्बाद जो रिट्च सेडीमेंट्ट dot और Division of Safety है को जा रहे होता है उसel है कि आपको प्लेंक्तन की जो कोई होती है है आपकी जो जो है सी लाइफ जो हो बेतर होती है उसके बाद ये कि आपका एक्सपोर्ट और प्रोसेसिक फैसिलिटीज जो है वो इडिस डेल्टा में बेतर है कमपेर टू बलुस्तान वो अब तो वहां पे खायर डिवलोप्मेंट हो रही है लेकिन फिर भी जैनरली कमपेर किया थे तो काम में है कमर्शल फिशिंग जो है वो ज्यादा आउटपूर्ट प्रोड्यूस करने काबल क्यूं होती है कंपेर टू सबसिस्टेंस फिशिंग ठीक है पिटे टो टाइम की बात है ना टाइम का तो यह एक बैना आपको उस दिन बताया था तकरीवर हम लोग पिछले तीन दिन में बाइस घंटे के टोटल सेशन कर चुके है ठीक है अब यह मेरा खाल समय किये तक तरीब तीन में से एक दिन पूरा हम ने सेशन दी की है तो सर जजा कर ला देखो मैंने आपको यही काया है कि मेरे अंदर उस्तावी कपैसिटी नहीं है मैं इस मामले में किसी भी और टीचर से बहुत कम एक्सपिरियंस टूँ मुझे कम टाइम में स्लेबस कवर कराना नहीं आता है मैं पूरा स्लेबस डिटेल में कवर कराता हूं ठीक है मेरा जहन यह कहता है कि स्लेबस कवर करो मेरा जहन यह नहीं कहता है कि आप गैस पेपर पे जाओ यह गैस पेपर से बेतर है यह स्वेश पढ़ना है आपको पूरा से पढ़ना है पूरी रात वहले बनों बढ़ा सकता हूं मुझे शूर रही है ठीक है खेर बात गंदी लिए करते हैं अब अब आपको पूर्ज़ यूजर की जाती है सांड वेज जाती है सांड वेब जो है फिछ के शोल को टकराकर वापे साथी बतला जाता है कि फिश का में जो जूनड है वो कहां पर इन पर तो स्के बाद ही है कि आपका as a result जो है आपकी लाज फोर्ट शोल फिशा वो ट्रैक की जा सकती है गिल नेटर्स हैं इसमें होता है कि इनके smaller holes होते हैं तो जादा फिश फंस जाती है जादा फिनिकल निपाती है नुकसान ही है कि बाई फिशिंग हो जाती है और बाई फिशिंग में सबसे बड़ मनि में के यह गृप है रखिशन में हैं जाती है खरी इस फेस्ट फिश खराब नी होती है औरallahi साठी विस्स की उसके और चिवाड़ी है Gब यह दूर जाकर पकड़ सकती है उसके बाद यह आगये ऑगेया वैलू एडिट प्रोडक्स जो है, उसमें यह है कYा कर सकती है? क्या कर सकती है कि वैलू एडिशन यह ओती है, कि जहां आपका जो खर्चा हो रहा हो तैं हम प्रोडक्स के वालू बनाने लिए उसकी जो फाइनल प्रॉफिट हैसे काम होता है चले हैं वह आप लोगों सबकी दूआ से मुझे मेरे क्लाइंट ने आज टिप भी दे दिये हैं खैर उसमें यह इने ग्रूप मेंबर को बता रहा हूं ग्रूप मेंबर जी क्लाइंट दर्से टिप भी मिल गया चलो ला के शुकर है उसमें यह कि वैर्यू एडिट प्रॉडक जरूर चलेगा इस पदो टाइम के हो गया है टाइम देखते ना टाइम अब बारा बजे और यहां मुझे टीम मेंबर यह बता देंकि हमारी क्लेबरेशन का टाइम किस ताइम पर क्लाइट करना है आपस में उस साफ से बता जता हूं कि आपको घंटा चलेगा और चलेगा आपकी कैंड फिश है फ्रोजन फिश है फिश प्रोसेसिंग फिसलिटीज यह आपकी लोकली इतना काम नहीं आते हैं कि लोकली हमारी फ्रेश फिश अवेलिबल होती है तमरीक हातले के इंवेस्टर ने जो कंट्री जमन में एक्सपोर्ट किया सकती है मेडियरॉजिकल इफ्रमेशन बेतर हो सकती है आपको वाइदर और क्लाइमेटिक रणीसन पता होगे कब आपने फिश इंग करने दादा फायदा होगा उसमें यह कि आपके पास मेंचमेंट फिशिटीज होती है थीक है जी उसके बादिये कि वॉटर जो आपका मेरीन पाइबर्स को मीट किया जा सकता है ठीक है उसके बाद या फिशिंग अंगवादर वर्स टाइम जो होता है में से सप्टेमबर तो को तरह रही होती है साउथ बेस्टरन मौन सून कौन सी वह यह नहीं जो इस से एरिये से आपको आ रही होगी आपने या दखना है यह वारी मे सब्सक्राइब देने की जरौत नहीं है मेरी बड़ी मुद्बाना गुजारश है टीम मेंबर से इस मामले में अजरी फिश मार्केटिंग आगी जो फिश मार्केटिंग है यह बहुत लिया में आपको मिलेगी इसमें देखो एक तो होगी ओपन सी बाइंग ओपन सी बाइं पर लिए बहुत आरे तो मैंको चेक कर लेता हूं कोई इशो नहीं है उसमें यह कि में आपको होता है कि जिस बच्छे का जो भी इशो है ना मुस्ते भी डिस्कस कर लें अकल पहला हो और आफिपर है आप लोगका जो यह सेशन है तो मैं कोश्यों कम पर कर पके उठीक है त हिष भर्वर जो है उसमें धर पर पर हूंकि स्प लोगर है थी के आपका अたय लौकल हो रहे हैशके पेशनों मुट्रिकल आपक्र पर अदरम को छू कार्श्म करते हैं अ कि इल घृता अ पर falls-, त। जो होते हैं यहने कि स्ट्रीट पे पेड़ बेच रोते हैं साइकल फेल कर देते हैं आम तर पर फिख बीघ मार्केट मिलती है लोग इसको अपसंड नहीं करते हैं उसको फिख उपलब होती है और अर्बन एरियारे उसके इंडर के झाले होता है कि आपका इस तरह की जो फिख है वो यूज हो जाए इस पार इंटरनेशनल मार्केट जो है उसमें यह के डिमांड फर प्रोसेस्ट फूज होती है फिश का जाएंगे आपके ड्रम्स आ जाएंगे केट फिश आजाएंगे क्रोकर श्रेंप कटल फिश ऑक्टूपर स्कूर डिया जाएंगे ठीक है फिश खाने के फाइदे के हैं पहली बात हो यह के लोग रेस्ट्रल फूड है वाइट मीट है उसके बाद है उसके बाद है कि फिश जो ऑईल है वह आपका इंपोर्टन सोस अ विटमिन झार वीटमिन डि हैं आपके दिल के लिए बयतर होता है निकिल की मरीशा होता है अच्छा जिस조 के बाद यह पिश वेस्ट वहें वह हता है और नाक्रूपता है कि पोट्री के सांथ यूसर के लिए वास सकता है ठीक है जी उसके बाद या आगया कि हाओ टू कम्माइन फिश फार्मिंग और पॉर्टरी फार्मिंग कम्माइन किसे आता है फिशिग इंडस्री के प्रॉब्लम्स कहते हैं वाटर प्लूशन मेरीन फिशिग जो होता है उसे हाईली ईफेक्ट होती है किस तरीक ऐसे यह basically fish को भी poison करता है और अगर human वो fish खाला है तो human या नि human poisoning भी होती है हमारे mental road पर फरक बढ़ता है अचार यह जो fish होती है slow poisoning कर सकती है यह human के बारक होता है let's say आपको brain damage भी cause हो सकता है ठीक है जो पाकिस्तान के rivers है और badly आपको पॉलूटर ने ठीक है उसके दर यह कि आपके domestic और इंडस्ट्रियल वेस्ट इसका जाता है बाकि जो excessive pesticide herbicide fertilizer fertilizer देंट का यूज जो है उसको कर रहते है उसको वेस्ट disposal system मारा प्रॉपर नियम वेस्ट को टीटी कर रहते हैं इस पहले तो यह बड़े आपको नहीं चाहिए वो गैच हो जाती है तो वह फिश की पीछिज आप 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 जाया कर दो तक कमर्शल वैल्यू काम होती है जाया कर दी जाती है तो उसके विए से आपकी उनकी जो पॉपलेशन मुफ में कम हो रही है ठीक है बेबी फिश जो है वापके small spaces में कॉटर जाती है आपके लिए फिश को ग्रो करना री पॉड्यूस करना मुच्छ जाता है श्रिम्स जो है यह पूरा साल जो इनको यह निए श्रिम को पूरा साल जो की जाता ह जाती है उनकी पॉपलेशन का हो सकती है बीडिटिंग से करते हो उसकी विए सटी यह कि उनकी उवराल रिपरदक्शन लेवल उसके इस तवक के सासथ कम हो जाती है फोरन टॉलर्स जो है कर एक्सेस दे रहते है यह निए निए यह आप पर इसद़ दा फिश करेंगे जो पर देखें में कॉमल को हो गया था मॉडरन बोर्ट जो है मैथड़ जो है से आपके फिरिश कर वियो फिश का जो कैज हम इंटीज कर जाता है ठीक है और बाकी सस्टेनबल फिश्री तो ला करना है या आपको विए उद्धाया है अछे उस्टेन फिश्रीस वाला उसका बताए प्लीज तृट यह क्यrd सस्टेन Been efficient ऑट मित ए Güया अ शस्टेनम फिंश्रीन पटाए प्लीज मुझे कर भाएं ठीक ही कर वाँते देखो सस्टेनेबिलडी में जब भी आएगा ना आपने हमेशा याद रखना है कि सस्टेनेबिलडी के तीन एसपेक्ट्स होते है एक होता है कि जो current production है उसको current demand को meet कर सके दूसरा होता है कि जो future आपकी demand है उसको meet कर सके और जो तीसरी चीज़ उती हो यह थी कि environment को protect करें ठीक है इन तीन चीज़ें को झेल में रख दोगे न अगर वैसे आपको कोई चीज़ नहीं भी याद points तो इन तीन की मतलब points दिखाना आपके number आ जाएंगे किस तरह लिखने है issues यह है कि मैंना होता है कि over fishing का issue है by catch का baby fish का illegal nets का use है mangroves की destruction है mangroves उनका वो होता है breeding area होता है ठीक है जी उसके बाद यह है कि आपका water pollution जो है domestic and industrial जो होता है उसमें waste जो है untreated जो है dump कर दिया जाता है sir जजा कला जजा कला जजा कला अच्छा उसके बाद यह है कि आपका fish फीची जो होती है वो extinct हो जाती है ठीक है इसके extension हो सकती है इसको हम तो किस्ता सही कल सकते है हम fish के breeding season के अंदर fishing पे बैन लगा ते यह आम तरुके लगा भी होता है लेकिन यह कि मेरे चीज हो गई दूसरा यह कि foreign जो deep sea trollers है वो Arabian Sea को पाकिस्तान में उनको allow ना करें कि यहां पे आके ना करें किसी भी जो country का 200 km का area होता है उसकी border के बाद यह होता है उसका बेसिकली अपना वो होता है उसमें किसी और को अपना अलाओ ना करें illegal nets को ban करें ताके buy a catch और small fish का catch ना हो उस बाद यह कि mangrove protection शुरू करें mangrove protection को मतलब यह कि आप mangrove उसको क्यों की वो है illegal cutting उसको मना करें reforestation कर ले water production water production उसको कम करें waste treatment से और oil spillage से यह कि जो oil tankers फिलेज होती है उसको जल्दी correct करें जल्दी उसका जो है हाल निकालें बढ़ना वो उनको kill कर सकती है अच्छा जी next chapter बताएं भई कौन सा करना है जी notes यार मैंने mostly मैं भी session के बाद जो रहते हैं वो भी डाल दूँगा इंशाल्ला बाकि मैंने mostly फिल्मेस में share कर दिया थे अगला chapter बताएं भई अगला chapter मुझे बताएं कौन सा करना है power resources एक आगया दूसरा कोई और बताएं power resources ठीक है industries अच्छा power resources काफ से बचे power resources कहने हैं फिल्म वही करते हैं मुझे से वो देलने दे एक सेकंड से रफाएं पैस की वो ठाल इसके वो ठाल कोई चाहते हैं इसके प्रस्त ना कराएं यह क्या पढ़ा हुए है इसके मेरे पाल छॉट है जिए इसके म्युआ ला भूल लोग काफ रफाँ जीसरे प्रर्णी कितावे वर्ची के लिए तरह ना हम तर्के मेरे दोस्तों ने बोन फायर कर दें इसके किया अच्छा जीए अच्छा जीए अच्छा जी पहला चीज क्या हती है power resources में power resources मुझे बताती है कि हम ने क्या क्या cover करना है क्या क्या को आप लोगो आता है ठीकश पहली चीज मुझे तो आ गई कि मुद्व टाइव आप आपफ आप्यों से हैं आपके non readable resources it कि इन के बारे में पटाएं या पतायां जो इससा में बदा देजा है जो सभाना आपको मते को लो ऑइल गैस इनका पता है मुझे करना है यह अगर डिटेटेल दिना पर के जाओं क्या मैं फेल हो जाओंगा डिटेटेल किस चीज कि यार नेच्रल गैस बीच में और चीज नहीं जाती है बीच में कोई और चीज सुमस्मी हो रही है तेको जी आपने चीज़ आद रहनी है कि नैचरल गैस बिसी क्लिए खुद कोई गैस नहीं होती ठीक है इसमें आपकी ब्रूटेन है, प्रूटेन है, मीथेन है, हमारी जो आज आम तर पर गैस यूज़ वह रही हो थी है, ठीक है? इसमें आपने याद देखना है, प्रूटेन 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 है, मैं आपको बता है कि मैन बात है कि आपका जैसे नैच्टलिगएस है। जहां भी है इसमें कूई और बात मेन आती है मुझे यह नागया ऑरगनिज़िशन को पूछेगा आपसे की effectivement कौन कौन सी एक बाकि में बात है कि आपकी नैशनल गैसा ये आम तोर पे उसके ऊपर होती है ट्रैव की हुई है मैप्स आप मुझे कौन कौन से खह रहे हों मुझे मज़े मतलब बताएं के एक्जेक्ट्ली आप कौन से मैप्स की बात कर रहे हो आप पूसी के साफ से गाइड करूं अच्छा जी इसके बावत ने आपको न्यूक्ली इनरजी का पता है बताने मुझे आप यह करो बजाए कि हम जारा टाइम इस्ता लगाए मुझे आप यह बताएं कि पावर रिसोर्स में क्या चीज नहीं आती है बताओ कि उसको मैं समझाओ आपको वोड़ी इसको करना असान हो पावर रिसोर्स वाइच चैप्टर में कौन सी चीज नहीं आती है बताएं लोकेशन्स लोकेशन्स याद करने की जरूते नहीं है यार पावर अच्छी मैफ्स द्वाब और रिवर्स नहां द्वाब का आपको बदान सब्सक्राइब होते हैं आप उनके नाम से याद करो ना देखो इस तरह चज द्वाब है आपका वो चनाब और जहलम हो गया ठीक सैघर है, जो सागर है वह आपको उसको का जाता है और आपका जो सैघर हो गयां इस तीके से मैंने कल सारी बाते बताई हैं अगर बच्चे फुरा नहीं हाता तो आरहाम से रेस्ट करें पेपर को मिस्स करें पेपर नहीं होगा इन्हें या अधर मार्ट है कि पेपर में तिस तरह कुछ में नपगदा है जर्लोस के कॉशिंज होते हैं नपे करना साह जाता है गैस जब के मैफ सियाद करने जरूरी डिया कुछ नहीं होता निजिए वल वाली बढ़ाद है अच्छा दीखो यार बड़ा मतलब इंटरस्टिंग हो है देखो जितने भी आपकी रिनियोबल रिसोर्स्टिंग है ना रिनियोबल रिसोर्स्टिंग है अगर आप उतनी इनर्जी प्रोड्यूस करना चाहो कि जितनी आपने प्रोड्यूस करनी है जितनी आपका एक फर्स हो रहा है कि आपका वो कर रहा है प्रोड्यूस आपका कोल बेस्ट प्लांट प्रोड्यूस कर रहा है तो यहां आपने याद रखना है कि वो जो होगा उसमें आप इनिश्यल कॉस्ट आपकी रिन्यूबल रिसूर्स की ज्यादा होगी यार हडेकी ना कोच्छे करो कि एक एक लोगेशन ज्याद कर लोगा इतना ही मस्वाए तो एक एक लोगेशन ज्याद कर ले बस कोई इश्यू नहीं है ठीक है जो मैं बता किया रहा था आपको उसमें यह कि आपकी बात निकाल दी है जो आपकी रिन्यूबल रिसूर्स हैं उनके अंदर हमेशा यह होगा कि जो आपकी इनिशल कॉस्ट है सेम स्केल पे यह ना हो कि आप संदे को एक घर का अव्यसी बात है सोलर करना पांच लाग पर पढ़ता है पांच लाग पर में आपका कॉल नार्ट नहीं लगता लेकिन यह एक घर की बात नहीं होगी जितना आपका एक कोल बेस थर्मल पावर प्लांट जो है जितना वो प्रोड्यूस कर रहा है इनरजी उसके बराबर प्रोड्यूस करने के लिए आपको जो रिन्यूबल रिसूर्स होंगे उनकी इनिशल कॉस्स जदा पढ़ेगी लेकिन इनि जाए लिए और अपने क्राइब जो आपके नौन रिणी रिसूर्स होते हैं उसके नदर आपको खुछ इंजर्ट करना पड़ता है जो आपके तीन में ये नावाडियूस नैच्रल गैस हो गया आपका वो गया अपना को लो गया ओया और वह गया सबस्प्रा मस्दा यह का तो आप आपके पास और इसके बाद चाहिए जो बहुत गरब इसको नॉमली इसको निगेटिव पॉइंट के जो भी आपके पहली बात होई यह इनीशल कॉस्प पहुजदा होगी दूसरा यह कि जो आपका विंटर सीजन है या जो आपके ऐसे स्पेल्स ने जिनके अंदर धूब कम पढ़ती है ऐसे अरिया जो धूब कम होती है वहाँ यह काम नहीं आता ठीक है उसमें यह कि आपकी वह कम होती है आप इसको सिंगली वह यूजदी कर सकते हैं आपको साथ को यह और वो लगाना पड़ेगा ठीक है इसकी वाकिए है कि अफमने काम अब इसका मेन अरिया होता है अब घर के ओपर मिमन लगासते है घर के अपर लगाएंगे तो घर की सारी शेव परबाद हो जाए कि इसमें अरिया का बड़ा इशू है विंड फार्मता कि वेंड इसको स्टुक्च्टर को सुचा-क्र आप्सटियो तियो तर्मा जहां भी प्लेट बाउंडरी मिल रही होती है वहां पे आपका जी और फिर जगा नहीं आम एका फ़र चाहिए उतना आउपूट नहीं पाकिस्तिन ने बहुत काम एरिया दो छाहए उसकती है तो ये सारे इसमें आधेर अब हैगाए अपको जाने हो सकती है स्थाइब करने पड़ेगी। फाइदा कि उसके इंदर कोई रेगुलर वह नहीं है। यानि नहीं को पर दो पर मिलती है। बाकि जन एरियां में यह नियृ प्लेट बॉंटरी मिल रही है। वहां फिसका यह प्लेट जादा भी हो सकता है है। बाकि आख को तक अब और जाता है सोलर हो गया यह हो गया जो गाँ बाइव फ्यूल के लिए कि बहुत का बेख बहुत का में इसकी जो प्रड़क्शन की बिभी वह है डिवपमेंट है इसमें यह नहीं आपको स्पेस्टिक रिकॉर्मेंट्स चाहिए जिस तरह के आपको उतना फ्यूल बाइव मैस मैटीरल हो उसमें इस्यू है कि यह आपको उन जो मिल सकता है जहाँ पर इसको पुश्चर करो आप पॉइंट को पॉइंट से वहां पर कनेक करो मैंने हमेशा है कि पॉइंट से पॉइंट नेक करोगे ना तो बहुत सारी आपको साथ वाली उगल जाएंगी उसके बाद बच्चा जो लाइस टॉक का पूछा है आप में मुझे बता है क्वेटा क्वेश्टन आपका एक्जेक्टली है क्या बता है मुझे इसको कि मैंने महा पॉले बच्चे क्वेश्टन से गाजू अन्य अलग से लिखें भी हुए थे यार अच्छा जी यहां पर आ गया का यह आगया देखें जी आपने से कुछ यह याद रखनी है एक तो आपका जो यह ना अपना जो आपका गोट जो गोट के हर्ट होते हैं सबसे बड़ा मसला ही है कि कर लेंगे वाई कल पेपर है यार क्यों होगे बच्चे ने बड़ा मजदार क्मेंट किया सर्कल कर लेंगे कल किस्ट रगंकर फेपर है यार कल सुबा कर सकते हैं अगर आपने कल सुबा सेशन में होते हो तो कर सकते हैं यह नहीं कि बचाए के बहुत लाज हर्ट उनको मैंने सही तरह किया रहा हो नुमैडिक हर्डिंग जहां पर वह रही है उसको आप सस्टेनबर इस्ता कर सकते हैं कि पैस्टर को रीग्रो कर दें यहां से मूव आट कर जाता है गौर्मन्मन्ट या उसके जो एंजियो इनरजनसी ने उसको आए आती आपकी सिलेक्टिव डीडिंग या ने याद रहना है इसलेक्टिव डीडिंग में मैं बता हूं सब्रीडिंग यह उती है कि एग जाप आप जो अभी इस वक्ताइब वेलबल उसके उन दो को बीड कर वाया उनको अपसमें जिनमें रिजाइबल कॉलिटी जीनिस का जिसे का उसका दूज जाए भागी जाद़ है आपका वीट की कॉलिटी साथ है सलि Cup उसको अनको ब्रीड करौाँंध मिल्क पुरुक्ष्टिर आपकी डिमांड डेरी पडेंड दिमांड लोक लीमिक हो जह heaven उसके बाद यह आ गया किआप डिजीज को किंट्रोल कर सकते हैं ताकि आपको कार ना या निमिल झाल बारा हूं कि आपके जो स्टॉक है वह जायाँ ना हूं इसके हैं कि आपको चैनल कापक This best day कि यह पहला की ती इसका फायदा यह था, इसको ज्यूए सथा Hamilton के विड़ा नख रादा भी आगा किॉर्श को पोर सकती है लाइस्टॉक की प्रोड़क्शन बढ़ाई आ सकती है और सिए कि आपकी कल्चिर लेंड जो हैं वो ग्रेजिंग फिल्ड बन सकती हैं आप आप एनिवल्स को ग्रेस कर सकते हो कोई और कोई अब मुझे आप पहले आपको कुश्चन साथ को पूछते जाओ जो जिसमें कॉश् मुझे बताया है बुझे चैप्टर बताएं कान सा करना सबस्दू इस अब फोकस करें इसके फोकस करें इसके फोकस करें वारत पर बार कि बताएं रहे है पाकिस्तान स्रेंटियати गार Canon कि कम से कम दो महीन है दो महीन इस गूर टाइम दो महीन में इस जोता है कि आपकी त्यारी अच्छी हासी हो जाती है ठीक है उस से कम टाइम है फिर आपके बड़ा मुआना ह Woody फ्रसकर आपको तके याद करने में मुश्किल होती है रो ले जिक गवाले पहले चीज है प्रूर्ट था प्रेड आपने श्रास्वर्ट पीजिए सब्सक्राइब कर ते करते हैं जो एक मुल्क अपने इनिगे इन साैड़ कंचरी हो रही होते हैं थब जया थब जया थब जया बूई थब जया यह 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 रहा नहीं यह लिए प्रक्टर ड़ा ने कहा किया हुआ था ने प्रॉपर इसका एक आंसर उपना साथ को मार्फ भी किया हुआ था यह रहा अच्छा जी इसमें यह देखें आप जो आप जी याद रखनी है एक तो आपकी टोपाग्रफिय उसको अफेक्ट कर रही होती है देखो सीधी सी बात है अगर आपका एरिया बीच साल कुछ महीन है यार अगर आपका एरिया जो है वो है फ्लैट है आपका लेंड जो है वो सौफ्ट है आपके लिए प्लो करना असान है ठीक है आपके लिए उसको करना असान है यहाँ पर यह नहीं के बोइंग करना असान है अगर आपका वो नैच्रली प्लैन एरिया है यह उसमें रिवर का फ्लो इस तरह हा रहे है तो आपके लिए वाटर डिग्रेशन करन असान है किना असान है ठीक है परी चीज़ तो आपकी टोपोग्राफी मेटर करती है स्वाइल बेटर करता है स्वाइल के अंदर मैं आपको शरकल मुझे बच्छे ने पूछा भी था कि अलूवियम जो आपके रिवर्ड डिपोजट कर रहे होते हैं और जो आपका लोएस है लोएस होता है वो ही स्री रोडेट्स मिटेरियल जिसके अंदरा कफाईद फ़ज़ार जाई है जो आपके उसके लिए निूट्रिन डेच होता है लेकिन यह आपका विन डिपोज़ट कर आपके गिर के हुमस फार्मेशन होती है तो आपकी और गैनिक मेटर जदा होते हैं उसके हैं उसके इंदर सेंड और कले का एक प्रॉपर मिक्सचिर होता है तो यहां से आपके बहुत हैं प्रॉपर गरो करना असान होता है वाटर इंक्रुटिंग रईफॉल और खाल रेज़ प्लांट्स वाटर की कमझे से डाय आउट कर जाएं ठीक है अच्छा अगर आप यह वह कर रहे हैं तो आपकी कनाल इंडिकेशन सिस्टम जो है वह बेतर हो ताकि बहुत गरम तंपरेचर में बहुत साई क्रॉप्स ग्रों निकरती तो उनके आपको आपको आप्टिमम अच्छे वाटी के साथ महां दी इसके इस वीडियो में पॉस्ट और जशुब आपको ब्रूंड प्रेट्स पर वेडिया है जेए क्या कि एक वह दून सहीं तो होगी दूसरा दाना आपकी प्रॉप्तर इकेशन था है अगर आपकर इस इसे से फाड़ना कर नहीं होगा यूंग टर्म में आपकी लैंड को वो ना करें एक्जॉस्ट ना करें उतना आपको फायदा होगा ये एक मेरे क्लाइंट की तरफ से फिर आ गया है ये मुझे कहेगा सरा आप में वो नहीं किया अच्छा खेर उसके बाद ये है कि उसमें ये मेकनाजेशन जए आपकी जितनी आपका मौडर्न मशिनरी अवेलबर होती है अथना आपका प्रडक्शन आउर्पू निक्रीस किया सकता है लेकि उसमें दूसरा नुकसान ये है कि मॉडर्न मशिनरी जो खुछ जहों पर नुक्सान पहुंचा सकती है इसे ट्री रूर्ट को प्रवर्टी बढ़ सकती है अगर लेंड होलिंग आपकी स्मॉल होंगी लेंड होलने का फायदा ये कम छोटी लेंड होलेंग एफिशेंट ली में चुड़ती है एक बन्दा बहुत बढ़ा रेंड हो रहे हैं एपनी फैमिली में फूद यह देख आ मसला ये कैसे जो उस मितिता के बाकी ये को एक जायएंर को करते जोय होता है चोटें'd को उसे का अपकी लॉंग टर्म में जो है उसको उसकी क्वालिटी को खराग नहीं, सोयल की क्वालिटी को एक्जास्ट कर सकते हैं, उनका दूसरा सब्ड़ा मस्ता ही है कि एक खर फर्टलाइसर रिवर स्टीम बैटर हो चाहिए तो वो डेट स्टीम क्रेट कर सकते हैं, क्यूंकि उनसे एक तो में खराऊ पर उनका करनरी सब्सक्राइब करने यह सब्सक्राइब क्वालिट जेर्फिकर्श कि शोमकिन कशक्ती है। इनका आपकलाजिकल यह तो अप्राइब कर जाती है डिए नेम आफ है ये खॉऑ एक वाइख को एक याद कर लो को एक याद कर लो च्रह आफ दो को नाम प्ता हों की पूर्से वे नाम लेते अजिए ना सिर्फ दो काफी है इस जदा आपने नहीं कि उसमें टाइम साथ जी असलाम लेकुंग याई वालाइट सुद्यो फिर हमारी हो गई है इंटरफ और हो इसकी स्थी मेरी टीम मेंबर से रिक्वेस्ट है कि इसको आगे प्लीज शेयर करें डीम रभी बेचने के टेमिज ढ़ने हों इसको याई जॉइन करने पर वीडियों को आपको बार वालिकम उसलाम याँ एक पॉंचे बार वहाई गई को फोगी है विड्यों के सभी आई नहीं पीचे है जिदी आई पारी थे अच्छा जी याँ , वालिकम उसलाम इसको करने या मुकामनों बेटे आप एक वेट से मुझे सही लग रहा काम आपका क्या हो जी जब इस तरह लोग है करना सीज जाएंगे तो मेरा खाल है मैं इंशाला मार्केट से निगल से कॉंपर्स पॉइंट का ठीक है अवाज देखें आपको सही आ रही है और आपको सही आ रही है सब दूसरा बेरे टीम मेंबर से में रिक्वेस्ट है कि पीज इसको या शेयर कर दे इसको अपर एलोटी एज़िएंट के ग्रूप में नो कैसे का गुड़ ये हैश्टेग ठीक है अच्छा है है अवाज अब देखें सही आ रही है अवाज को क्यों नहीं आ रही है इसको बाद चाह करें सही आ रही है नोट क्लेर बच्छों को कुछ बच्छों को सही नहीं आ रही है चले देखते हैं एक मिणट कि अवाज का उसला होता है मुझे सही हुआ है वाइस नौट एक मिन लुक जाए इसको जाए होने दें फिर देखते हैं बैटर राओ ठीक हो गया जी अच्छा हम बात के कर रहे थे इस टाइम अच्छी इसमें आपको सुब बात ये बता रहा था कि जो आपकी वो है मैंने को स्मॉल इसको बता दी एक फाएदा ये कि बहुत Ó यह जादा होती है इनका ये उसके हैं फार्म्स को अमार्ट करेंगेतॉ थीक है प्लांट प्रोड़ेक्शन प्रॉडेक्शन प्रोडाम हैं उनके बारे में में सर्च वरा करें अब बता है कोई और चैप्टर आपके जिसका इशुो हो बता है आफ मोस्ट वैलकम हैं यहां से अगर आपको जना है तो आप जा सकते हैं जितने एक ठूर्ट का मुझे पूच रहे हैं कि खतम कब होगा, जिस बच्चे का कल सुवा पेपर है, वो अगर जाना चाहरे तो भी सेशन में से जा सकता है, इसकी वीडियो अवेलिबल होगी, आप वो वीडियो आफटर जो है, अपने इसलामियात के पेपर के बाद आने के बाद उस वीडियो को देख लें, इन्शाला आप उस पर भी देख सकेंगे, वीडियो अवेलिबल होगी पेच के उपर, ठीक है, जिनने जाना है वो भी जा सकते हैं, कोई इशु नहीं है, आपको इसकी सेशन में रहने की ज़रोत नहीं है, आप बाद में इसको देख सकते ठीक है, अब अब यगर आप लोगोंने वो करना है, सोना है, आपका कल पेपर है, आपका कर सकते हैं, ठीक है, तो आप सेशन को कल देख सकने है, कोई इशु नहीं है, यह सेशन अंपेड है, प्री है, एक मुझा वाले का बाद इसास पूछा दो, प्रेड वाला किज़र है यह विदेना कंट्री, यह आपके मुख्लिफ शेरों के वीच में हो सकती है, इस्लाम लाद पढ़ लें, इस्लाम लाद का मेरा खाल है, कोई इंफरमेटिव सेशन हो रहा होगा, उसको अटेंड कर लें, मुझे नहीं पता कि हो रहा है, मेरे वाले की तो वीडियो पड़ी अगर आपने देखना है, तो मेरे वाले सेशन की वीडियो पड़ी है, कोई स्पेशल क्वेशन जहन में आता है, तो पूछना चाहें, पूछना है, साथ-साथ, ठीक है, अच्छा जी मेरा आपको उताया था, क्या बताया था मैंने आपको, ट्रेड का अनतादी आपको उसम आउटफ्लो हो रहा होता है, कीजि आप फॉर आइस स्टेंजन को पढ़े करते हो, तो उसे मिलको व्हों पैज करो तो उन्स खहीत होगे ना, तो फॉरने एकिश confidence का अनतादी आपको परडटग्ट का उटदिन का इन्फ्लो हो रहा होता है, पर भाहर भिकर होता है, और बजाए कि हर एक हर मुलक रची पूडिक कोशिच कर ले और फिर अगे इसे वो कर ले यानि कि आगे दूसरे मुलकों के साथ उसको वो कर ले स्वाप कर ले ठीक है या या ब्स्त्रेट कर ले उसकी दूसरा ये कि आपका जब आप एक्सपोर्ट्स करते हो तो डिमेस्टिक रिसोर्सिस की जो है सर जजाकल्ला दूसरा उनको भी आपको भी जजाकला सर सर मेरी शादी कब होगी बड़ा मज़्दा स्वाल किया या है कमाल हो गया जब अल्द अल्द देगा मौका हो जाएगी अश्में इसाद का पहले ही बता है कि जहाद के में पॉन्ट्स है भी बड़ा अगरे तो ठीक है वरना उसको चोईस पर छोड़ देना गूस्ट गोश्ट लिख लिखा हैं गूस्ट लिखए क्या लिखए दवारा इसको दोब़रा लिखें या आपको इसको question में दोबार लिखें अच्छा जी हम बात या कर रहे थे उसमें यह है कि आपका जो डुमेस्टिक resources दे में लिक होता है कि वो उनकी utilization बढ़ जाती है उसके बाद आपका जो information technology का जो develop world है उसे developing world है उसके बढ़ जाता है उसके आपका यह है कि value addition बढ़ जाती है value addition से आपकी जो है profitability बढ़ जाती है चीज़ की foreign exchange की earning बढ़ जाती है foreign exchange इसलिए जरूरी है कि जो आप किसी और मुर्सी कुछी ख़ीद होगे तो पाकिस्तिन लिपीन नी चाहिए होता है बढ़ जाती है तो foreign exchange की earning बढ़ जाती है economies of scale आ सकती है जब आप specialization करते हो large scale पर प्रोड्यूस करते हो एक ही चीज़ को तो आप economies of scale का फाइदा उठा सकते है economies of scale का मतलब यह है कि जो आपकी large scale production गया से average production cost वे वह कम हो जाती है ठीक है होता ही है कि जो आपकी variable cost होई रहती है fixed cost हो डिवाड़ रहती है जादा goods के अंतर जो country की national income है वो है वो आपकी increase का जाती है मैंना आपको बता दी है export ने इंपोर बता दी है एच्छा उसके बाद क्या आ आगया आपका पाकिस्तान का बड़ा main issue ही है कि पाकिस्तान का बहुत कम जो export items है उनके उपर पाकिस्तान का focus है पाकिस्तान की बहुत ज़दा diverse exports नहीं है तो मसला यह होता है कि एक major export का जो है issue आज़े से cotton के अदर फरसको कॉटन की एक बहुत बुड़ी फसल हो जाए और उसका industry ना चल पाए तो भागी हर्ची बहुत होती है यह अच्छी चीज़ नहीं है ठीक है उसके बाद यह कि पाकिस्तानी जो exports हैं बड़ी concentrated हैं कुछ ही ज़गों पर जा रही है बहुत ज़दा country नहीं जा रही है और किसी एक country के साथ में country साब का क्वेशन पूचें अब मैं जाले इस पहले दो थीं क्वेशन के लिए हैं वो बताएं अच्छा मैं दोतारों कि उसमें हम concentrated उसका मतलब यह है कि बहुत few country नहीं हमारी वो जो है वो एक्सपोर्ट डिरेक्टेड होती है तो उसमें यह किसी एक country से फढ़ड़ा वारा फड़ तो है थ्तुन से हाउधा है व्याव वैल्यूड्स है जदा महिंगे गुट्स है हमारी एको दीशिक He.ca проблем आगया कि यह वहों बाठाव लुत है यह इतना हूँ सब्सक्रीं मैं आट करते हैं। आप एक यह द्क यह बिस निए जो फर्डे जाए शूर्चर करते हैं। घृटेस कह लिखा हो गया तो फिर आपके मार्क पर टेंगे। एक्नॉमिक्स वाला जो है वो बिसिकली बड़ा एलाइबरेट मतलब है बैलनस पेमेंट का उसमें बहुत सारे सब पार्ट्स आते हैं जो आपके जॉबफी के स्टुडेंट्स है उनके लिए सब इतना बताना जरूरी है कि बैलनस पेमेंट का मतलब है इसके बाद मैं अप्लोट कर दूँगा ठीक है जी अच्छा जी नेगटिव बैलनस पेमेंट का होता है आपका जब आपका इंपोर्ट्स जादा होती है आप आपकी एक्सपोर्ट कम होती है एक्सपोर्ट कम होने की रीजन क्या है आपकी यह कि आपका जो प्रोड़क्ट की क्वालिटी वह उच्छी नहीं है बाहर के लोग खरीद नहीं रहे है अगर आपकी ऑईल प्राइस कर जाती है तो आपके प्रोड़क्ट की प्राइस कर जात जबता है कि value added code ज़्यदह इंपोर्ट कर रहा हता है जो export है वह मारी low value कि आपके जो लग्जूरी आइटम का जो हूता है जजाक अ कअला जी जो लग्ज़री आइटम है उसके अंदर नकसान यह jáった है जो वह ग्राइण करनी है तुसका त्रीका यह कि आप लग्जरी मोड उसकी गूर्स की इंपोर्ट्स ही बैन कर दो या हैवी टरिफ लगा दो उसके उपर अच्छा बच्छे ने क्वेश्चन किया हुए अगर आप जाते हैं डिस्क्राइब मुस्लिम बलीफ इन शादा तो फिर आप जितना कॉंप्रियंसिव हो सके बेश्चे को पॉइंट्स डालना ठीक है जियो का पेपर पैटरन यार मैंने बताया है कि हम इस पहले भी डिसक्स कर चुकी है इसके बाद भी कर देते हैं यह आग यह इंटिट है हम लोग बहुत सारे जो बहुत सारे फॉर्ण गोर्जिंग करते हैं इस चीज़े आती है उस पर यह के स्टेंडरिजिशन नहीं हमारे हमें पर कॉल्टी जो है बहुत हथ तक यह नहीं यह नहीं होता है तो मारे हाँ पर जो आउट एक्सपोर्ट है उसकी लगा है कि मुसली हमारी प्रिमेट होती है बैसिक होती है ट्रेट बैरियर्स का इशु है गर ट्रेड बैरी इनफेक्टिव लाएंगे तो रिटेलियेशन हो सकती है यह कि आप भी लगा लगा दे फिर आपको इंपोर्ट महंगी पढ़े उसकी इस तरह की चीज़िशने सब्सक्राइब कर दो या आप अपनी जो है टर्शी सेक्टर की जो इंपोर्ट में वह कंगी पढ़ती है जी बताया तो यह आपका एक्सपोर्ट को इंग्रीस किस्ता करना है हाई वैल्यू कुर्स है वैल्यू एडिट कुर्स का सौर्ट पेपर काइंड़ी शेयर कर दें ऑ अच्छा यह आगया इसके अंदर जो आपकी हाई वैल्यू अधिट प्रडॉक्सिं को बेचों के सदा आपको पैसे बिलेगे इसके बाद यह कॉटेज का इंड़स्ट्री या स्मॉल्स की इंड़स्ट्री को प्रमोट कर सकते हैं एक पर यार मेरी बैटरी पर खतम होई यह जो कितने घंटे का सेशन हो गें तीन घंटे हो गए मैं आज तुम्हाल है तुम्हाल है जो अग्या इंड़स्ट्री बैटरी बच्चे हाई रहा इस भी यह थे होती है के क्वेंड़िश्ट्री बहुट थाईम माई इसका कर सो खर गूंगा मैं आपको बड़स्ट्री अब लों को आवाज आ रही है रवाज चेक करके बताएं आवास ही आ रही है आवास का बताएं रवास ही आ रही है वोईस नॉट क्लियर भी हो जाएगी सब्सक्राइब मुझे देखके बताएएगा फिर मुझे बता है वास क्लियर हो रही है ते टीम में में रही है जजात आपका बड़ा शुक्रिया ठीक है अभी आप भी इसमें से खुश हुए हमारे काम में से आपको चलाएगा पर काम सही कर रहे हैं अच्छा जी मेरी टीम को क्रिटसाइज करने की बड़ी आहात है यानि वो ह जाड़े चीज को क्रिटसाइज करते हैं कि यह इस तरह नहीं हो चाहिए तो चलो फाइनली किस चीज में को बहतर भी लगा काम सही हो रहा है अच्छा मैं आपको स्पर्ड आइडम्स की वराइटी बढ़ाएं कि सिर्फ कुछ चीजों के पर डिपेंड़ना करें बाकी किया कि कॉल्टी ठीक हो यह नौ कि आप यार मैंने बता दिये वहले आप इसकी वह देखोगे ना तो वहां पर आपको मैं दोबारा बता रहता है तो मसला नहीं ठीक है बाद यह एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जो होते हैं उसके अंदर आपको इंसेंटिव्स देते हैं इसरा कि पीसे पड़ेंगे आपको टक्स नी बढ़ांगा तो इसताकी चीज हैं उनको इंकरेज करते हैं इसको अंदर आपको इंडू सorkता हैं आपकी जो कंट्री पीस्पर ऐता है उसके औरות यह यह को आपका हो परगोग कंट्री से इसमें है इसमें होद Всемози आते हैं मिलते हैं जो आपको इंपोर्ट डूमेस्टिक मार्केट ऑपाकिस्तान आपकी इंप्रूव करती है ठीक है बाकी आपका इसमें में चीज आ जाती है और लेकिन और क्या है इसाम है उसकी पता है कि में और खाय है खुरूख का भी जाएंगी। है तो आफिर सेक्टर निक्तर हैं कि महिए होटें कि कोई beliefs आइटर्ण के न को छोड़ सकते हैं जो आपकशी स 002 थो बार UK व्यू har है first year वालों का आखरी पेपर ही जो first year के हैं ये o level के पहले साल वाले हैं ने का आखरी पेपर है तो उसमें फाइदा ये कल onwards टाइम ज्यादा होगा बाकी सब्जेक्ट के लिए इनका पहले हफ्ता था ना इस पे फेफर का फ्लो बहुत तेज़ था तो लोग उसको काफी है तक कर नहीं पाए अब यह कि आगे इंशाला बेतर हो जाएगा बाकी आपके ट्रेड बेरियर का मतलब लिए चीज़ें इंपोर्ट नी कर पाएंगे तो लोगल चीज़ें यूज करेंगे ठीक है या पर जो कंझ्यूमर हैं जो बहुत था तो उसकती है फोछी लू सब्सक्राइब करते हैं पर बाकी ने लोगों ने ख़ीदने तो हमसे ख़ीदने हैं तो हम बेशे को सुखने ना ले सीरियस ना इतना कॉमपेटने हैं कोई फरक नहीं पड़ता बाकी यह कि इवन जो पहले गूड कंट्री एफिशेटली फूडियूस करती थी अब वह भी हैं कि वह इनलेंड फिशिंग मारा है हमन विए विए वर्ल ट्रेट से पाकिस्तान जो अपने आपको अलाइन किस तरह कर सकता है वर्ल ट्रेट सेंटर के सॉड़ी वर्ल ट्रेट और जैशन जो है इसने का था जान्यागों त्रेदेशन की यह की है इसकी यह है कि आपको free trade promote करनी है यह नॉन barrier trade जो इसको promote करना है इससे efficiency आती है यह यह होता है कि आपकी trade increase का जाती है specialization में कि जाते हैं नुकसान ही है कि domestic industries जो हो सकती है for competition बहुता हो सकता है और अगर आप trade value लगा दो हो सकती है ठीक है इसमें कर सकते हैं आपके जो आपको बहुत साही जो रॉंग प्रेक्टिस ने चोड़नी पड़ेंगी सर्विस सेक्टर को आपको लोगों को फुद ट्रेन करना पड़ेगा उससे है कि आपन जो सर्विस ने खरीदनी पड़ेंगी दूसरा यह कि आपको अपनी सर्विस अपको एक्सपोर्ट कर सकते हो बाहर से पैसा कमा सकते हो ठीक है और आपका जो मुल्क है उसको को पूस्ट मिल सकता है गौर्मेंट जो स्को स्रिक रूल्स करने चाहिए quality control के ऊपर ठीक है पाकि तो बहुत स्के पास ज्यादा वो है उसको ज्यादा बेतर है उसको यह इसको स्पोर्ट करना है बाकी क्या आयात है यह कौन से अच्छा यह हो गया हमारा उसके बाद आ गया खत्म हो गया है चैप्टर में कुछ है ही नहीं और इस तरह का और बताएं कौन से चैप्टर करना है यार और बताएं और कौन से चैप्टर करना है इसके बाद हमने यार जो वन से टू माफ्स ते वेशन होंगे वन से टू पॉइंट लिखने होते हैं जो आपका डिस्ट्रिबूट एक्स्प्लेइन दा ग्राफ वला जो प्वेशन होगा ना उसके अंदर आपने बताना है कौन से अरिया जाय थे कौन से अरिया जो थे जैनली फलक्ट्वेश है उसमें जब यहां ओपर इंग्रीज दो दोनों और होंगे ठीक अचा यह आ गया उसके निदर रसमें में बाद आपकी और भी आती है कि आपका इंग्रीज रिक्रीश किलाभा और के मताया आपको ग्राफ के अंदर आपने पढ़ाना है कि उसमें कोई आपको एक आउट जो है अग्दम से किसी वहांत में बहुत जदा आपको अग्रीज डिक्रीज मिलता है उसकी रिजन दा नहीं क्या रिजन हो सकती है क्यों यह हो रहा है ठीक है दूसरा आपके उसके तरह आगया तू से त्री मांसरे तू से त्री पॉइंट्स मोर्दर नेनप होते हैं नहीं प्रॉपर सेंटेंस बनाओंगे मैं रिकमेंड यही करूँगा कि प्लीज आप उसमें अपना जो आंसर है पॉइंट्स ना बनाएं पराग्राफ फोर्म में दे उसमें वर्ट कव यूज होते हैं पराग्राफ के अंदर आप बात को बात से कनेक्ट कर सकते हो ठीक है आपने points form में answer नी देना points form में answer नहीं आफिर repeat कर रहा हूं ठीक है जी और किया है उसके निज्टेम्स नहीं है तो इसके नेगतिवे लिखें लिखें तो इक लिखें जिस statement अगर वीड प्रोडक्शन में जब आपका अभी सिटा उगरा होता है उस फक्क बारिश हो जाए तो नुकसान देए जब वो थोड़ा मिच्वर हो जाता है प्लांट आपका मिच्वर्टी के बाद अगर वो प्लांट लगा हुए उस फक्क बारिश होगी फाइदा है उसका दाना पूल जाता है प्रड़क्शन बढ़ जाती है अगर आपने वो कट की करके रखिए वीड और आपके पास वीड प्लांट लिखने होते हैं दोनों साइट को आप बराबर रखो और को इसके जादा पता हुए वह पूरा ना कर रहे हो अगर आपको पॉइंट्स जदा पता है रहे हैं रेकिंग कांडून के अंदर मतलब यह ए कि डिप्लोमेटिक दें बराबर क्रिक्लियों दें और बताएं यार संदर मतल का या मैंने भी जो पिछला सेशन दी इसमें एक्स्ट्रेन किया विसकी बाद तकी पेज़ पेज़ पे जो आज की पहली वीडियो देखो इसमें पूछें यार मुझे बताएं ट्रांस्पोर्ट के टॉपिक कौन से इंपोर्टन वाली बात तो मेरे वीडियो के उपर देखो लिखा होगा गया नो गैस पेपर हम गैस पेपर पे या इंपोर्टन की तरफ न चाहते हर चीज़ त्यार करते हैं ठीक है और बताएं जी जी मैंने भी आपको उस्मान मेंस के बाद आपको दे में बेतर है बेतर हैं कि अप्रेस कर लें ठीक है अगर आपके जो दो स्टेटमन वाला गौशन होता है तो जिस स्टेतमन को सपोर्ड किया उसका चीजः जिसको इसके अपनी सपेस्पर्ड कर रहा हूँ लेकर फिर भी जो मुझेशको मैं स्पोर्ट कर रहा हूँ उस स्टेट्मेंट के अंदर पॉसٹिव जादे जिसको смै Kia Naag अपनी जानते इस लिए जो है अपनी अधो को स्पोर्ट कर रहा हूं टाइम बजी वरना जिसको स्पोर्ट किः उस नहीं स्पोर्ट के लिए इस गूट जी मैं यह बता रहा हूं कि टू ओट एक्स्टेंड वाले क्वेश्टन के अंदर आपने दोनों साइट निए होती है दोनों साइट्स ठीक है और नैंकि क्वेश्टन आपके जह्न में आता है कि में इलकुन है अनेरजी डांट ऩर यह अच्छ जी कोई क्वेश्टन और दे यह आता है सब्लस क्शूर जक्स विख थे की कमाल मैं और उस्हान अ अच्छा मैं पिछले चार दिन काने साथ उसे मिस होगे, आपको मैं ना देपाया, तो आपका नुकसान होगा, मैं मुझे मेरे दिन में लए है कि आपके शेक्ट डियर के फिर चल रहे हैं यार, कौबाल कर दिया, बेत रिर्ट होगे था, साही है, तीन नहीं, जितने आते हैं उतने, तीन वाला ड्रामा नहीं है, जित की पहली वीडियो लगाई है ना इसलामिया पर नहीं जॉब फी वाली आज की जॉब फी की पहली वीडियो में हमने रिवर्स ऑफ ब्रोचिस्तान कवर कियें डिटेल में कियें ट्रेड अच्छेंज रेट की एप्रिसियेशन होती है और उसकी होती है अपका रुपया दूसरी खरंसी के मुकाबले में महंगा हो गए यानि पहले अगर एक अमरीकी जो था वो एक डॉलर की पीछे सो रुपय रे रहा था एक बात है अब उसको एक डॉलर पीछे 50 पैं मिलेंगे यानि उसको वही 100 पैं लेने के दो डॉलर देना पड़ेगा तो इसी तरह जब आप डॉलर खीद होगे तो आपको पहले देना पड़ रहा है वो क्यों आपका प्रोड़क लेगा ठीक है और आपकी इंपोर्ट्स जो होती है वो आपके लिए सस्थी जाती है रीजन क्या है कि अब आपका करंसी का एक यूनिट जो है वो बाहर की ज्यादा करंसी खरीद रहा है जब आपकी करंसी का एक यूनिट बाहर क वो है आपकी करंसी सेम इमांट के अंदर ज्यादा भार की करंसी ले सकती है तो आपकी एक्सपोर्ट कम हो जाएंगी कि उनको महेंगा पढ़ रहाएंगी Wherever ऑपकी इंप्रोंडा हो जाएंगी या सस्ती हो जाएंगी क्योंकि आपके लिए भार का वो लेना सस्ता है अब होगा कि अब आप ऑप जो एकस्पोर्ट करो घे तो बारी वाले बंदें को सस्ती भोल रही है क्विक्श्म आपकी करण्स है। HE इस में चिंदेंगा रही है और बड़ाइंजे कोई और कुशन जहीं में आता है कोई और कुशन जहीं में आता है पूचे फिलीज ये आगे जी लेजन वापस आगे लेजन को रहा समी आया इतनी वेस्टी करवा के भी फिर आगे इसले खेर बताएं जी कोई और कुशन जहीं में आता है तो कोई भी और question जेन में आता है फलीज है थिए वताईे कोई भी अगर आपके जेन में question और in present है मैं Atlas book और red spot red spot past paper की book के जो answers नहीं है वो आपके लिए color है अगर आप उनको पढ़ेंगे तो आप उतने paper को न खुद यू रकके rifle से गोड़ी मार रहे हो ठीक है Red Spot Book की आंसर नहीं पढ़ने Red Spot Book की जो आंसर्स हैं वो आपके पेपर की डिस्ट्रक्शन है उस से मार्किंग स्कीम से आंसर्स देख लो वो बेतर है ठीक है Demographic Transition Model Good Question इसको भी कवर कर लेते हैं यार तो कि यह आम तोर पर आ जाता होता है Demographic Transition Model अधियर दूसरी बुक के दर है एक सेकंड बुक के दर कर दिये मैंने एक सेकंड यार होल करें मैं दूसरी बुक लेए हो इसको जब वो दो साइट की दिये होती है Sporting Advantage आपकी आपकी साइड के ड्वांटज जिस्ट्री साइड के इस टाहिम बच जाए तो अपनी वाले के थोड़ एक डिसट्री लेक्के दूसरी आपकी दूसरी लेक्के पता देना कि फिर की हमारी वाले के वह बहतर है इसलिए मुसको सपोर्ट कर रहे है मैं एक बुक दूसरी टालू यार इसमें आपको एक सेकंड अलाहुआ अलाहा हुआ पॉप में दोगादी में लोगादी नी पास अचा जी दे मोगादी चांडीशन मोडल पॉप देद्रख्राधिक चांडीशन मोडल वह जी ओगादी नी भादी बहुत अच्छा जी आप लोग अवाज आ रही है अवाज का बताए है अवाज आ रही है यार इसमें थ्री पॉइंट्स के बजाए ना कोशिश ये किया करो कि जितने पॉइंट्स आते हैं सारे लिख दो क्योंकि कई वाज पॉइंट गलत हो जाए तो केटर हो जाते है अच्छा जी डिमोग्राफिक ट्रांदिशन मॉडल का सीन ये है कि देखो आपकी जो किसी भी एरिया की जो वो होती है ना जो एरिया नैचरली डिवेलप कर रहा है इसको कोई बड़ी काटेस्ट्रफी नहीं आ रही उसमें होता ये है कि वक के साथ साथ आपका जो रेट ऑफ नैचरल इंक्रीज है वो चेंज होता है ठीक है जो अब बेसिक पैटरन चल रहा है ये हर जगा सेम नहीं है इसको याद अखना है कि ये मुस्टी जगों के लिए सेम होगा हर जगा पर कुछ जगों की अभी डिवेलपेंट इतनी नहीं होई तो महाँ पे सेम नहीं होगा जो पहला आपका पीरिड आयात है इसको पोस्ट करूँगा, मुकमल बताया हुए है, रेट आफ नेचरल इंक्रीज जो था, वो आपका बहुत कम था, क्योंकि बर्थ रेट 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 दोनों हाये थे, रीजन के है, बर्थ रेट इसलिए हाये थे, बर्थ कंट्रोल फैमिली प्लैनिंग नहीं थी, ठीक है, जो बड़ी फैमिली थी, वो इंकम का जरिया थी, बच्चे ज़्यादा होंगे, फिर वो ज़्याधा को हम लोग फार्म पे बेढ़ेंगे, यह जञाएंगे ज़्या पाएंगे ज़्यादा वो करपाएंगे ज्यादा हमारे इंकम आएगी तो इस लिए यह ऐ कि फार्मिंग में नुच्जिस था बच्छों की जौत ती ऊसके उसके अफ़े हल आने के ठीके जी यह तो हो गया आपका बर्थ को का उने का रीजन देथले जाए था कि अधिकली उतना जबना वो नी हुए थे पर यह एक इंफिंट मॉडल्टी रेट जादा था जो डिलिवरी के तुरान जो इस्यूस थे उनके इतनी इतनी अच्छी मेडिकल वो नहीं आई थी रिसर्च नहीं आई थी फूड सप्लाय कम थे लोग जल्दी मर जाते थे तो उसके लिए लोग जदा वो करते थे प्रटक्शन करते थे बर्ट रेट भी हाया था और लोग बच्चे मर जाते देट भी हाया था अच्छा हाइजीनिक फसिलिटी नहीं थी बहुत सारे वाटर बॉर्ड जो डिजीजेस थे तक डिजीजेस बहुत जादा रहे थे दिजीजेस बहुत थे लोगों की मौस जादा रहे थे तो इस विया से यह है कि आपका डेध रेट हाया था फिर यह कि आपका बर्ट रेट हाया था लेकिंग तरप्त रेट गरना शुरू हो गया और इसके जो आपका second stage है 1936-1970 इसका जो end वाला हिस्सा है ना ये वो point है जब आपका rate of natural increase यानि कि the rate of birth rates exceeding जो rate of birth rate versus death rate है यानि birth rate exceeding death rate है जो natural increase है ये सबसे बदा था इस period के end पर reason क्या था? birth rate हाई है वोई reasons है लेकिन आपका death rate कम होना शुरू हो गया क्योंकि आपकी medical science तरकी कहने लग गई hospital doctor द्वाहियां बेतर होने शुरू हो गई उसके बाद ये के sanitation water supply बेतर हो गई जो वो था आपनी water water बाद इसे आपे switch based इसे इनमें कमी आ गई, food production बेतर हो गई जो आपका food production कहता है जो आपका वो है food production बेतर हो गई, इसके बाद ये कि आपके बेटर farming methods कहता है, food की वो meat ओन लगई, malnutrition कम होगी लोग मरना कम होगी कहता है बाकी ये transfer station system बेतर हो गई आपके लिए एक बंदा बिमार है उसको doctor तर ले जाना असान हो गया, वो आपके लिए possible easy हो गया और child mortality कम होगी क्योंके medical facilities बेतर हो गई थी, इस period के end पे आपका rate of natural increase सबसे आता है, यानि कि birth rates, exceeding death rates बहुँ जाए था उसके बाद, सर मैं अच्छा मैंने बताया बटा, जो आपका red spot के जो लिखे हुए answers है ना, मैंने बताया कि इस तरह है कि अपनी पेपर को सामने खड़ा करो, उसको rifle से गोली मारतो, इस तरह करोगे अपने पेपर के साथ आप ठीक है, red spot के answers नहीं ठीक होते हैं आप उससे बेतर है कि past papers की जो marking schemes हैं उसके answers पढ़ लें, वो आपको काफी हद तक help कर सेगा सर आपकी दौाएं साथ हैं, इन्शाला कुछिण और तबियत को आपकी दौाएं साथ हैं और जिनको नहीं पसंद हैं, उनकी बद्वाएं बहुत ज़्याँ साथ हैं तो cancel हो जाती है, कोई issue नहीं है, इन्शाला ठीक है जी, उस बाद यह कि stage 3 जो है आपका इसमें यह था कि आपका 1971 से लेके 2005 तर तो मेरी यह वीडियो का मसला बढ़ा रहा है, यह बहुत क्या issue है 1971 से लेके 2005 तर जो टाइम है आपका इसमें आपका death rate तो ऐसे कम होगा था, लेकिन birth rate भी कम होना शुरू हो गया इस पॉइंट के बाद आपका जो rate of natural increase था, जो birth rate और death rate का कहा था, वो गम होना शुरू हो गया reason क्या था, कि आपकी family planning program थे, NGO की तरफ से तरह की चीज़ों के वह ज़्यादा हो गए ठीक है, उसके बाद यह आगया आपका जो literacy rates है, जो आपके literacy rates increase करने वजाद से, जो आपके living standard increase की है, लोगों ने life enjoy जादा करनी शुरू करती है, बजाए के बच्चे पादा करते हैं, literacy rates था समझ आगे के बड़ी families का लुक्सान किया होता है, बड़ी जादी उसके फश्या industrialization, mechanization increase कर गी, तो आपको farms के उपर जादा बच्चों की ज़रूरत नहीं रही, ठीक है, जो women are urban areas के तरह काम करने लग गई, उनकी time of marriage था वो delay होना शुरू हो गया, late उनकी बड़ी तो लग गई, वो career oriented हो गई, तो बच्चे यानी fertility rate कम हो गया, पर जो women बच्चे हो कम हो ग आपका जो ग्रीन चाबी नहीं, उसका क्या नाम था, उस organization का नाम बना मज़े का था, मुझे याद आगया आपकी बात से खेर, उस बात यह कि आपकी इंप्रूव जो living standard है, वो इंप्रूव हो गए, ठीक है जी, उसके बाद यानी कि लोगों ने वो focus करना शुरू कर दिया यादि आपका natural increase stop कर जाएगा, या फिर आपका deep population issue हो जाएगी, आपका जो rate of natural increase है जो से कम हो जाएगा birth rate से, यह predict किया आता है, ताकि उस पे यह है कि फिर आपकी population जो naturally कम कर लग देगी, अगर population structure की parameter आ जाएगी तो उसमें आपने compare करना है, पहली बात तो male और females को, फीक ह इस तरह है कि जो आपके वो हैं, यह यंग बच्चे हैं, वो आपके जो earning वाले लोग हैं, वो और जो आपके बुड़े हैं, वो उनकी division क्या है, आपने over the year से उसकी comparison नज़रा रहे हैं, वो कर लेना है, अगर आपको फर्स को लोगर अभी आपकी जो है working class बहुत जादा है, तो आपने इहां सब सितारा, अगर आपकी जो working age बाले हैं, वो बहुत जादा हैं, तो उसमतलब यह कि पहले आपकी जो birth rate जादा था, अगर आप वो कम होते जा रहे हैं, नए बच्चे, तो आगे आपकी working age बालोग का होते जाएंगे, आगे आपके जो बूरे लोग हैं ब producing many children, और यह वो था यार एक और वो थी, अपना, आया सिफ टोपोग्राफी और पॉपलेशन में से आंतरो पर question आ जाता होता है, तो इसको कर लो यार, उसमें यह कि कोई guess paper नहीं देरा लेकिन आ जाता होता है, उसको miss ना कर रहे हैं, असान chapters हैं, और छोटे chapters, टोपोग्रा आएगा, reason यह है कि, पहली बाद तो यह paper एजी मुश्किल नहीं होता है, आपकी त्यारी पेट करता है, लेकिन यह paper आपका easily आएगा, उनको भी पता है कि बच्चों ने, क्रोणों के दुरां उसमें अच्छी त्यारी नहीं की, ठीक है, कोई और question देर आता है, पूछे या यारी से ज проблем करेंगा, पृजी आपकी तॉ Niko, समय में करते हैं कि यारी से है, ट्यारी समधिक है, यारी आर यह सुछाने करेंगा लैड दीज में का, यार, आपके ब में पृजी ने रागी और कीम आपकाश सन्रू है, इस दो बादिक, जैसे तो जैसे आपकाशे कर दें हैं मेरे टीम मेंबर से रिक्वेस्ट है उसको के शेयर कर दें सर आप जनाब आप बेतर हैं सर आप कमाल है मुझे से यह था कि यह नो कोई चीज आप यह नहीं कर आपका फेपर कोई जी रहा ना जाए है ठीक है जी कमपाइलेशन ओफ हदी चोई यह भी हमने कवर किया है थोड़ी दिरे पहले ठीक है उसको आप उस वाले सेशन देख लो आपको जवाब हम मिल जाएगा यहां वीडियो पड़ी यह पेज के उपर ट्रेड वाले चैप्टर को भी मैंने पूरा चैप्टर कवर कर इंडिस्ट्री वाइड चैप्टर को भी कर्वा लेते हैं कोई शुनी कर लेते हैं कर लेते हैं अभी है टाइम ही टाइम है भई टाइम का तो मसले कोई नहीं है हमें कौन सा सब्सक्रा मेंट के बाद कर जाना होता है चारी चैप्टर थोड़े से सर मेक शोर लेडियो स्लीब और डिंक वाटर थैंक यू सुमार तैंक यू सर जजाक ल्ला बहुत शुक्री आपका और इन्शालला यह कि यार अभी करेंगे कभी इसके बाद इसके बाद दो दिन नींदी पूरी करेंगे अच्छा उसक बाद यह कर कैलिफ्स के अंदर यार मैंना को बताया कि पहले जो मेन बैटल्स हैं वो याद कर लें जिसके अधर उमर के टाइम में कदीशिया नहावन्द और आपकी यर्मूब की बैटल है अजगा देन की बैटल है आपकी जो रिदा वार्स है वो है बैटल ओफ यमामा है यह सारी है उनको पहले याद कर लें जुसमान के टाइम में बैटल को इतनी में है नहीं आको से उनकी जो रिजन्स है जो इसूजिश है वो बता उना चाहिए वाकि अगरी के टाइम में गिरी इचुनी तीन बैटल्स है सफीन है आपकी जमल है और एक और है क्या नाम में उसका जमल लेज़ी किया है कि अब बता दें गोचा भी लिग भी देगा पापुलेशन वाइच्टर को बताएं मुखंबार करना है कर लेते हैं को इश्यू नहीं है पापुलेशन वाले चैप्टर के मैंने अभी वह तो बता दी है उसका demographic transition model का मुकमल कबर करना तो कर लेते हैं या transport वाद चेप्टर छोड़ना है तो छोड़ दो उसमें पता क्या है कि उसमों पर choice पर आएगा आप पास एक choice कम हो जाएगी दियान ये करना वो बाकी त्यारी सही हो ठीक है जी हाँ बताएं जी यार मिनरल्स वाले चैपто्र का मेरे जो मारा गूप है उसके उपर मैंनें नोट शेफ किये में उपको वभ् Begin जाएगा मेनत रहे हैं इसनी नीह स्क्राता है ंशरा भे इंस सेवेच सेवेज अभी तो सेवेज होना शुरू ही नहीं किया सेवेज हो गया भाई फिर दोबार उस पर रिबटल मारेंगे तो सेवेज नहीं होना नेकी वाली बते हैं करनी है चाहिए मेरी टीम का मेंबर देख रहा है इसको तो फ्लीज आगे उसमें लॉटी एजुकेशन वाले मैं कैसे मैं पढ़ा रहूं या फावलेशन वाला अभी पढ़ाता हूं आपको मुकमल इंशाल्ला ग्रूप यार एडॉटी एजुकेशन के नाम से ग्रूप होगा उसके जॉइन कर लें अभी तो मुझे टाइम नहीं मिल रा टाइम मुझे मिल जाना बेदर मैं इसको कर ल अच्छा जी बच्चों ने मुल्टी जॉइन तो कर ली है लेकिन मेरी टीम के मेंबर किदर है यार यार यहां पे कोई बच्चा ना फात्मा तयब को वो कर दें फात्मा तयब को यहां पर टैग कर दें ताकि टीम की मेंबर जो है उत देख लें और आगे इसको शेयर कर दे कोई भी आप में से ना जो फात्मा तायब के साथ एर्ड है कोई भी स्टूड़न्ट वो फात्मा तायब को यहां पर टैक कर दे ताके वो यह देख के आके इसको शेयर कर दे अच्छा जी यह हो गया आपका कितना बड़ा च्प्टर है एक दो तीन चार पऊंट शे साथ आट नो दस कियारा बारा तेरा चौदा फंद्रा है सत्रा है सौला छीक है यह हो जाएब का खबर बई बर्ट रिट होता है कि जो नंबर ओफ आफ आपकी यनि कि स्वारी यह इंगा निकाल दिये मैंने कि कहा चला गे मेरा चप्टर नोट और अच्टा जी बर्ट रेट में बड़ेता को बर्ट रेट होता है जो आपका एवserज नंबर आफ लैंड अफ पाकिस्तान क्या यह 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 अधर आग्या लिखत है उसमें यह गांधूर hap इसमें यह यह ऴर्थ, आधार ऑफ आफ आभट रहे है पर थांजिन फी Patriot Market हर 1000 लोगों पीछे कितनी बर्ऌ सो रही है जो आधे हर 1000 लोगों पीछे कितनी देट्स हो रही है ठीक है जिसके बाद आपकी में दूसरी बात आयाती हो क्या आयाती है अच्छा आपका हाई बड़्ट रेट का जी रिजन के है पेहरी बात ये कि इसमें एक फैमिली प्लेंग कोम लोग बड़ाना नेगिटिव लेते हैं हमारे जन में होता है कि जिंवारे हम बेनी कंसेप्ट यह है कि वारे इसमें अंदर कंसेप्ट यह है कि जो रिस्क बड़ाद दे रहा है तो हमें क्यों रोखनी चाहिए तो फैमिली प्लैनिक कर पाते हैं लोग टाइम के साथ साथ पीपल लोग एंदर को पता नहीं के बड़ी फैमिली बड़ी फैमिली उतना बड़ा फाइदा यह बातर यह यह गर चीशतें हैं चाहिंड़ी पैटा पैड़ा ऊसे ट्राइक करते हैं भार बार उसे एक पॉपलेशन इंग्री रहती है और विथ रेट होता है इसमें किस तरह आप इसे क्वे रहांने के दिख्राइफ ब्र लिघेज कशलिए कर सकते हो पिशर्ड रिख्री ते महिंता हो सब्सक्राइब फिर शस्क्राइब और खेल कि ऑपकितमरिख्रेट हना है नंपर्य थादंट मों पॉपलेशन और आपका जो डेथ रेट हो गया है इसमें यह कि अगर आप लोगों की लिटरसी इंक्रीज कर देते हैं उनको पता जाता है कि बादा होने का नुकसान कि है तो अब इसी बात है कि आपका जो है वो कम हो जाएगा इसमें तरीका यह बनाने का रूल इंट इंट मलेख देटी जो हो वह ऑनीज लिटिशेंशन यह समझ सकें नुपं लैका रहूं के अश्यों का लिटिभज कर सकते हैं इसे भाद उशार्ण के स्बॉपका। सब्सक्राइब के अंदर अगर आपकी जो यंग एज के वच्चे हैं वह स्जादा है तो उससे लैंड आफ पाकिस्टन मतलब बता हैं कौन से चैप्टर की बात कर रहे हैं ताकि मैं बताओं कि हमने कहां पर इसके वारे बात की है अचा यह कि आपका पॉपलेशन पेरामेड़ होता है ठक गय बढ़ जाती है अगर अगर आपका मिडल एज ग्रूप जो है उसके लोग जो है ज्यादा हो रहे हैं इस्ता इस्ता तो यह कि आपका जो बढ़ना शुरू होंगे तो लाइफ एक्सपेंजिवर्डी है फात्मा यार इसको आप उसमें शेयर करने इसको आप एलॉटी का टोपोग्राफिवले फीचर्स का इसके उपर जो कल की हमारी पहली वीडियो थी ना कल वाली उसके अंदर मैंने इसको बच्चा इसको लिंक दे दे यह वेटाइए इसी पेज के ऊपर ना बीचे करके देखते जाए आपको लिंक मिल जाएगा उसको वीडियो पढ़ी व देखो कि पांच तो नहीं पड़ा हो यहां पे लिंग उसका अच्छा जी इंप्लोइमेंट में आपका प्राइमरी सेक्टर है वाजाता है आपका जो एक कल्चर इंट सेक्टर है जो आपका फोरेश्री फिशिंग माइनिंग मिनरल सोसवाज सेक्टर रहे हमारे बहुत एक जो आपके एक अवर्किंग रेवर्क करने के लिए अबल भी है वरक करने के कुछ जॉब नहीं विल रही होते हैं अगला ऑकर लिजफा जोफ डिर्व nationally यहां कि देंड जो आप लोग हों हैं कि अपने जो जॉब्यद करते हैं उससे कंउते नहीं पर उती हैं रिक्टर क उसको आती है लेकिन वो काम कर रहे है बढ़ी के तोर पे चोटा लखडी का समान बना रहे है तो इसका मतलब यह है कि वो बंदा जो है अंडर इंप्लॉइड है ठीक है उसको जायत है लिटरसी का फाइदा यह होता है कि लिटरसी डेशो से अगर आप लोगे तो रूरियास के आपका बोज काम होता है एकल्चर की उपर और लोग जो दूसरे अक्यूपेशन कर सकते हैं लिटरेड और ट्रेंड वर्कफरस्ट जो होती है वह आपकी एक्ट्रामिक एक्ट्विज को मोर प्रॉड़क्टिव बना सकती है यानि कम इंपूट पर ज्यादा आउटफूर मि होती है जी नोट पर डाले में इनको बेटा उसका वह दें लिंक देंप ग्रूप का वहां पर में नोट्स लाले हुए है ठीक है उसमें यह कि आपका त्रेंड और मैनफावर जो होती है उसमें वह फॉर्ण एक्सचेंज की अर्डिंग देती है अगर बाहर काम कर यह मुलक के अंदर ठीक है अच्छा उसके बाद यह कि आपका जो लिटरेशन जो लिटरेट पापॉलेशन होती है इसके स्टेंडर लिविंग इंक्रीज होते है वह उसमें यह कि स्मॉलर फैमिली बिलीव रखती है वह बहुत बड़ी फैमिली की दरफ नहीं जाती तो आपका आपका पॉपलिशन का का पॉपलिशन गोड़ेट जियादा है उसमेश्य चाहिए होता है जो आपका जो नंबर आफ जॉप्स के ने जो बहुत कम है और जो आपका पॉपलिशन के जो इंक्रीज हा रहरा है वह ज्यादा है तो अब विसी बाता है उनिप्लाइमिन तो कंप्यूटर्स जो होते हैं वो उसको हुमन लेबर की जगा ले लेते हैं कल्चर स्ट्रेंट है फैमिली प्रोग्रामिंग के उपर या बर्थ कंट्रोल के उपर जो है लोग उसको पसंद नहीं करते बहुत अदा ठीक है तो यह आगा कि दिमांड स्प्लाइब अफ लेबर मिसमैच है कि आपको जो है लोग को जिस तरह की डिमांड लेबर चाहिए वो नहीं मिल रही डिफरण की लेबर भी एठीक है उनको फरस करो उनको चाहिए एक कम्प्यूटराइब स्किल्ड लोग मिल उनको रहे हैं जो है कि अदिहात में चांग करनावाई लोग हैं अगर आपका पॉलिटिकली इंस्टिबिलिटी होगी तो उतनी ज्यादा जॉब्स ग्रो नहीं हो पाएगी बाकी यह कि आपका डूलर अर्बर माइग्रेशन होती है लोग रूलर यह से मूग कर जाते हैं तो अर्बर इसके उपर ज्यादा प्रेश्र पड़ता है अगर रूलर इसक लिट्टिबिशन यह होती है किसी एक एरिया में पाफ्लेशन किस तरह रह रही है एक सब्सक्राइए कितने boog ऑन outs आरिया ठीकिए जरगड़ होती हैентиश्व असक्ति निउन Qui कि लिए प्लीस। अचा इसके बाद और क्या यारत है और इसमें आज़ते है कि जो आप सी ठक्या यार है कि जो आपकी हाई पुद्विशन ट्ची वाई होगी ना उसका यह सीन हूं-दिशन यहां प्र फ्लét हो ङगी महां पर जो आपके मुझे हमे स्वध यह वह यहां पर डिवेलफेंट ज्यादा होगी जो क्लाइमेट हो मौडरेट होगा टॉलरेबल होगा लोग लिए रहना असान होगा जो आपका में जो ब्रेन फॉल होगी बहुत जदा नीबास कम नहीं होगी आपका जो प्रॉड़क्टिव होगा फूड़ सोर्स होंगी मिर्ट वा दिया उसका जहां पर आपके इसके बिलकुल अपजिट होंगे यहांगे इस्टीप एरिया जोंगे रगड इडिया जोंगे टंपरिचर एक्स्ट्रीम होगा रेंफॉल यह तो बहुत कम होगी अब बहुत ही जदा होगी आपके बैरर्ट इरिया जोंगे आपका स्वाइल नहीं हो गाँ पर पे कुण एक है उथ 90 यह लूजी को कैश करें नहीं हो अजिक है इकनौहरा सु के उसके अंदर आजा थे नहीं है तो फूड फिसे अजिए आप्कि शुपलेश्टिप्रर्णी जो आपकी आप वहता है ज्ञा स्लाइवरा होगी इस तरह की जिया ज़्यादा हो गी लैंटी रिक्निवेशन हो ज़ी होगी तो आप पर प्लिशन देंस्टी ज़ादा हो जाहने और यह कम होगी उसके बाद ही कि पॉलिटिकली एकर फेवरेल बच्छी नहीं, ऊस्का मेरा हाल है, बच्छे का उसमेंए यानी का क्योओर्मेंट कि आने का अच्छा उसमेंए आपका के, जिहांगर्मेंट इवेस्प्थमेंट आखंड नी चिहा रिमीन करी उथोनी जिशी है एजुकेशन हेल्थ बितर है आपके रूर अपर माइग्रेशन जो है वहां पर नहीं कि वह का मोरी तुमाभी हो जाए कि अगर आपकी लिमिटेड एजुकेशन हो फिसलिटी तो वहां पर रहना पसंद नहीं करते ठीक है उस बाद यह कि पूर अग्राइब हाउसिं फिसलि वह बोका किसी दूसरे अरिया से आपके अरिया में आना और जो आपका यह मायी होगा वोगा आपके एरियासार दूसरे यह में जाना है मिगेशन ठीक है जो इमिगरेशन यह वो गया तुए तो यह डिफरेंसिस करें होले हैं हुआ है अच्छारूरूररय माइग्रेशन के दर मैंद आ और दाय दर फैक्टर्व होते हैं। वह पैक्टर्सिस्टे दुवर्ड इन जसे लोग रुराया चोड़ होते हैं। जसे लोग अर्बन एलोन चोड़ को रहते हैं। यानि कि लेंड में प्रेशन जाद है इन बहुत थोड़ी लेंड है जाद लोगो ने इसको शेयर करना है ओबर पॉपलेशन हो गई है वाँ पर फूड़ प्रॉड़क्शन लिविटेड है जो एक्रेक्शन जाद होगी इस तरह होती है ट्रांसपूर्ट कम्यूटेशन ये चीज़े जाद होगी तो लोग वहाँ पर चला जाते हैं ठीक है इसके बाद आ गया आट माइग्रेशन याणि एमिग्रेशन के जो है रीजन्स के पाकिस्तन बेर अने प्लाइमेंट है यह रही मैं इसके बाद उसके नोडस अप्लोड करूंगा वह इसके बाद उसके नोड़ करता हूँ जो वो आप कोशिशे करो कि रेस्ट कर लो सो आप फजर के बाद एक फार देख लेना वहां पर अवैलेबल में होंगे मैं आपको बेशे अलग से बिसके लिक भेज़ दूगा ठीक है जो आपके मिडल इस में प्रोजेक्स हैं उनके लोग को रोगों की ज़ूरत है तो अब्य के जो ग्लेमरिस लाइस्टाइल उसकी तरफ एट्रेक्ट होते हैं कि बड़ा ग्लेमरिस लाइस्टाइल है हमें आपे बेतर लाइफ मिल जाएगी इसलिए चला जाते हैं यहां पर कॉर्प्शन के जो इश्यूस है यह जो मारे आप पॉलिटिकल सोचल इसे लोग यह चोड करना सामझ जाता है बाकी है कि पॉलिटिकल कंडिशन अंस्टेबल हो जो जो हैं बाहर मुव करना प्रेफर करते हैं एमिगरेशन के पॉस्टिफ और नेगटिव दोनों होते हैं जो पॉस्टिव यह कि बाहर के लोग मुल्क में वापिस भेज रहें फॉर्न एक्स्टेंज पाकस्ताम ने इंवेस्ट कर सकते हैं के अंदर और जो आपका कल्चर टाइस हैं वो इंक्रीज करते हैं आपके इसके अदर टाइम ना दो बाकी यह कि आपके जो वन टू मांस पर ताइम लगाया करें तो महिशा सपॉर्ट चैक आंसर रोते हैं इडिटिफिकेशन टाइप और जाते हैं आपके जो आपका लगट एकल मां तपका उता है इसके पास जैनी स्किल होता है आप बाहर से लाघता आपके ब्रेंड ड्रेंड जाता है यहां से पड़े लिखे लोग हैं जी असलाम लेक्म यार वो पिश्टारा पिर हमारा उसको दोब फेस्बुक और यार इसको join कर लें मकमल दाके हम इसको करके मकमल करें आगे फिर आगे दूसरा काप पर लगें जितने भी स्टोंटस ही हम को यहां जॉँन करवा दें दुबारा बता देंगे यह शुरू हो चुका है इसको यहां कर लें जॉँन करें पिर करतें चुरू इंशाथ लाह यार जूम का नहीं जूम पे नहीं मुजाग बड़े लेवल लेवल के होते हैं हमने हमारे टीचर्स के साथ बहुत सारे से मुजाग की है सब बच्छे जॉइन कर लिए करते हैं वाशी हो सभी हो गया जी यार वो बात वाकिछ सही है सेशना मेरा खला सिर्फ चार मिनिट का हुआ है सची बात है मुजाग की है स्टूर्ट ने बस सर पहुंच गया है अपने अख्तिदाम पे पहुंचने वाला है मैथ A2P1S1 मैथ का यार इन्शालला हम लोग एक दो दिन तक करेंगे हम कॉमल बस यार इस पर भी है ये मेरा आखरी 30 मिनिट से लोजिक और बचे ने गैस पेपर का पूछ लिए गैस पेपर बेटा ये है कि पांच क्वेशन आएंगे और वो आपकी बुक्स में से कहीं से भी हो सकते हैं बस ये मेरा गैस पेपर है बाक्वी चार बिट का सेशन होगा है कमाल ही हो गया यार सुन मेरे तरह था बड़ा यह नहीं कि फजर के टाइम बड़ा स्पेशल सेशन होगा होता है सई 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 चलो अच्छी बात है गैस पेपर्स मिलने शुरू हो गए मार्केट में फिर से जी मैं सोशालोजी का इंशालला पूरा सेशन करूंगा और के नोट्स भी डालूँगा सोशालोजी बड़ा असान सब्जेक्ट है मुझदार असान सब्जेक्ट है सब्जेक्ट अच्छी बच्चों ने जॉइन कर लिया इसको करते हैं शुरू आगए मुझदी बच्चे जॉइन कर चुके इसको करते हैं शुरू नहीं नहीं बिटा फजर का वक्ट वह पहले बुक किया हुए बहुत हमारी अजीम हस्तीन है अगर मैं वक्त ले लूँगा तो फिर उनके दुकान बंद हो जाएगी तो मैंने उस दुकान को बंद नी करना मैंने किसी को नुकसान नी पहुँचाना वो किसी और का पापुलिशन पैरमेड या वे अभी जो अपना यह है क्या नाम आपका अंच यार मैंने जो है इससे पिछला सेशन है ना जो इससे पिछली वीडियो में पेच पढ़ी है उसको देखें वहां मैंने पापुलिशन पैरमेड डिटेल में समझाया किस तरह आपने उसको करना मैं सेशन पूरा हो जाए शेयर करूंगा ठीक है यह चीज हैश्टेग नो गैस्पेपर जी तक्रीबर इंशाला सारे गया इसमों के हैश्टेग और रख लो हैश्टेग पीड़ास डोंट गैटियोर त्यारी पकी ठीक है यह भी याद कर लो अच्छे जी तक्रीबर बाकि म मेल और फीमेल उसके अंदर डिफेरण्स बताना है थीक है फिर आपने इसके अंदर के मेन चीज़ कि आपको तीनों जो डिवियन एच की या निके बिफोर दर वर्किंगेज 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 और उसके बादवरी एज्वेंस पर क्या नज़र आ रहा है किस तर तो अगर सबस्क्राइब बच्चे बहुत है कल को आपकी बढ़ जाएगी अगर आभी बच्चे बहुत है पपपलेशन आपकी कम हो गई है तो जो पहुंच चुके थे यार पपलेशन है चैपटर में कर दो कहां पहुंच करते हम अच्छी रूलर रूलर अब पाप अबलेशन का जो नमें नुक्सानाथ जी मैं एकनॉमिक से नोट या डालूंगा इकनॉमिक्स के मेरा सबसे पसंदीदा सब्जेक्स मामले में मसा आएगा उसको पढ़ा के क्योंकि उसे मुझे पता है कि मार्के माइग्रेशन के मसले होते हैं कि आपके अर्बन एर्यास में हाउसिंग प्रोड्म हो जाता है वहां पर हाउसे पहले काम है फिर आपकी जो आपकी जो आपकी बढ़ते जाएंगे आपका मैप्स यहां भी शेयर करूंगा इसके फॉरण बाद देमोग्राफिक के क्वेशन् पूछ रहे हो बता विया सिक्स मार्क्स में इसलिए नहीं आते है क्यूंकि आपको कुछ ना जो बड़े लेर्न और बड़े माशाला पराने स्पॉंचे पहुंचे जो वह हैं बताते हैं बैटा तीन पॉइंट लिख जो आपने पॉनिट यतनी हो से कि इसमें दिखने हैं अचा इंफ्रस्ट्रक्शर से फेसरी पर फेसरे पड़ता है अब इस अर्बन एगिए अरी के वाटर एट रहे ट्रांसपोर्ट है क्यों जो चितनी उनकी बनी होती हो स्यादा लोगा रिख श्रू हो जाता है तो आब यसी बात है कि उन पर प्रेश्र पड़ता है क्राइन अब आप प्रपर मां बोलत जोगे इंगे कर जाता है। मुझे थवर साउप्राइब दे दो यह तक मैं उसी साफ से इक्जमपल देखा हूँ, सोचल साइक्पलोगिकल प्रब्लम हो प्रोपर आपको नहीं मिलेगा। आप प्रॉपर मामें वो निकर पाएंगे तो इसका इंडिरेक्ट लिएक्षिन ही होगा कि स्ट्रेस लगल बड़े का आपकी वो बड़े की सिटीज की अन्प्लैंड ग्रोथ होगी एक चीज यह कि आप उसको प्रॉपर प्लैनिंग से सिटीज को ग्रोव कर रहे हैं अराम से प्रॉपर लिए फज़्जर के टाइम उठके वो जरूब नहीं होता उसमें क्या नाम है सिर्फ यह सुनना की का रहरा है चुछा थाब भी नहीं है अच्छा उसमें यह है कि आपके अप्लैन है ग्रोवथ होती है ठीक है उसमें यह कि आपका जो सब्जाइब आहीं बाद म पूरा होगे पताएं मुझे इसलाव कोई और चेप्टर करना है तो लहूर से पीटे लहूर का ये सीन है कि आपने अपका टाइम बन रहा होगा पांच की वीच में उसका आप नमाज पढ़ना है ठीक है आप देना नमाज पढ़ना की बाद अलादा कर नीए फिर आपने फेस्वूक मुझाना है आप देशना है जतने मारे रिफेंट ग्रूप् बाइफ बड़े पाकिस्टम के जैम है यहीं तरीके बताएंगे कुछ आपको त्रीके बताएंगे उसके नियुक्तरा आपको इनी लिए के अपने आपको यही डिगर झाया है यहां प्रब्लैखं के लिख सब्रीड़ के लिए खाएगे लिए इसक्राइएंगे होंगे आपको इसके गैस पेपर के वह आप में देख लेने हैं बाद में इंशाओला आपका पेपर काफी अच्छा उसमें से निकल जाएगा मैं वेसमें मुझे में लाइब करना है कि अब लाइब करना है या Оस्ट टॉपिक और करना है मुझे बताएं आधर मैं मुझे ब्लाइब करना मुझे बताएं ओगए यह साथ करना नहीं भूलना हमेशा यह यूज करते हैं ठीक है अच्छा बताएं यार कोई क्वेश्टर रह गया तुसको मुझे बताएं कोई भी चैप्टर ग्राफ के जिन में रहते हैं तोपोगोफ़ी का यार टोपोगोफ़ी का हमने कल पहले सेशन में डिटेल बे कवर किया था तोपोगोफ़ी के नोट्स भी हमारे गृोप में अविलेबल है जी बिटे मैं मैंस के डाल दो माइडियंग फिशिंग एडर्कल्च्र फारेस के मैं बाकी तक्रीमर टॉपग्रफी का या मैंने बताया है कि टोबाग्रफी वाला हमने वहां पे जो हमारी कल वाली पहली वीडियो है और आज बारे ग्रूप के तर जो डोड़ शेर हुए टॉपग्रफी क्लेयर हो चुका है अगर आप यूट्यूब चैनल पे जाएंगे तो वह आप यहां भी हमने वीडियो डिवी है बाकी रहे आपका जो ट्रेड का है हुमाई हुए यार हमने इससे जो पिछली से पिछली वीडियो है ना यानि आप मेरे पेज़ पे जो थर्ड वीडियो आपको मिलेगी उसमें देखो ट्रेड का चैप्टर शुरू से लेके एंड सब्सक्राइब कर दिया मुकंबल एक्प्रेड के कुछ नी चोड़ा उसमें से कि सई हो गया जी अच्छा जी बताया जी कोई और को टॉपागर्फी ने बताया यार कि अगर त्यारी सेटर्ट वेजी हो जाए को टेंचिन दाइए मुझे बताया है यार को यह करता है कोई उसमें वह रहता है हाँ आप सही है देखो ना बिलकुल सही आपने कहा है सेलेबरिती नाइस दिस गुड अच्छा जी और मेरा जोई वाला हाल भी नहीं है I know what this means ट्रेड वाला मेरा है ट्रेड का हमने इस से जो आपको दो वीडियो बाद वीडियो मिलेगी उसमें हमने पूरा डिटेल में शूस लेकर एंट तक को की है पावर रिसोर्सिस के मैं आपको और इसके नोटस देता हूँ कोई इशू नी अडाव देता हूँ बेटें अल्ला का शुकर है हम लोग फिडजा जो आए ना खुद खाते हैं हम लोग और पर प्ड़ juice जीत है आफटर इसलाम्याद पेपर याद दिन में हम लोग उसके टैक्स्प पर आंसर को कीटर करते ने मुझे बता दे दें कि दिन में को आपको चाहिए या दिन में हम तोपागरफी के नोट में शियर कर चुका हूं पापोलेशन सब्सक्राइब कर देता हूं कोई इशू नहीं है कि मैंने भी स्टूड़न को बलके उसकी देने यार बायों की नोट देने मonokon गूर्प का उने लिक दें मुझे बताएंगे यार कल दिन सेशन करने नहीं भाई मैं कराची से नहीं हूं मैं बेसिकली लोधरां से रहता है हो पहल पुर हूं बीजिशन का मुझे बताएं यार फाइल एक बच्चे का तो मुझे फटा लग गया कि बहुत दफाई एस ओचुका है नो फ़ाम लो भाई महरबानी लाहर स्कूर अ मेनेजमेंट से नहीं हूं मैं फ्लीज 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 से इनको shout out दे दे, अच्छा क्या नावन का, जी एक बड़ा, वो shout out दिया जा रहा है, मुहमद इब्रहीम अवान साब को, और इनको shout out से दिया जा रहा है, क्योंकि ये shout out का कह रहे थे, मैंने काफी है, मैंने देखा है कि बार-बार ये उसमें होते हैं, मोस्लि सेशन में होते हैं, अच्छी contribution कर रहे होते हैं, और जासे काफी महाल जो है, light रहता है, मजदार रहता है, वरना काफी हद तक यानि कि इस subjects theoretical boring हो जाते हैं, तो अच्छी contribution है, ये like है, मुझा मझा मझा म दुआएं सिखाएंगे उसके उपर, live उसके उपर, तो काफी हाथ तक आपकी इंचल बेतरी हो जाएगी, कल service down होगी, क्यों भाई, ओ भाई, हलो, क्यों, क्या हो गया, service क्यों डाउन होगी, service क्यों डाउन होगी, भाई, अच्छा जी, लिंक क्या share कर रही है, आप मुझे दिखाएं, एक मिट यहाँ पे, लिंक का, यार लिंक में कोई issue है, इसके एंट से ना, इसके एंट से रेफरेंस शेयर अटा दें, पर लिंक सही हो जाएगा, अच्छा, यह जो लिंक है ना, इसके एंट से, इसके एंट से का लिंक यूज कर लें, उसके बाद से वोट आदें, फिर सही हो जाएगा, अच्छा जी, बहुत शुक्री सर, ठीक हो गया जिनाब को इश्यू नहीं, चेहलम किसका यार, गूड हो गया, अच्छा, उसके बाद यह है, के, सिक्स मौन, चेहलम किसका है कल, वालिकम असलाम आएब लो, मैं इसक्त 20 साल का हूँ, अउब यसली, खर चुका हो मौकबल, जार मौन, किसका है, किसी बंदे का होता है चेहलम, किसी बंदे हो और गाद है, जी जी, सर, आपको कौन बोख सकता है, मुझे बता दें यार सही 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 हाँ ठीक है सर्विस डाउन दो नहीं होगी है छुटी होगी सर्विस डाउन क्यों नहीं है अच्छा जी और पताएं सर करते मस रेस्ट यह अशनला अच्छा इसमें अभी एक ना स्टूड़न्ट हैटस आफ कह रही है और फिर अगर मुझे से अगर इन केस नोट्स दो मिनट लेट हो जाए ना फिर इनका कमेंड भी आया होता उसके उपर के इतने लास्ट मिनट नोट्स दी हैं अच्छास दिन मैं आपसे विजी वो कर दूँ क्लेर कर दूँ उस दिन हुआ किया था उस दिन मैं सेशन दे के आप लोगों का मैंने अगला सेशन दी है दूसरे स्टूरेंट्स को जो मेरे दूसरे स्ट्रीम के स्टूरेंट्स हैं फॉरं स्टूरेंट्स हैं मैं तकरीबां राद को चार से पांच बज़े फारे गवा हूँ पांच बज़े मैं लिटा हूँ छे बज़े सोया हूँगा ठीक है तो मैं जिस वक्त आपके तक्रीबर मैं नौ बज़े उठावने नोट्स डाल दी थे इसलिए मुसे नोट्स लेट हुए थे बाकिज दाक लाजी बहुत शुक्रिया फिशिंग माइनिंग और फोरेस्ट मैं भी कर देता हूँ यार शेयर होता है आपको अच्छा जी और बताएं जो और बता यार कोई चीज रहती है दो मज़े बताएं को यह चीज़ रहनी करना है कि वैसे बात करना चाहते हैं वह कर लें वैसे वी काफी दिन हो गये पढ़ाई पढ़ाई की बाते हो रही है बस्तर बादम मैं भी रस्ट करूंब फोड़ा सब्सक्राइब थाग्या था ना में, एक्वेपन वरा के साथ, शकल काली आरीदी, इमको तरीका बता दें, किस तरह उसको एडिट करते होते हैं, वेधर करते होते हैं, अच्छा खेर, A to physics का paper का बहुँ है आपका, guest paper के हिसाब से, फिर guest paper, bro we say no to guest paper, sorry, say no to guest paper का scene है, मुझे बता हैं, कोई और question वरा कोई वजरे में आता है, कुछ भी आता है, मेरी qualification भाई, मैं हूँ, मैं बताता हूँ, मैं आपको इसकी example देता हूँ, ये पहले बता रहा हूँ कि ओफेंड नी होना मजाया जवाब है, और ये आपके context मी नहीं वैसा जवाब है, मेरी qualification ये है, कि मैं जो, मैं ना तो मैं 20 साल से पढ़ा रहा हूँ, ठीक है, दूसरी मेरी qualification ये है, कि ना तो मैं वो कर रहा हूँ, क्या ना मैं, students को, pass paper बेच रहा हूँ, guess paper बेच रहा हूँ, बस मैं पढ़ा देता हूँ, मिले शौक है, अच्छा जी, अच्छा मुईस मुझे एक बाद बताए यार, आपके जो वो है, celebrity है, उनका कितने का session हुए है, बताएं यार कोई question और पूछना है, प्लीज, अच्छा मैं नोट्स लगा रहता हूँ, यार मुझे बताएं, मैं नोट्स इसके बाद लगाँगा, मैं इसलिए पूछ रहा हूँ, आप मुझे बताएं, मेरे टीम मेंबर से दर्खास थै कि किसी चीज़ का जवाब ना पता, उसका यहां पर जवाब कोट ना करें, मैं फ पे टीम मेंबर से रिक्वेस्ट है कि जो चीज़ का जवाब ना पता, उसका जवाब ना दे, अच्छा जी, चार सो बीस, अच्छा, नहीं नहीं कोई रोस्टिंग, रोस्टिंग को करता ही नहीं, रोस्टिंग मुझे नहीं आती, बलके अभी मैं इसके बाद लेटने के ब सिवाए जो आपकी तीन से चार लेंग्विजिस हैं, स्वाहिली है, एफ्रीकान्स एक लेंग्विज है, इसके लवाब सारे सब्ज़क्ट दी है, अच्छा जी, और बताएं, ग्रूप का लिंक शेयर कर दें, प्लीज, ग्रूप का लिंक यहां पर शेयर कर दें, ग्रूप प्लीज, ग्रूप का लिंक शेयर कर दें, किसी फजूर बात का यहां पर वह न करें, एक्सपेक्टेड टॉपिक्स बेटा, सारे टॉपिक्स एक्सपेक्टेड होते हैं, नहीं, मेरा दिमाग लाक्षपर सही रहता है, मैं तो बलके अभी इसके बाद फजर टाइम तक सही पाने दीएं भाई, बताएं यार कोई और जी, 64D, 66 इसको यहां पर क्लेर करने, 66 डिस्टिंट है, डिस्टिंट का मतलब यह है कि अगर मैंने A-Level, O-Level, IGC-SC, Idexal का, GCSC, और डेक्सल के आई एल के अंदर पांच दफा फरस्क्रों दी है ना किमिस्ट्री और पांच पांच मेरा एया है तो मैं उसको एक काउंट करता हूं 66 के अंदर जो बाकी फिर रहे हैं ना मार्केट में अगर मैं असका काउंट कर लग जाओं तो मेरे 154 टोटल एस बनते हैं इ मेरे वो हैं यानि के अपने उसके हैं अपना अचा उसमें यह कि अपना जो वो है बचे का कमड़ मन लगया था एडेक्सल का जी सी हो गया एडेक्सल का इंटरनेशनल लेवल हो गया अगर इन पांच मेंने कुछ सब्जेक्ट दिया है ना मैंने इसलावया फरस्क्रों पां है ठीक है जी मेंटे कोड़ वर्ड्स की बाते ना मुझे ड्रेक्ट कर दिया करो मुझे कोई मसला नहीं होता कोड़ वर्ड की बाते हैं ड्रेक्ट लिख दो 365 4269 क्या है यह लिगते हैं बंगलादेश स्टेडिस पाकस्तन में आफर नहीं होता मैंने बड़ी उसकी को की थी कोशिश की थी कि मुझे मैं वज़की बाव दाता हूं हिंदुश्म का पेपर जो है ना हिंदुश्म का पेपर पाकसान में बहुत कम लोग लेते हैं मुझे स्पेशल परमीशन लेनी पड़ी थी कैमने इससे मुझे मैंने एमेल लिखा था ब्रड़्डिश काउंसल को ब्र नहीं हमारी लगती है जिस्कूल के साथ से डिस्कूल की ठीक है और बाकी ब्रड़िश काउसल के अंडर्वेस सारे फाइदा ही हूँ अब बच्छों को पढ़ा रहा हूं लोगंका फाइदा कर रहा हूं उनको जो जो टीचर सुबा फजर के टाइम अपने आपको नेक कीषचा बेनेफिट यह हुआ है कि मैं बच्चों की घल कर पार हो आज इसमें और बताये जी वापतायां बतायां बतायां थकन होगी है यह ठाइम क्या होगे 156 चार मिनेट और हैं मैं चार मिनको बड़ाब पक्शचन कोई बीडिए नहीं च्रेडिंग बलॉक होता है कि ज ठीक है जो आपका बिटे पैसे बहुत लगे थे पैसे का मैं अबताता हूं, मेरे स्कूल ने मेरे साथ कर दिया था, मैने जिस दिन दाफला वरोगा था ना सिर्फ स्कूल ने इसलिए के उसमें था यह कि मारे जो लोकल स्कूल, यानि हमारा स्कूल कि पेटे क्लास हो चुकी है या क्लास हो चुकी है आप transmitted अप मेरा फोजक्त कि लेने गए वहां ते जब आप मेरी मेनिक अपने इस्कि इस युद्ध बैपको और ढाद यहां कि हम दोग उसमें ये कि मेरा आखरी पर रात को तीन बजे हुआ था मैं तीन साथ बैस तक्रीबन चार बजे वापस आया हूं अगले दिन सुबह मेरे फिर पेपर थे चार पर फिजिक्स के दो फिर पर इस ताफ पेपर थे आंगे कि तो यह ना यह जो एक आयाते हैं जो प्रकुश्समें वावेला करने के लिए कि हमारे पास ग्रेड्ड ने उनको उन से पूछो बनाए गिस तरह हैं दस-दस साल में पेपर देखे 15 साल में पेपर मनाए हुए हैं यहां अल्ला का शूकर है डेट साल में देखे फारे हो गए थे अच्छा ट्रेडंग ट्राइब बार के ओपर कॉमन टरिफ लगाएंगे इसकी बहुत साइप से आंगे आपका ट्रेडिंग नुहां होता है आपक करी एक बेसिक बाद मैं अग होता दिये आपस में इंखरी ट्रेड और कॉमन टैरिक बाहर अस तक फिर्म ये बात लुए ऐबात कर दिये ये बात ना बाध सुनों ये बात फजर के बाद जो भी आप ने बात लिखते होते ये बड़ी गलत बात है ये उसमेश्य के जिर्म चलने जी मेरा खाल है बहुत अच्छा हो गया काफी है तक मारा बेतर हो गया अल्ला का शुकर है भाई आइंस्टाइन का फखर हमें इसलिए नहीं चाहिए कि आइंस्टाइन साब जो है वो बंदें जिनकी थियोडी के जासे न्यूक्लिय बॉम बना था और मज़े की बात जो बच्चों को नहीं पता होती हो यह है के आइंस्टाइन को 1952 में मेरा ख्याल है डेड़ ही बनती है डेड़ होलत हो सकती है लेकिन उसको इसराइल की वो भी दी गई थी जू था उसको इसराइल की दी गई थी के वो कर लो प्रेजिडेंसी ले लो मेटे आपकी द्वाएं है यार आपकी द्वाएं है और जो बाकी लोग वो करने उनकी द्वाएं लगी मिई फिर्शन गलत है आपकी गलत है आपकी इसके अंदर चले जी बेतरीन हो गया सर मुझे उमीद है है बड़ा मजा है आप लोगों से बात करके बहुत ज़दा इंटरस्टिंग रा सेशन हमारा और बड़ा यानि कि ये बड़ा इंजॉइबल हुआ बैटे इतने पैसे भी लगाते एक जी ओके जी ओके जना आप